बोलो भारत माता की वंदे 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 स्वाज़त की इस कड़ी में मैं हमारे राजिस्तान के मानमिय मुख्य मंत्री श्री बजनला जी शर्मा से निवेदन करूँगी के वे हमारे यशस्वी प्रठान मंत्री जी का राजिस्तान की आन बाद शान का प्रतीक साफा पहना कर उनका स्वाज़त करें इसी भी साथियों तालिया बचती रहनी चाहिए आपकी तालियों की गुच पूरे नैज़दान में बिगरनी चाहिए इसी क्रम में मैं हमारे बाड में जैसल मेर के लोग सबस्षेत्र के प्रत्याशी श्री केलाश चौदे जी से निवेदन करूंगी कि वे दुपट्टा पहना कर हमारे आधरिनिय प्रधान मंत्री जी का स्वागत करे आप सभी की तालिया इस सबा में घूचति रहनी चाहिए स्वागत है बैस्वागत है अब हमारी मात्र शक्ती से मैं निवेदन करूंगी कि वे आधरिनिय प्रधान मंत्री जी का स्वागत करे मात्र शक्ती झाल झाल अब उद्बोधन की इस कड़ी में मैं निवेदन करूंगी हमारे राजिस्तान के भागिरत, राजिस्तान के आदरणियम मुख्य मंत्री साब श्री भजनलाल जी शर्मा जी वेपदारे और इस वशाल जन सबा को संबोधित करे श्री भजनलाल जी बोलिए भारात माता की बारत माता की स्वागत है बाई स्वागत है बाई स्वागत है आज के बार्ड मेर की सबा में सबसे पहले में हमारी तनोट प्राय माता जी को परणाम करता हूँ बादेरी राय माता को परणाम करता हूँ देख राय माता को परणाम करता हूँ काले डूंगर राय माता को परणाम करता हूँ और भगवान बिशुणूजी के चरणों में सीस नवाता हूँ और मित्रो सबसे पहले में आप से कहना चाहता हूँ कि हमारे दुनिया के सबसे बड़े नेता हमारे देश के यसोशी प्रधान मंत्री सम्मानी नरेंद्र मोजी जी का एक बार जोड़दार तालियों के साथ स्वागत और अब नंदन करें मंच पर पराजमान हमारी पार्टी के परिशनेता पूर प्रधे सद्यक्स सम्मानी हरुण चुत्रवेदी जी हमारे केंद्रिय मंत्री और इस लोग सवा के पिर्ट्यासी भाई केलाज चौत्री जी हमारे केबिनेट में मंत्री भाई जोगा राम जी कुमावत साथ केके बिस्नोई साथ हमीर सिंग जी भाहल हमारे बिदायक सिवाना आदू राम जी बिदायक चोटन यह वह हमारे जिलाज जैसलमेर और भाण मेर बालोत्रा हमारे मदन जी राठ और हमारे राज्टरवा के सांसत संकर सिंग जी राजपरोश्टाप मैं बाण मेर जैसलमेर के गाओं गाओं ढानी ढानी से आये मेरे पूजायों बुजर्गों नौजवान दोस्तों और इतनी बड़ी संक्या में आई माता बेनों आप सभी को मैं नमन करता हूँ आपका बंदन करता हूँ आप सभी को प्रणाम करता हूँ मैं तुरह मैं बताने चाहता हूँ कि हमारे देश की इस राजिस्तान की धरा पर पूरे प्रणाम की जन्ता की ओर से बहुत बहुत प्लागत और अबननन करता हूँ और मैं आप चेकेना चाहता हूँ हमारे देश की इसोची प्रणामन्तरी नरेंदर मोधी जी ने के नेतरत में देश के भोयामी बिकास हो रहा है बिग्यान हो या स्वास्तो या पिर आदारवू ठाचा हो विकास हर जेत्र में भारत ने अतुलनी विकास इन दस सालों में किया है स्वास्त के जेत्र में अगर हम बात करें हमारे देश की इसोची प्रणामन्तरी जी ने देश में हस्पताल सेवाओं स्वाओं को विकास का इत्यास कारी किया है पिछले दस सालों में पंदरे नए एम्स खोले गए जबकि 2014 से पहले सिर्फ साथ एम्स देश के अंदर थे पिछले दस सालों में देश में 319 नए सरकारी मेडिकल खोले गए ये पूरे देस के अंदर रटाड है कि 10 साल के अंदर 319 Medical College खोले गए पिछले नौबर सौ में, राजिस्तान में भारत सरकार की ओर से 23 Medical College खोले गए हैं, 23 Medical पूरे राजिस्तान कें अंदर वो 2014 से 2023 तक M.B.S. सीटों की संक्या 51,000 से बढ़ा कर 70,000 डाक्टरों की संक्या बढ़ा कर मानी हमारे प्रदान मंत्री जी ने किया है देशवर में 10,000 से जादा प्रदान मंत्री जन उजदी केंदरों को आमजन की सस्ती दवाओं के लिए मानी प्रदान मंत्री जी ने खोला है क्योंकि यह सीमाबर्ती छेत्र है मैं रक्षा के छेत्र में हमारा आत्म निर्वर होता हुआ भारत मानी प्रदान मंत्री जी के नेत्रत में रक्षा के छेत्र में तेजी से आत्म निर्वर होड़ा है और ये नहीं रक्षा के छेत्र में हो रहे विकास मैं आपको बताना चाहता हूँ भारत ने स्वेदेशी रूप से विक्सित हलके लड़ा को हेलिकॉप्टर प्रचंद को भारती बाईशे नामे सामिल किया गया है आई एनस विक्रांद हो या अर्जुन टेंक हो तेजस एरक्राप्ट हो या पिनाका राकेट हो या फिर ब्रहमोस मिसाइल इन सबका इत्वादन भारत के अंदर होता है इस से 2014 से पहले भारत के अंदर एक भी निर्मार इस तरह का नहीं होता था मैं निश्यत रूप से देश के एसोसी प्रदान मंत्री नरेंदर मोधी जी के नेतरत में इतना बड़ा काम रक्षा के छेतर में हुआ है हमारे प्रदान मंत्री जी के भैसमों से बैस्टुक मामारी के बावजूद हम सब से तेजी से बढ़ती हुई अर्थ व्यवस्ता भारत में हो रहा है बित बर्द दोजार तेजी सोविस में भारत का कुल निर्यात साथ सो चैतर अरब डॉलर के सर्वकालिक उच्विस्तर पतपर पहुँच चुका है प्रदान मंत्री मुत्या योजना में 25 पॉन पांच लाग करोड के 43 करोड से अधिक रिण सुकृत हो चके हैं दुनिया बर में हर दसमें से एक यूनिकार्म भारत में है आदार भूट ढाचे की अगर हम बात करें तो ये सर्शी प्रदान मंत्री जी के नेतरत में आदार भूट ढाचा तेजी से बिक्से दो रहा है देश की आकरी छोर से तक सड़क रेलियम बिजली पहुँच रही है और आपने भी देखा है मित्रो मैं आप से कहना चाहता हूँ जब भारत माला जो हमारी योजनाए जब उस पर चलते हैं तो आपको कैसा महसूस होता है जिस तरह से भारत माला या उस पर प्लेन भी उतरता है ये बाड मेर साच और जैसल मेर और भी कानेर होते हुए आपने जिस तरह से देखा है मैं आप से निवेदन करना चाहता हूँ रेलवे के छेत्र में जितना बड़ा बिकास हुआ है यही नहीं मित्रो मैं आपको एक और में मताना चाहता हूँ कि देख के-S уже si प्रदान मंद्री नरेंदन मोदीजी ने हमारे देख हमारे जिस तरह से माने ह्रपर की समझ स्वाव के निदान को तक पर रहते हूए इसलिए देख के सिल्पकार कारीकार, OBC जात्यों को सम्मल प्रदान करने के लिए पहली बार पी-एम बिस्करमा योजना बनाई गई है इस योजना के माद्यम से राजिस्तान की भी ओबी सी जातियों के कारिगर और सिल्पकारों को कौसल बिकास प्रिसिक्षन और बित्ती अलोन की सुब्दया पराफ्त होगी इसमें हमारी वो जातियां जो अपने खुल के सिल्पकार के माद्यम से काम करती थी चैह हमारे सुतार भाई ओ, सुनार भाई ओ, लोहर भाई ओ, कुमार भाई ओ नाई, दोवी, माली, छीपा, दरजी इन सभी के लिए ऐसी ये इनिक जातियों के कारिगरों को कुस्तल, उनियन के लिए ये योजना बनाई गई है प्रिसिक्टर्ण प्राफ्ट करने के पश्चाथ पंद्रह जार रुपे उन्नत किस्म के ओजार खरीदनी के लिए इसमें दिलवाई जाते हैं और यही नहीं अपना ब्यापार बढ़ाने के लिए पहले एक लाख और उसके पच्चाथ दो लाख यानि कि कुल तीन लाख रुपे बित्तिये लोन अल्पिप्याज पर कारिगर प्राफ्ट करके लाब ले सकते हैं यहीं नहीं मित्रो हमारा जिस तरह से मैं आपको कहना चाहता हूँ हमारा जिस तरह से राजिस्तान के अंदर हमारे लगू उद्योग हैं उन लगू उद्योगों को बढ़ाने का काम देश के एसो सी प्रदान मंतरी नरेम द्रमोदी जी द्वारा किया गया है मैं आप से इतना ही कहना चाहता हूँ हमारी सरकार को आए हुए लगबग चार मीने हुए है हमको 90 दिन का काम मिलाता क्योंकि आचर से लग गई थी मैं आप को कहना चाहता हूँ चाहे वो हमारी कोई भी योजना हो हमने उन योजनाओं को जो हमारे संकल पत्र में लिया था हमने 40 से 45 परसेंट तक 90 दिन में हमारी उन योजनाओं को पूरा करने का काम किया है मैं निस्ट रूप से मानिये हमारे एसोची प्रदान मंद्री नरिंद्र मोटी जी को मैं धन्नमा देना चाहता हूँ कि उन्होंने राजस्थान की बहुत समस्या जो राजस्थान में सबसे ज़्यादा है पानी की समस्या उस पानी की समस्या को पूरे राजस्थान के अंदर अगर सरल करने का काम किया है हमारा या मद्ध प्रदेश हो या हमारा हर्याना हो या हमारे यहां की योजनाओं हो उन सभी योजनाओं को पढ़ाने का काम देश के यसो सी प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी जी ने किया है मैं आपके माध्यम से मानिए प्रदान मंतरी जी को बहुत-बहुत सुभकामना देना चाता हूँ धन्बा देना चाता हूँ कि राजिस्थान की इस प्यासी धर्दी को पूरे उत्तर से लेके पस्टिम से लेके पूरव से लेकर करके डक्षिन तक पूरा काम पानी की योजनाओं को बनाने के लिए किया है मैं आप की तरफ से राजिस्तान की सरकार की तरफ से राजिस्तान के जंजन की तरफ से मैं आपको बहुत बहुत धन्वाद और सादू बाद देना चाहता हूँ और मैं अंत में इतना ही केना चाहता हूँ मित्रो कि हमारा जो पिकास है हमारी जो मोदी जी की गारंटी है और गारंटी ये नहीं पूरा होने की गारंटी जबी तो कहते हैं सपने नहीं सपने नहीं हकीकत बुनते हैं और तभी तो लोग मोदी जी को चुनते हैं आप सभी को बहुत बहुत धन्वाद जैहिन जैभारत आदरिने सीम साब का हार्दिक धन्यवाद मुझे पूरा विश्वास है कि बाड़ बेर की इस पाविन धरा पे उटी ये गोच प्रस्टेक कार्यकरताओं में उत्सा भरने का कार्य करेगी एक बार आप दोनों हाथ को उठा कर मेरे साथ बोले अपकी बार अपकी बार अपकी बार अब मैं बुलाना चाहूंगी जिनके सुनने के लिए हम सब बहुत उत्साइब हैं दुनिया के सबसे बड़े नेता लाखों करोडों युवाओं के आदाश विश्व के सबसे लोग प्रिया नेता जिसकी गारेंटी पर भी गारेंटी है जाल बाती शूर्मा पूरे देश के सूर्मा हमारे प्रधान मंत्री जी आदर इडिया नरेंडर मोधी साब भारत माता की भारत माता की भारत माता की राम राम साथ शक्ति और भक्तिरी परिचायक चैत्रिय नवरात्रा रे चोथे दिन मातास कुश्मांडा रे स्वरूपने मारो कोटी कोटी प्रणाम बाढ़ाई और जैसाइने रे वासियों ने मारी गणे मांसूं राम राम मैं सबसे पहले तो बेन ममता जी को बढ़ाई देता हूँ इतना शांदार संचालन कर रही आप मैं बहुत अभिनंदन करता हूँ आपका आज नवरात्री के पावन अवसर पर मुझे सिद्वों और शुरिविरों की धर्ती एक बार फिर आप सब के दर्शन करने का सवभाग्य मिला है ये वो धर्ती है जिसके बीरों की कहानिया आज भी सीमा पार खौफ परदा करती है जिस रेगिस्तान की गर्मी में अच्छे अच्छों की हिम्मत दम तोड़ देती है वहाँ आपके होसले के सामने गर्मी भी कुछ नहीं कर पाती ये जन सहलाब ये जन समर्शन बताता है बाड मेर की जनता बीजेपी को भरपूर अजिरवाद देने का संकल्प ले चुकी है इस चुनाव में और आए चार जून चार जून चार सो पार चार जून चार जून और मालाणी की यही पुकार फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार भाईयों और भेनों बाड मेल हमारी पार्टी के बरिष्ट स्वर्गिये जस्वन सीजी का ख्षेत्रा है यहां के लोगों ने हमेशा मुझे बोला है मोदी जी आप देश के दुश्मनों को सबग सिखाओ बाड मेर जिताने की जिम्मेदारी हमारी आप इस बार भी पहले से जादा मोटों से बीजेपी को जिताएंगे ये मेरा पक्का विस्वास है साथियों कॉंग्रेस पार्टी ने पाँच छे दसक से जादा देश पर हुकुमत की लेकिन देश की कोई एक बड़ी समस्य ऐसी नहीं जिसका संपुर्ण समाधां कॉंग्रेस ने दिया हो राजस्तान के लोगों से बहतर इस बात को कौन जानेगा जिस राजस्तान के लोगों ने देश को अपने लहू से सीचा उस राजस्तान को कॉंग्रेस पार्टी ने पानी के लिए प्यासा रखा मेरी माताएं बहने तप्ती गर्मी बे रेतिले धोनों पर सीर पर घड़े रखकर कोस कोस चलकर पानी लेने जाती थी हमारी बेने यहां कहती थी गी ढुले तो मारो कुछ न जासी पानी ढुले मारो सब कुछ जासी याने पानी गी से भी जादा मुल्यवान था लेकिन सत्तर साल तक किसी ने इन माता और बेहनों की नहीं सुनी जब आपने आपके बेटे मोदी को सेवा करने का मोका दिया मैंने जल जीवन मिशन शुरू करके इस तरासदी को खत्म करने का बिड़ा उठाया जल जीवन मिशन से हमने राजस्तान के पच्चास लाख गरों तक पानी पहुंचाया है लेकिन जितने दिन राजस्तान में कॉंग्रेस सरकार रही उसने जल जीवन मिशन में भी जम कर ब्रश्टाचार किया कॉंग्रेस ने राजस्तान तक पानी लाने के लिए E.R.C.P. परियोजना भी पूरी नहीं होने जी वहीं हमारे बजनलाव सरमाजी की सरकार ने सो दिन के भीतर ही E.R.C.P. परियोजना को पास करवाया है हरियाना से पानी का समझोता भी हो गया है और हम लोग तो चाहे राजस्तान हो या चाहे गुजरात हो हम लोग तो लाखा बंजहरा को अपना आदर्श मानने वाले लोग है हमारा संकल्प है कि हम राजस्तान के हर गर तक पानी पहुचाए साथियों कॉंग्रेस की सोच ही विकास विरोधी है ये लोग देश के सीमावरती गावों को देश के आखरी गाव कहते हैं ये लोग सीमावरती जीलों को वहां गावों को जान बुझकर विकास से वंचित रखते थे और आप हैरान हो जाएंगे क्यों रखते थे क्या तर्क देते थे अफिशली बताते थे वो कहते थे कि सीमा के पास विकास होगा तो दुश्मन देश के भीतर आकर कबजा करने की संभावना बढ़ जाएगी ये शर्म की बात है कि नहीं भाई क्या हम इतने भुजदिल हैं कि हम बढ़िया राते बनाए तो दुश्मन उच्पर चड़ जाएगा क्या बात करते हो शर्मानी चाहिए आपको आप मुझे बताईए कि इस दुश्मन के कलेजे में इतनी हिम्मत है कि वो बाण मेरी की सीमा में गुज़कर कबजा करने की सोचे हाई हिम्मत कि सीमा भाई यो बैनो हम सीमा वरती इलाकों को सीमा वरती गावों को आखरी गाव नहीं देश का प्रथम गाव मानते है हमारे लिए देश की सीमा यहाँ पूरू नहीं होती है हमारे यहाँ यहाँ से देश शुरू होता है आज अगर देश में चार करोड गरीबों को पी एम आवास मिले है तो मेरे बाड़मेर को भी पोने दो लाक गरीबों को पक्के आवास का लाभ मिला है भाजपा सरकार देश की आखरी सिमा तक सडकें और हाइवेज बना रही है हमने बाड़मेर में मेडिकल कॉलेज भी खोला है आज सीमा वरती बाड़मेर में लेकिन कॉंग्रेस ने ऐसे ऐसे रुकावटे डाली लेकिन मैं आपको गारंटी देता हूँ मेरे तीसरे टम में मैं रिफाइंटरी का उद्गार्टन करने जुरूर आऊंगा और जिस देन रिफाइंटरी के उद्गार्टन के लिए आऊंगा उद्दिन इस चुनाव विज़ाई के लिए दन्यवाद भी करने आऊंगा आने वाले समय में इस इलाके में रोजगार के आउसर पैदा होंगे युवाओं के लिए नए रास्ते बनेंगे मेरे बाड़मेर के भाई भेन जो पुराने लोग है वो जब मेरी ये बात सुनते हैं तो उनको लगेगा या यह संभव है यह होगा क्या स्वाबाविक है कि ऐसी मुसीबतों में उन्होंने जिनकी गुजारी है यहां से पलाइन होना बहुत स्वाबाविक था माबाब भी बच्चों को कहते थे भाई कहीं और चले जाओ यहां रहके क्या करोगे वो दिनते हैं ऐसा ही हाल कच्चका था मैं गुजरात का अनुभव बताता हूँ आपको कच्चका भी हाल ऐसा ही था लेकिन 2001 के भुकम के बाद गुजरात के लोगों ने मुझे सेवा का मोका दिया आज पूरे हिंदुस्तान का सबसे तेज विकास करने वाले जिल्ले हैं उसमें आज कच्च जिल्ला पहुँच गया है मुंबई में जमीन की जो कीमत होती है वो कच्च की जमीन की कीमत हो गई है अगर कच्च बदल सकता है तो बाड़बेर बदल सकता है या ने बदल सकता है बदल सकता है या ने बदल सकता है मैं ये करके आया हूँ अब इसलिए मैं गार्रणटी देता हूँ ये भी मैं करके रहूँगा यहां के एरपोर्ट में भी पिछली सरकार ने जम कर रोडे अठकाए थे अगर कॉंग्रेस ने बे बजब ब्रेक न लगाया होता तो यहां का एरपोर्ट दो साल पहले ही चालू हो जाता साथियों कॉंग्रेस ने जिन लोगों को दसकों तक नहीं पूछा मोदी उनको पूजता है हमारे आधिवासी समाज के बच्चे आगे बड़े इसके लिए हम एक लब्य मोडल आवासी स्कूल खोल रहे हैं आधिवासी समाज को सीकल सेल एनीमिया से मुक्ति दिलाने के लिए हम अभियान चला रहे हैं भाजपाने आधिवासी समाज को सम्मान दिलाने के लिए देश को पहली महिला आधिवासी राश्पति दिये हैं हमारे गाउं धानियों के महिराएं मेगवाल समाच, लंगा, मंगनियार समाचने के लोग पीडियों से हस्तकला का काम करते आए हैं वाजपाने पहली बार उने आगे बढ़ाने के लिए पी-एम बिश्व कर्मा योजना शिदो की है अपनी महनत से रेत में भी फसल हुगाने वाले यहां के किसानों को भी कभी किसी ने नहीं सराहा आज हम किसानों के सीधे उनके खातों में पी-एम किसान सम्मान निदी बेज रहे हैं किसानों की आए बड़े इसके लिए हम मोटे अनाजों को श्री अन्न को पूरी दुनिया में प्रमोट कर रहे हैं यह हमारा बाजरा कोई पूछता नहीं था सिर्व हम गाउं के लोग खाते थे आपको जान करके खुशी होगी अभी में जब अमेरिका गया तो अमेरिका ने रास्पति ने अपने भोगर में बाइट आउस में बड़ा बोज रखा था लेकिन मज़ा देखिए उस भोज में जितनी चीज़े खाने के लिए बनाई थी वो हमारे मोटे अनाज में थे बनाई थी हमारे बाजरे हमारा जवार उस में थे बनाई थी दुनिया में जो मेरा छोटा किसान पानी के अभाव में खेटी करता है मोटा अनाज पादा करता है मैंने दुनिया को समझाया है यह मामुलिया अनाज नहीं है यह सुपर फूर है सुपर फूर आपकी सहथ के लिए उत्तम फूर है और मैं दुनिया में आपके किसानों के ज जड़ा जवार दुनिया में बेच रहा हूं दोस्तों मुंका समर्जन मुल्य भी आज जितना है उतना कभी नहीं था मोदी आपके सुख़ुख में आपके साथ है क्योंकि आपके सपने आपके सपने ही मेरे संकल्प है साथियों SC, ST, OBC भाई और बहनों के साथ दसकों तक भेजबाव करने वाली कॉंग्रेस आजकल एक पूरानी रेकॉर्ड बजा रही है जब भी चुनाव आता है समिधान के नाम पर जूट बोलना ये इंडिय अलाइज के सब साथियों की फैशन बन गई है वो कॉंग्रेस जिसने बाबा साथ के जीते जी उन्हें चुनाव हरवाया जिसने बाबा साथ को भारस रत्न नहीं मिलने दिया जो वो कॉंग्रेस जिसने देश में आपात कान लगा कर सम्विधान को खत्ब करने की कोशिश की आज वो मोदी को गाली देने के लिए सम्विधान के नाम पर जूट की आड ले रही है ये मोदी है जिसने देश में पहली बार सम्विधान दिवस मनाना शुरू किया ये कॉंग्रेस वालों ने सम्विधान दिवस मनाने का विरोग किया था पारलोमन में फासन है उनका या बाबा साथ का ये अप्मान है कि नहीं है संविधान का अपन है कर नहीं है इतना ही नहीं यह मोधी है जिसने बाबा साब से जुड़े पंचतिर्थों का विकास किया इसलिए बाबा साब और संविधान का अपमान करने वाले कॉंग्रेस और इंडी ऐलाइंस के जूठों से उनकी गबाजी से साफधान रहने की जरुवत है और कॉंग्रेस वाले सुनने ये 400 सीखती बात देश की जनता ने इसलिए की है कि आपने 10 साल पारलामेट में मुझे अच्छे काम करने के लिए रोकने की लगातार कोशिश किया है और इसलिए देश आपको कॉंग्रेस को सजा देना चाहता है और साफ कर देने का मन मना लिया है और जहां तक सम्विदान का सवाव है आप मान के चलिए और मोदी के सब्दे लिख के रखिए बाबा साब आम बेर कर खुद आ जाए तो भी सम्विदान खतम नहीं कर सकते है यह हमारा सम्विदान सरकार के लिए गीता है, रामार्ण है, माबारत है, बाइबल है, कुरान है इस सब कुछ हमारी लिए हमारा सम्विदान है साथियों भारत के खिलाब ये इंडी अलाइंस वाले कितनी नफ्रत से भरे हुए है ये इनके मैनिफेस्टों में भी नजर आता है कॉंग्रेस के मैनिफेस्टों में तो बटवारे की गुनगार मुस्लिम लिख की छाप नजर आती है अब इंडी अलाइंस में सामिल एक और दल ने देश के खिलाप बहुत खतरनाक एलान किया है उन्होंने अपने मैनिफेस्टों में लिखा है जिस पोखरण की धरती ने भारत को परवाणू सक्ति से संपन्द किया अब इंडी अलाइंस का कहना है कि हम भारत के परमानू हथियार नश्ट कर देंगे दरिया में डुबो देंगे बारत जैसा देश जिसके दोनों तरब परोसियों के पास परमानू हथियार हो क्या उस देश में परमानू हथियार समाप्त करना इसकी सोच यह समाप्त करना चाहता है इंडी अलाइंस क्या परमानू हथियार समाप्त होने चाहिए मुझे सब का जवाब चाहिए क्या परमानू हथियार समाप्त होने चाहिए मैं जड़ा कॉंगरेश को पूछना चाहता आपके ये साथी ये आपके इंडे एलाइन्स के साथी किसके हिसारे पर काम कर रहे हैं ये कैसा गडबंदर है जो भारत को शक्तिहीन करना चाहता है आज फिर किसके दबाव में आपका ये गडबंदर हमारे परमाणू ताकत को समाप्त करना चाहता है एक तरम मोदी भारत को शक्तिशाली राष्ट बनाने में जुटा आए वहीं इंडी गडबंदर वाले भारत को कमजोर देश बनाने का एलान कर रहे है माता तनोट राय की धर्पी के लोग क्या इसे स्विकार करेंगे कमजोर देश आपको मंजूर है शक्ति हीन देश आपको मंजूर है क्या ऐसा आग सोचने वालों को सजा देंगे इस चुनाव में सजा देंगे कमल पर बोर्ट दबा करके उनको सजा देंगे और इसलिए पूरे देश के लोगों को इंडी गड़मंदन से सतर्क नहने की जरुवत है साथियों जिस बारत मा के लिए हम अपने जीवन की परवा नहीं करते ये कॉंग्रेट पार्टी उसे सिर्फ एक जमीन का टुकड़ा मानती है और इसलिए कॉंग्रेट के राष्टी अध्यक्षर राजस्थान की वीर भूमे में आकर कहते है कि मोदी ने कश्मीर से 370 हटाया तो राजस्थान से उसका क्या लेना देना क्या वास्ता यहां करके बोलके गए ये राजस्तान की राष्ट भक्ती पर ऐसा सवाल करने की हिम्मत करते हैं जिस राजस्तान के वीरों ने सीमा पर कश्मीर के लिए सीने पर गोलियां खाई उससे पूछते हो कि कश्मीर से क्या वास्ता इस बाड़मेर के सपूत भी खारा मुंड ने करगिल युद में अपना बलिदान दे दिया था और कॉंगरिस कहती है कि कश्मीर का राजस्तान से क्या वास्ता जिस राजस्तान में कश्मीर में जन में बाबोसा रामदेव जी की गरगर पूजा होती हो उससे पूस्ते हो कि कश्मीर से क्या रिस्ता जब कश्मीरी हिंदूओं को उनके घर से ख़देडा गया था तब कितने ही परिवारों को राजस्तान ने बसाया था गले लगाया था और ये पूस्ते हैं कि राजस्तान का कश्मीर से क्या वास्ता अरे उनको पता नहीं होगा करगील के लोग इरान गए थे और इरान में कोविड की भेंकर महामारी में फस गए थे उनको वापस लाना था कोविड के साथ लाना था बड़ा संकड का काम था उनको हिंदुस्तान ला करके कहां रखे देश को जान करके घर्व होगा ये मेरे राजस्तान की वीर भूवी है जेसल मेर में इरान से लाए गए कोविड के वो सारे लोग जो करगील के रहने वाले थे वहां वो माइनस टेंपरेचर में रहते हैं यहां 35-40 डिगरी टेंपरेचर में महिना बर रहे जब ठीक होए तब राजस्तान रिये उनको घर वापिस बेजाता ये है मेरा राजस्तान कॉंग्रेस भारत को भाषा प्रांत जात पांत में तोड़ना चाहती है इसलिए आपको इस तुनाव में कॉंग्रेस को फिर एक बार सबक सिखाना है कॉंग्रेस हर उस काम का बिरोद करती है जो देश हीत में होता है कॉंग्रेस हर उस ताकत के साथ खड़ी हो जाती है जो तेश बिरोदी होती है आप देखिए हम लोग देश में राजस्थान में शक्ति की उपासना करते हैं माता की उपासना करते हैं लेकिन कॉंग्रेस के सहजादे कहते हैं कि वो हिंदू धर्म की शक्ति का बिनास कर देंगे अरे मेरी माता और बेहनों की ताकत तुम नहीं जानते हो किसी मर्द को आगे नहीं पढ़नाने पड़ेगा इस शक्ति को नश्ठ करने वालों को ये मेरी माता बेहने ही निपट लेगी देश में राम मंदिर निर्मान का पुनित पावन काम होता है कॉंग्रेस उसका भी बहिश्कार करती है और कॉंग्रेस करती क्या है कॉंग्रेस राम नौमी की सोबा यात्रा पर राजस्तान में पत्थर बाजी करने वाले दंगाईयों को समरक्षन देती है देश में घुस पेठी आते हैं तो कॉंग्रेस उनका स्वागत करती है लेकिन बारत विभाजन का विरोध करने वाले हमारे दलीत और सिख भाई बहनों को नागरिकता देने वाले CAA का ये विरोध करते हैं मैं आप से पूछता हूँ क्या कॉंग्रेस एक भी सीट राजस्तान से जीतने की हकदार है क्या हकदार है क्या एक भी सीट पत्री चाहिए क्या उनकी इस बार तो उनकी सीटों की जमानत जाने चाहिए भाईयो जाएगे साफ कर दीजे उनको ये सुद्रें के नहीं साथ्यों 26 अप्रिल को राजस्तान और देश के भविश के लिए एक बहुत बड़ा दीन है और मैं रिफाइंडिक उद्गार्ण के लिए जब आऊंगा तब आपको मैं याद कराऊंगा कि इसका महत्व क्या है भारतिये जनता पार्टी ने बाड़बेर से कमल की जिम्मेदारी भाई कैलाज चौदरी जी को दी है इसलिए आपको मोदी की गारंटी पर बरोसा करते हुए कमल पर बटन दबाने के लिए प्रार्थना करने आया हूँ आपके आशिरवाद लेने आया हूँ मेरी माताए बेहनों के आशिरवाद मेरे नवजवानों के आशिरवाद मेरे बुजुर्गों के आशिरवाद धानी धानी मेरे किसान भाई बेहनों के आशिरवाद यही मेरी उर्जा है यही मेरी ताकात है चाहें जितनी गर्मी हो 26 अप्रिल को सुबे सुबे ही कमल का फूल खिलना चाहिए खिलेगा और इसलिए मेरा अनुरुद है पहले मतदान फीर जलपान पहले मतदान फीर पहले मतदान फीर अच्छा मेरा एक और काम करोगे जड़ा हाथ उपर करके बताईए करोगे सब के सब करोगे माता है बेने भी करेगी देखे पहले तो मैं राजस्तान में बहुत गुमा हूँ सब दूर जाता था संगठन का काम करता था इन सब के साथ कंदे से कंदा मिला करके काम किया है लेकिन अब आपने इतना काम दिया है कि मैं सब जगा पे जा नहीं सकता हूँ तो मेरा एक काम करोगे गर गर जाकर बताईएगा कि अपने मोदी बाड मेर आये थे और मोदी ने आपको प्रणाम कहा है मेरा प्रणाम पहुचा दोगे हर परिवार में मेरा प्रणाम पहुचा होगे हर माता बहन को मेरा प्रणाम पहुचा होगे हर बुजुर को मेरा प्रणाम पहुचा होगे जब इन सब को मेरा प्रणाम पहुचेगा न तो मन से मुझे आशिरवाद देंगे और वो आशिरवाद मुझे ऐसी ताकत देगा कि विक्सित भारत का सपना पुरा करने के लिए मैं अपनी पूरी उर्जा अगा दो मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद माता की भारत माता की भारत माता की रामरामसा शक्ति और भक्तिरी परिचायत चैत्रिय नवरात्रा रे चोथे दिन माता सकुन्बसकुसमांडा रे स्वरूपने मारो कोटी कोटी प्रणाम बाड़ानाई और जैसाइने रे वासियों ने मारी गणे मांसूं राम राम मैं सबसे पहले तो बेन ममता जी को बधाई देता हूँ इतना शांदार संचालन कर रही आप मैं बहुत अभिनंदन करता हूँ आपका आज नवरात्री के पावन अवसर पर मुझे सिद्वों और शुरिविरों की धर्ती एक बार फिर आप सब के दर्षन करने का सवभाग्य मिला है ये वो धर्ती है जिसके बीरों की कहानिया आज भी सीमा पार खौफ परदा करती है जिस रेगिस्तान की गर्मी में अच्छे अच्छों की हिम्मत दम तोड़ देती है वहां आपके होसले के सामने गर्मी भी कुछ नहीं कर पा दी ये जन सहलाब ये जन समर्थन बताता है बाड़ मेर की जनता बीजेपी को भरपूर आजिरवाद देने का संकल्प ले चुकी है इस तुनाव में आपका एक एक वोट दिखसिद भारत की नीव मजबूत करेगा ये चुनाव बलका नहीं देश का चुनाव है इसलिए आज पुरा देश कह रहा है चार जुन चार जुन चार सो पार चार जुन चार जुन और मालानी की यही पुकार फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार भाईयो और भेनो बाड मेर हमारी पारिटी के वरिष्ट स्वर्गिये जस्वन सीजी का खेत्र है यहां के लोगों ने हमेशा मुझे बोला है मोदी जी आप देश के दुश्मनों को सबग सिखाओ बाड मेर जिताने की जिम्मेदारी हमारी आप इस बार भी पहले से जादा मोटों से बीजेपी को जिताएंगे यह मेरा पक्का विश्वास है साथियों कॉंग्रेस पार्टी ने पाँच छे दसक से जादा देश पर हुकुमत की लेकिन देश की कोई एक बड़ी समस्य ऐसी नहीं जिसका संपुर्ण समाधान कॉंग्रेस ने दिया हो राजस्थान के लोगों से बहतर इस बात को कौन जानेगा जिस राजस्थान के लोगों ने देश को अपने लहू से सीचा उस राजस्थान को कॉंग्रेस पार्टी ने पानी के लिए प्यासा रखा मेरी माताएं बेहने तप्ती गर्मी बेहन रेतिले धोनों पर सीर पर घड़े रखकर कोस कोस चल कर पानी लेने जाती थी हमारी बेहने यहां कहती थी गी ढुले तो मारो कुछ न जासी पानी ढुले मारो सब कुछ जासी याने पानी गी से भी जादा मुल्यवान था लेकिन सत्तर साल तक किसी ने इन माता और बेहनों की नहीं सुनी जब आपने आपके बेटे मोदी को सेवा करने का मोका दिया मैंने जल जीवन मिशन शुरू करके इस तरासदी को खत्म करने का बिड़ा उठाया जल जीवन मिशन से हमने राजस्तान के पच्चास लाख गरों तक पानी पहुचाया है लेकिन जितने दिन राजस्तान में कॉंग्रेस सरकार रही उसने जल जीवन मिशन में भी जम कर ब्रस्टाचार किया कॉंग्रेस ने राजस्तान तक पानी लाने के लिए E.R.C.P. परियोजरा भी पूरी नहीं होने जी वहीं हमारे बजनलाव सरमाजी की सरकार ने सो दिन के बीतर ही E.R.C.P. परियोजना को पास करवाया है हरियाना से पानी का समझोता भी हो गया है और हम लोग तो चाहे राजस्तान हो या चाहे गुजरात हो हम लोग तो लाखा बंजहरा को अपना आदर्श मानने वाले लोग है हमारा संकल्प है कि हम राजस्तान के हर गर तक पानी पहुचाए साथियों कॉंग्रेस की सोच ही विकास विरोधी है ये लोग देश के सिमावर्ती गावों को देश के आखरी गाव कहते हैं ये लोग सिमावर्ती जीलों को वहाँ गावों को जान बुझकर विकास से वंचित रखते थे और आप हैरान हो जाएंगे क्यों रखते थे क्या तरक देते थे अफिशली बताते थे वो कहते थे कि सिमा के पास विकास होगा तो दुश्मन देश के भीतर आकर कबजा करने की संभावना बढ़ जाएगी ये शर्म की बात है कि नहीं भाई क्या हम इतने भुझदिल है कि हम बढ़िया राते बनाए तो दुश्मन उत पर चड़ जाएगा क्या बात करते हो शर्मानी चाहिए आपको आप मुझे बताइए कि इस दुश्मन के कलेजे में इतनी हिम्मत है कि वो बाण मेर की सीमा में गुझकर कबजा करने की सोचे हाँ हिम्मत की सीमा भाईयो बैनो हम सीमा वरती इलाकों को सीमा वरती गावों को आखरी गाव नहीं देश का प्रथम गाव मानते है हमारे लिए देश की सीमा यहां पूरू नहीं होती है हमारे यहां यहां से देश शुरू होता है आज अगर देश में चार करोड गरीबों को पी-एम आवास मिले है तो मेरे बाड़मेर को भी पूने दो लाख गरीबों को पक्के आवास का लाभ मिला है भाजपा सरकार देश की आखरी सिमा तक सडकें और हाइवेज बना रही है हमने बाड़मेर में मेडिकल कॉलेज भी खोला है आज सीमा वर्ती बाड़मेर में 72,000 करोड रुपिय लागत की रिफाइनरी शुरू होने जा रही है और मेरे बाड़मेर के भाईबेन सुनिये अगर यहाँ कॉंग्रेस की सरकार न होती तो मेरे दूसरे टम में ही मैं आकर उद्गाटन कर जाता लेकिन कॉंग्रेस ने ऐसे ऐसे रुकावटे डाली लेकिन मैं आपको गारंटी देता हूँ मेरे तीसरे टम में मैं रिफाइनरी का उद्गाटन करने जुरूर आऊंगा और जिस देन रिफाइनरी के उद्गाटन के लिए आऊंगा उद्धिन इस चुनाव विजय के लिए दन्यवाद भी करने आऊंगा आने वाले समय में इस इलाके में रोजगार के आऊसर पैदा हूंगे युवाओं के लिए नए रास्ते बनेंगे मेरे बाड़मेर के भाई भेन जो पुराने लोग है वो जब मेरी ये बात सुनते हैं तो उनको लगेगा या ये संभव है ये होगा क्या स्वाबाविक है कि ऐसी मुसीबतों में उन्होंने जिनकी गुजारी है यहां से पलायन होना बहुत स्वाबाविक था माबाप भी बच्चों को कहते थे भाई कहीं और चले जाओ यहां रहके क्या करोगे वो दिनते हैं ऐसा ही हाल कच्चका था मैं गुजरात का अनुभव बताता हूँ आपको कच्चका भी हाल ऐसा ही था लेकिन 2001 के भुकम के बाद गुजरात के लोगों ने मुझे सेवा का मोका दिया आज पूरे हिंदुस्तान का सबसे तेज विकास करने वाले जो जिल्ले हैं उसमें आज कच्च जिल्ला पहुँच गया है मुंबई में जमीन की जो कीमत होती है वो कच्च की जमीन की कीमत हो गई है अगर कच्च बदल सकता है तो बाड़बेर बदल सकता है या ने बदल सकता है बदल सकता है या ने बदल सकता है मैं ये करके आया हूँ अब इसलिए मैं गार्णेटी देता हूँ ये भी मैं करके रहूँगा यहां के एरपोर्ट में भी पिछली सरकार ने जम कर रोड़े अठकाए थे अगर कॉंग्रेस ने बे बजब ब्रेक न लगाया होता तो यहां का एरपोर्ट दो साल पहले ही चालू हो जाता साथियों कॉंग्रेस ने जिन लोगों को दसकों तक नहीं पूछा मोदी उनको पूजता है हमारे आद्विवासी समाज के बच्चे आगे बड़े इसके लिए हम एक लब्यम मोडल आवासी स्कूल खोल रहे हैं आद्विवासी समाज को सीकल सेल एनीमिया से मुक्ति दिलाने के लिए हम अभियान चला रहे हैं भाजपा ने आद्विवासी समाज को सम्मान दिलाने के लिए देश को पहली महिला आद्विवासी राजपति दिये हैं हमारे गाओ धानियों के महिलाए मेगवाल समाज लंगा मंगनियार समाजने के लोग पीजियों से हस्तकला का काम करते आए हैं भाजपा ने पहली बार उन्हें आगे बढ़ाने के लिए पीएम विश्व कर्मा योजना शुदो की है अपनी महनत से रेत में भी फ़सल उगाने वाले यहां के किसानों को भी कभी किसी ने नहीं सराहा आज हम किसानों के सीधे उनके खातों में पीएम किसान सम्मान निदी बेज रहे हैं किसानों की आए बड़े इसके लिए हम मोटे अनाजों को श्री अन्न को पूरी दुनिया में प्रमोट कर रहे हैं यह हमारा बाजरा कोई पूछता नहीं था सिर्व हम गाउं के लोग खाते थे आपको जान करके खुजी होगी अभी मैं जब अमेरिका गया तो अमेरिका ने रास्पति ने अपने भोगर में बाइट आउस में बड़ा बोज रखा था लेकिन मज़ा देखिए उस भोज में जितनी चीजे खाने के लिए बनाई थी वो हमारे मोटे अनाज में थे बनाई थी हमारे बाजरे हमारा जवार उस में थे बनाई थी दुनिया में जो मेरा छोटा किसान पानी के अभाव में खेती करता है मोटा अनाज पादा करता है मैंने दुनिया को समझाया है ये मामुली अनाज नहीं है ये सुपर फूर है सुपर फूर आपकी सहथ के लिए उत्तम फूर है और मैं दुनिया में आपके किसानों के ज्वारा बनाई ये बाजरा जवार दुनिया में बेच रहा हूँ दोस्तो मुंका समर्शन मुले भी आज इतना है उतना कभी नहीं था मोदी आपके सुख़ुख में आपके साथ है क्योंकि आपके सपने आपके सपने ही मेरे संकल्प है साथियों SC, ST, OBC भाई और बहनों के साथ दसकों तक भेजबाव करने वाली कॉंग्रेस आज कल एक पूरानी रेकॉर्ड बजा रही है जब भी चुनाव आता है समिधान के नाम पर जूट बोलना ये इंडिय अलाइज के सब साथियों की फैशन बन गई है वो कॉंग्रेस जिसने बाबा साथ के जीते जी उन्हें चुनाव हरवाया जिसने बाबा साथ को भारस रत्न नहीं मिलने दिया जो वो कॉंग्रेस जिसने देश में आपात कान लगा कर सम्विधान को खत्ब करने की कोशिश की आज वो मोदी को गाली देने के लिए सम्विधान के नाम पर जूट की आड ले रही है ये मोदी है जिसने देश में पहली बार सम्विधान दिवस मनाना शुरू किया ये कॉंग्रेस वालों ने सम्विधान दिवस मनाने का विरोध किया था पारलोमेन में फासन है उनका या बाबा साब का ये अप्मान है कि नहीं है सम्विधान का अप्मान है कि नहीं है इतना ही नहीं ये मोदी है जिसने बाबा साब से जुड़े पंचतिर्थों का विकास किया इसलिए बाबा साब और सम्विधान का अपमान करने वाले कॉंग्रेस और इंडिय अलाइंस के जूठों से उनकी गबाजी से साफ़धान रहने की जरुवत है और कॉंग्रेस वाले सुनने ये 400 सीक्ति बात देश की जनता ने इसलिए की है कि आपने 10 साल पारलामेट में मुझे अच्छे काम करने के लिए रोकने की लगातार कोशिश की है और इसलिए देश आपको कॉंग्रेस को सजा देना चाहता है और साफ कर देने का मन मना लिया है और जहां तक सम्विदान का सभाव है आप मान के चलिए और मोदी के सब्दे लिख के रखिए बाबा साब आम बेर कर खूद आ जाए तो भी सम्विदान खतम नहीं कर सकते है यह हमारा सम्विदान सरकार के लिए गीता है, रामार्ण है, माबारत है, बाइबल है, कुरान है यह सब कोट हमारी लिए हमारा सम्विदान है साथियों, भारत के खिलाब, यह इंडिय अलाइंस वाले कितनी नफरत से भरे हुए है, यह इनके मैनिफेस्टों में भी नजर आता है कॉंग्रेस के मैनिफेस्टों में तो बटवारे की गुनगार मुस्लिम लिख की च्छाप नजर आती है अब इंडिय अलाइंस में सामिल एक और दल ने देश के खिलाब बहुत खतरनाक एलान किया है उन्होंने अपने मैनिफेस्टों में लिखा है जिस पोखरण की धर्ती ने भारत को परमाणू सक्ति से संपन्ड किया अब इंडिय अलाइंस का कहना है कि हम भारत के परमाणू हथियार नस्ट कर देंगे दरिया में डुबो देंगे बारत जैसा देश जिसके दोनों तरफ परमाणू हथियार हो क्या उस देश में परमाणू हथियार समाप्त करना इसकी सोच यह समाप्त करना चाहता है इंडिय अलाइंस क्या आप परमाणू हथियार समाप्त होने चाहिए मुझे सब का जवाब चाहिए क्या आप परमाणू हथियार समाप्त होने चाहिए मैं जड़ा कॉंग्रेस को पूछना चाहता आपके यह साथी यह आपके इंडिय अलाइंस के साथी किसके हिसारे पर काम कर रहे हैं ये कैसा गड़बंदर है जो भारत को शक्तिहीन करना चाहता है आज फिर किसके दबाव में आपका ये गड़बंदर हमारे परमानू ताकत को समाप्त करना चाहता है एक तरम मोदी भारत को शक्तिशाली राष्ट बनाने में जुता आए वहीं इंडी गड़बंदर वाले भारत को कमजोर देश बनाने का एलान कर रहे है माता तनोट राय की धर्ती के लोग क्या इससे स्विकार करेंगे कमजोर देश आपको मंजूर है क्या ऐसा आग सोचने वालों को सजा देंगे इस चुनाव में सजा देंगे कमल पर बोट दबा करके उनको सजा देंगे और इसलिए पूरे देश के लोगों को इंडी गडबंदन से सतर्क नहले की जरुवत है साथियो जिस बारत मा के लिए हम अपने जीवन की परवा नहीं करते ये कॉंग्रेस पार्टी उसे सिर्फ एक जमीन का टुकड़ा मानती है और इसलिए कॉंग्रेस के राष्टी अद्यक्षर राजस्थान की वीर भूमी में आकर कहते है कि मोदी ने कश्मीर से 370 हटाया तो राजस्थान से उसका क्या लेना देना क्या वास्ता यहां करके बोलके गए है ये राजस्थान की राष्ट भक्ती पर ऐसा सवाल करने की हिम्मत करते है जिस राजस्थान के वीरों ने सीमा पर कश्मीर के लिए सीने पर गोलियां खाई उससे पुछते हो कि कश्मीर से क्या वास्ता इस माड़मेर के सपूत बीखारा मुन्ड ने करगिल युद्ध में अपना बलिदान दे दिया था और कॉंगरिस कहती है कि कश्मीर का राजस्तान से क्या वास्ता जिस राजस्तान में कश्मीर में जन्में बाबोसा रामदेव जी की गरगर पूजा होती हो उससे पुछते हो कि कश्मीर से क्या रिस्ता जब कश्मीरी हिंदूओं को उनके घर से ख़देडा गया था तब कितने ही परिवारों को राजस्तान ने बसाया था गले लगाया था और ये पूछते हैं कि राजस्तान का कश्मीर से क्या वास्ता अरे उनको पता नहीं होगा करगील के लोग इरान गए थे और इरान में कोविड की भेंकर महामारी में फस गए थे उनको वापस लाना था कोविड के साथ लाना था बड़ा संकड का काम था उनको हिंदूस्तान ला करके कहां रखे देश को जान करके घर्व होगा ये मेरे राजस्तान की वीर भूवी है जेसल मेर में इरान से लाए गए कोविड के वो सारे लोग जो करगील के रहने वाले थे वहाँ वो माइनस टेंपरेचर में रहते हैं यहाँ 35-40 डिगरी टेंपरेचर में महिना बर रहे जब स्थीक होए तब राजस्तान लिए उनको घर वापिस बेजाता यह है मेरा राजस्तान कॉंग्रेश भारत को भाषा प्रांथ जात पांथ में तोड़ना चाहती है इसलिए आपको इस तुनाव में कॉंग्रेश को फिर एक बार सबक सिखाना है साथियों कॉंग्रेश हर उस काम का बिरोध करती है जो देश हित में होता है कॉंग्रेश हर उस ताकत के साथ खड़ी हो जाती है जो देश बिरोधी होती है आप देखिए हम लोग देश में राजस्तान में शक्ती की उपासना करते हैं माता की उपासरा करते हैं लेकिन कॉंग्रेस के सहजादे कहते हैं कि वो हिंदू धर्म की शक्ती का बिनास कर देंगे अरे मेरी माता वो बहनों की ताकत तुम नहीं जानते हो किसी मर्द को आगे नहीं पढ़नाने पड़ेगा इस शक्ती को नश्ट करने वालों को ये मेरी माता बहने ही निपट लेगी देश में राम मंदिर निर्मान का पुनित पावन काम होता है कॉंग्रेस उसका भी बहिश्कार करती है और कॉंग्रेस करती क्या है कॉंग्रेस राम नौमी की सोबा यात्रा पर राजस्तान में पत्थर बाजी करने वाले दंगाईयों को समरक्षन देती है देश पे गुस पेठी आते हैं तो कॉंग्रेस उनका स्वागत करती है लेकिन बारत विभाजन का विरोध करने वाले हमारे दलीप और सिख भाई बहनों को नागरिक्ता देने वाले सीए एक का ये विरोध करते हैं मैं आप से पूछता हूँ क्या कॉंग्रेस एक भी सीट राजस्तान से जीतने की हकदार है क्या हकदार है क्या एक भी सीट पतनी चाहिए क्या उनकी इस बार तो उनकी सीटों की जमानत जानी चाहिए भाई यो जाएगे साब कर दिजे उनको ये सुदरेंगे नहीं साथियों 26 एप्रिल को राजस्तान और देश के भविश के लिए एक बहुत बड़ा दीन है और मैं रिफाइंडी कुछ गार्डन के लिए जब आऊंगा तब आपको मैं याद कराऊंगा कि इसका महत्व क्या है भारतिय जनता पार्टी ने बाड़मेर से कमल की जिम्मेदारी भाई कैलाज चौदरी जी को दी है इसलिए आपको मोदी की गारंटी पर बरोसा करते हुए कमल पर बटन दबाने के लिए प्रार्थना करने आया हूँ आपके आशिरवार लेने आया हूँ मेरी माता ये बहनों के आशिरवार मेरे नवजवानों के आशिरवार मेरे बुजुर्गों के असिरवाद धानी धानी मेरे किसान भाई बैनों के असिरवाद यही मेरी उर्जा है यही मेरी ताकात है चाहें जितनी गर्मी हो 26 अप्रिल को सुबे सुबे ही कमल का फूल खिलना चाहिए खिलेगा और इसलिए मेरा अनुरुद है पहले मतदान फिर जल्पान पहले मतदान फिर पहले मतदान फिर अच्छा मेरा एक और काम करोगे जड़ा हाथ उपर करके बताईए करोगे सब के सब करोगे माता है बेने भी करेगी देखे पहले तो मैं राजस्तान में बहुत गुमा हूँ सब दूर जाता था संगठन का काम करता था इन सब के साथ कंदे से कंदा मिला करके काम किया है लेकिन अब आपने इतना काम दिया है कि मैं सब जगा पे जा नहीं सकता हूँ तो मेरा एक काम करोगे गर गर जा कर बताईएगा कि अपने मोदी बाड मेर आये थे और मोदी ने आपको प्रणाम कहा है मेरा प्रणाम पहुचा दोगे हर परिवार में मेरा प्रणाम पहुचा होगे हर माता बहन को मेरा प्रणाम पहुचा होगे हर बुजुर को मेरा प्रणाम पहुचा होगे जब इन सब को मेरा प्रणाम पहुचेगा न तो मन से मुझे आशिरवाद देंगे और वो आशिरवाद मुझे ऐसी ताकत देगा कि विक्सित भारत का सपना पुरा करने के लिए मैं अपनी पूरी उर्जा रगा दो मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद माता की भारत माता की राम राम साथ शक्ति और भक्तिरी परिचायक चैत्रिय नवरात्रा रे चोथे दिन माता कुष्मांडारे स्वरूपने मारो कोटी कोटी प्रणाम बाड़ानाई और जैसाइने रे वाचियों ने मारी गणे मांसू राम राम मैं सबसे पहले तो बेन ममता जी को बढ़ाई देता हूँ इतना शांदार संचालन कर रही आप मैं बहुत अभिनंदन करता हूँ आपका आज नवरात्री के पावन अवसर पर मुझे सिद्वों और शुरिविरों की धर्ती एक बार फिर आप सबके दर्सन करने का सवभाग्य मिला है ये वो धर्ती है जिसके बीरों की कहानिया आज भी सीमा पार खौफ पड़ा करती है जिस रेगिस्तान की गर्मी में अच्छे अच्छों की हिम्मत दम तोड़ देती है वहाँ आपके हौसले के सामने गर्मी भी कुछ नहीं कर पाती है ये जन सहलाब ये जन समर्थन बताता है बाड़ मेर की जनता बीजेपी को भरपूर आजिरवाद देने का संकल्प ले चुकी है इस चुनाव में आपका एक एक वोट दिख्षिद भारत की नीव मजबूत करेगा ये चुनाव बलका नहीं देश का चुनाव है इसलिए आज पुरा देश कहरा है चार जून चार जून चार सो पार और मालानी की यही पुकार फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार भाई और भेनों बाड मेर हमारी पार्टी के वरिष्ट स्वर्गिये जस्वन सीजी का खेत्र है यहां के लोगों ने हमेशा मुझे बोला है मोदी जी आप देश के दुश्मनों को सबग सिखाओ बाड मेर जिताने की जिम्मेदारी हमारी आप इस बार भी पहले से ज्यादा मोटों से बीजेपी को जिताएंगे यह मेरा पक्का विश्वास है साथियों कॉंग्रेस पार्टी ने पाँच छे दसक से जादा देश पर हुकुमत की लेकिन देश की कोई एक बड़ी समस्य ऐसी नहीं जिसका संपुर्ण समाधां कॉंग्रेस ने दिया हो राजस्थान के लोगों से बहतर इस बात को कौन जानेगा जिस राजस्थान के लोगों ने देश को अपने लहू से सीचा उस राजस्थान को कॉंग्रेस पार्टी ने पानी के लिए प्यासा रखा मेरी माताएं बेहने तप्ती गर्मी बेहन रेतिले धोनों पर सीर पर घड़े रखकर कोस कोस चल कर पानी लेने जाती थी हमारी बेहने यहां कहती थी गी ढुले तो मारो कुछ न जासी पानी ढुले मारो सब कुछ जासी याने पानी गी से भी जादा मुल्यवान था लेकिन सत्तर साल तक किसी ने इन माताओं बेहनों की नहीं सुनी जब आपने आपके बेटे मोदी को सेवा करने का मोका दिया मैंने जल जीवन मिशन शुरू करके इस त्रासदी को खत्म करने का बिड़ा उठाया जल जीवन मिशन से हमने राजस्तान के पच्चास लाख गरों तक पानी पहुँचाया है लेकिन जितने दिन राजस्तान में कॉंग्रेस सरकार रही उसने जल जीवन मिशन में भी जम कर ब्रश्टाचार किया कॉंग्रेस ने राजस्तान तक पानी लाने के लिए E.R.C.P. परियोजना भी पूरी नहीं होने जी वहीं हमारे बजनलाव सरमाजी की सरकार ने सो दिन के भीतर ही E.R.C.P. परियोजना को पास करवाया है हरियाना से पानी का समझोता भी हो गया है और हम लोग तो चाहे राजस्तान हो या चाहे गुजरात हो हम लोग तो लाखा बंजहरा को अपना आदर्श मानने वाले लोग है हमारा संकल्प है कि हम राजस्तान के हर गर तक पानी पहुँचाए साथियों कॉंग्रेस की सोच ही विकास विरोधी है ये लोग देश के सीमावरती गावों को देश के आखरी गाव कहते हैं ये लोग सीमावरती जीलों को वहाँ गावों को जान बुझकर विकास से वंचित रखते थे और आप हैरान हो जाएंगे क्यों रखते थे क्या तरक देते थे अफिशली बताते थे वो कहते थे कि सीमा के पास विकास होगा तो दुश्मन देश के भीतर आकर कब्जा करने की संभावना बढ़ जाएगी ये शर्म की बात है कि नहीं भाई कि हाम इतने भुद्दिल है कि हम बढ़िया राते बनाए तो दुश्मन उत्पर चड़ जाएगा क्या बात करते हो शर्मानी चाहिए आपको आप मुझे बताएए कि इस दुश्मन के कलेजे में इतनी हिम्मत है कि वो बाण मेर की सीमा में गुज कर कब्जा करने की सोचे हाँ हिम्मत की सीमा भाई यो बैनो हम सीमा वरती इलाकों को सीमा वरती गावों को आखरी गाव नहीं देश का प्रथम गाव मानते है हमारे लिए देश की सीमा यहाँ पूरू नहीं होती है हमारे यहां यहां से देश शुरू होता है आज अगर देश में चार करोड गरीबों को पी एम आवास मिले हैं तो मेरे बाड़मेर को भी पौने दो लाक गरीबों को पक्के आवास का लाभ मिला है भाजपा सरकार देश की आखरी सीमा तक सडकें और हाइवेज बना रही है हमने बाड़मेर में मेडिकल कॉलेज भी खोला है आज सीमा वरती बाड़मेर में बहतर हजार करोड रुपिय लागत की रिफाइनरी शुरू होने जा रही है और मेरे बाड़मेर के भाई बेन सुनिये अगर यहां कॉंग्रेस की सरकार न होती तो मेरे दूसरे टम में ही मैं आकर उद्गाटन कर जाता लेकिन कॉंग्रेस ने ऐसे ऐसे रुकावटे डाली लेकिन मैं आपको गारंटी देता हूँ मेरे तीसरे टम में मैं रिफाइनरी का उद्गाटन करने जुरूर आऊंगा और दिस दिन रिफाइनरी के उद्गाटन के लिए आऊंगा उद्दिन इस चुनाव विजय के लिए दन्यवाद भी करने आऊंगा आने वाले समय में इस इलाके में रोजगार के आऊसर पैदा होंगे युवाओं के लिए नए रास्ते बनेंगे मेरे बाड़मेर के भाई भेन जो पुराने लोग है वो जब मेरी ये बात सुनते हैं तो उनको लगेगा या ये संभव है ये होगा क्या स्वापाविक है कि ऐसी मुसीबतों में उन्होंने जिन्गी गुजारी है यहां से पलायन होना बहुत स्वापाविक था मापाप भी बच्चों को कहते थे भाई कहीं और चले जाओ यहां रहके क्या करोगे वो दिन थे ऐसा ही हाल कच्चका था मैं गुजरात का अनुभव बताता हूँ आपको कच्चका भी हाल ऐसा ही था लेकिन 2001 के भुकम के बाद गुजरात के लोगों ने मुझे सेवा का मोका दिया आज पूरे हिंदुस्तान का सबसे तेज विकास करने वाले जो जिल्ले है उसमें आज कच्च जिल्ला पहुँच गया है मुंबई में जमीन की जो कीमत होती है वो कच्च की जमीन की कीमत हो गई है अगर कच्च बदल सकता है तो बाड़बेर बदल सकता है या ने बदल सकता है बदल सकता है या ने बदल सकता है मैं ये करके आया हूँ अब इसलिए मैं गार्णेंटी देता हूँ ये भी मैं करके रहूंगा यहां के एरपोर्ट में भी पिछली सरकार ने जम कर रोड़े अठकाए थे अगर कॉंग्रेस ने बे बजब ब्रेक न लगाया होता तो यहां का एरपोर्ट दो साल पहले ही चालू हो जाता साथियों कॉंग्रेस ने जिन लोगों को दसकों तक नहीं पूछा मोदी उनको पूजता है हमारे आद्विवासी समाज के बच्चे आगे बड़े इसके लिए हम एक लग्य मोडल आवासी स्कूल खोल रहे हैं आद्विवासी समाज को सिकल सेल एनीमिया से मुक्ति दिलाने के लिए हम अभियान चला रहे हैं भाजपा ने आद्विवासी समाज को सम्मान दिलाने के लिए देश को पहली महिला आद्विवासी राजपति दिये हैं हमारे गाव धानियों के महिलाए मेगवाल समाज लंगा मंगनियार समाजने के लोग पीजियों से हस्तकला का काम करते आए हैं भाजपा ने पहली बार उन्हें आगे बढ़ाने के लिए पीएम विश्व कर्मा योजनाश्चिदो की है अपनी महनत से रेत में भी फसल उगाने वाले यहां के किसानों को भी कभी किसी ने नहीं सराहा आज हम किसानों के सीधे उनके खातों में पीएम किसान सम्मान निदी बेज रहे हैं किसानों की आए बड़े इसके लिए हम मोटे अनाजों को श्री अन्न को पूरी दुनिया में प्रमोट कर रहे हैं यह हमारा बाजरा कोई पूछता नहीं था सिर्व हम गाउं के लोग खाते थे आपको जान करके खुजी होगी अभी मैं जब अमेरिका गया तो अमेरिका ने रास्पति ने अपने भोगर में बड़ा बोज रखा था लेकिन मजा देखिए उस बोज में जितनी चीज़े खाने के लिए बनाई थी वो हमारे मोटे अनाज में थे बनाई थी हमारे बाजरे हमारा जुआर उस मेरे बनाई थी दुनिया में जो मेरा छोटा किसान पानी के अभाओं में खेटी करता है मोटा अनाज पादा करता है मैंने दुनिया को समझाया है यह मामुली अनाज नहीं है ये सुपर फूड है सुपर फूड आपकी सहथ के लिए उत्तम फूड है और मैं दुनिया में आपके किसानों के ज्वारा बनाई ये बाजरा ज्वार दुनिया में बेच रहा हूँ दोस्तो मुंका समर्जन मुले भी आज जितना है उतना कभी नहीं था मुदी आपके सुख़ुख में आपके साथ है क्योंकि आपके सपने आपके सपने ही मेरे संकल्प है साथ क्यों S.C.S.T.O.B.C. भाई और मेनों के साथ दसकों तक भेजबाव करने वाली कॉंग्रेस आज कल एक पूरानी रेकॉर्ड बजा रही है जब भी चुनाव आता है समिदान के नाम पर जूट बोलना ये इंडिय आलाइस के सब साथियों की फैशन बन गई है वो कॉंग्रेस जिसने बाबा साहब के जीते जी उन्हें चुनाव हरवाया जिसने बाबा साहब को भारस रत्न नहीं मिलने दिया जो वो कॉंग्रेस जिसने देश में आपात काल लगा कर समिदान को खत्ब करने की कोशिश की आज वो मोदी को गाली देने के लिए समिदान के नाम पर जूट की आड ले रही है ये मोदी है जिसने देश में पहली बार समिदान दिवस मनाना शुरू किया ये कॉंग्रेस वालों ने समिदान दिवस मनाने का विरोध किया था पारलोमेंट में फासन है उनका या बाबा साहब का ये अप्मान हैग नहीं है सम्विधान का अपन है कि नहीं है इतना ही नहीं यह मोदी है जिसने बाबा साब से जुड़े पंचतिर्थों का विकास किया इसलिए बाबा साब और सम्विधान का अपमान करने वाले कॉंग्रेस और इंडिय ऐलाइंस के जुठों से उनकी गबाजी से साब जान रहने की जरुवत है और कॉंग्रेस वाले सुनने यह 400 सीखती बात देश की जनता ने इसलिए की है कि आपने 10 साल पारलामेट में मुझे अच्छे काम करने के लिए रोकने की लगातार कोशिश की है और इसलिए देश आपको कॉंग्रेस को सजा देना चाहता है और साफ कर देने का मन मना लिया है और जहां तक सम्विदान का सवाव है आप मान के चलिए और मोदी के सब्दे लिख के रखिए बाबा साब आमबेर कर खूद आ जाए तो भी सम्विदान खतम नहीं कर सकते है यह हमारा सम्विदान सरकार के लिए गीता है, रामार्ण है, माबारत है, बाइबल है, कुरान है इस सब कुछ हमारी लिए हमारा सम्विदान है साथियों, भारत के खिलाब यह इंडी अलाइंस वाले कितनी नफरत से भरे हुए है यह इनके मैनिफेस्टों में भी नजर आता है कॉंग्रेस के मैनिफेस्टों में तो बटवारे की गुनगार मुस्लिम लिख की छाप नजर आती है अब इंडी अलाइंस में सामिल एक और दल ने देश के खिलाब बहुत खतरनाक एलान किया है उन्होंने अपने मैनिफेस्टों में लिखा है जिस पोखरण की धर्ती ने भारत को परमानू सक्ति से संपन्न किया अब इंडी अलाइंस का कहना है कि हम भारत के परमानू हथियार नस्ट कर देंगे दरिया में डुबो देंगे बारत जैसा देश जिसके दोनों तरब परोसियों के पास परमानू हथियार हो क्या उस देश में परमानू हथियार समाप्त करना इसकी सोच यह समाप्त करना चाहता है इंडी अलाइंस क्या आप परमानू हथियार समाप्त होने चाहिए मुझे सब का जवाब चाहिए क्या परमानू हथियार समाप्त होने चाहिए क्या परमानू हथियार समाप्त होने चाहिए मैं जड़ा कॉंगरेस को पूछना चाहता आपके यह साथी ये आपकी इन्डे एलाइनस के साफि किसके ही सारे पर काम कर रहे हैं ये कैसा गणबंदर है जो भारत को शक्ति हीन करना चाहता है आज फिर किसके दबाव में आपका ये गणबंदर हमारे परमानू ताकत को सभाप्त करना चाहता है एक तरम मोदी भारत को शक्ति शाली राष्ट बनाने में जुता आए वहीं इंडी गड़ बंदन वाले भारत को कमजोर देश बनाने का एलान कर रहे है माता तनोट राय की धर्ती के लोग क्या इसे स्विकार करेंगे कमजोर देश आपको मंजूर है शक्ति हीन देश आपको मंजूर है क्या ऐसा आग सोचने वालों को सजा देंगे इस चुनाव में सजा देंगे कमल पर बोट दबा करके उनको सजा देंगे और इसलिए पूरे देश के लोगों को इंडी गड़मंदन से सतरक नहने की जरुवत है साथियों जिस भारत मा के लिए हम अपने जीवन की परवा नहीं करते ये कॉंग्रेश पार्टी उसे सिर्फ एक जमीन का टुकड़ा मानती है और इसलिए कॉंग्रेश के राष्टी अद्यक्षर राजस्थान की वीर भूमी में आकर कहते है कि मोदी ने कश्मीर से 370 हटाया तो राजस्थान से उसका क्या लेना देना क्या वास्ता यहां करके बोलके गए है ये राजस्थान की राष्ट भक्ती पर ऐसा सवाल करने की हिम्मत करते है जिस राजस्थान के वीरों ने सीमा पर कश्मीर के लिए सीने पर गोलियां खाई उससे पुछते हो कि कश्मीर से क्या वास्ता इस बाड़मेर के सपूत भी खारा मुन्ड ने करगिल युद्ध में अपना बलिदान दे दिया था और कॉंगरिस कहती है कि कश्बीर का राजस्तान से क्या वास्ता जिस राजस्तान में कश्बीर में जन्में बाबोसा रामदेव जी की गरगर पूजा होती हो उससे पूछते हो कि कश्बीर से क्या रिस्ता जब कश्बीरी हिंदुओं को उनके घर से ख़देडा गया था तब कितने ही परिवारों को राजस्तान ने बसाया था गले लगाया था और ये पूछते हैं कि राजस्तान का कश्बीर से क्या वास्ता अरे उनको पता नहीं होगा करगील के लोग इरान गए थे और इरान में कोविड की भेंकर महामारी में फस गए थे उनको वापस लाना था करगील के रहने वाले थे वहाँ वो माइनस टेंप्रेटर में रहते हैं यहां 35-40 दिग्री टेंप्रेटर में महिना बर रहे जब स्थीक होए तब राजस्तान रिये उनको घर वापिस बेजाता ये हैं मेरा राजस्तान कॉंग्रेट भारत को भाषा प्रांथ जात पांथ में तोड़ना चाहती है इसलिए आपको इस दुनाव में कॉंग्रेट को फिर एक बार सबक सिखाना है साथियों कॉंग्रेट हर उस काम का बिरोध करती है जो देश हित में होता है कॉंग्रेट हर उस ताकत के साथ खड़ी हो जाती है जो देश बिरोधी होती है आप देखिए हम लोग देश में राजस्तान में शक्ती की उपासना करते हैं माता की उपासरा करते हैं लेकिन कॉंग्रेस के सहजादे कहते हैं कि वो हिंदू धर्म की शक्ती का बिनास कर देंगे अरे मेरी माता और बहनों की ताकत तुम नहीं जानते हो किसी मर्द को आगे नहीं परनाने पड़ेगा इस शक्ती को नश्ट करने वालों को देश में राम मंदिर निर्मान का पुनित पावन काम होता है कॉंग्रेस उसका भी बहिश्कार करती है और कॉंग्रेस करती क्या है कॉंग्रेस राम नौमी की सोबा यात्रा पर राजस्तान में पत्थर बाजी करने वाले दंगाईयों को समरक्षन देती है देश पे गुस्पेठी आते हैं तो कॉंग्रेस उनका स्वागत करती है लेकिन बारत विभाजन का विरोध करने वाले हमारे दलीप और सिख भाई बहनों को नागरिकता देने वाले C.A.A. का ये विरोध करते हैं मैं आप से पूछता हूँ क्या कॉंग्रेस एक भी सीट राजस्तान से जीतने की हकदार है क्या हकदार है क्या एक भी सीट पतनी चाहिए क्या उनकी इस बारतों उनकी सीटों की जमानत जानी चाहिए भाई यो जाएगे साब कर दिजे उनको ये सुदरेंगे नहीं साथ्यों 26 एप्रिल को राजस्तान और देश के भविश के लिए एक बहुत बड़ा दीन है और मैं रिफाइंडी कुछ गार्डन के लिए जब आऊंगा तब आपको मैं याद कराऊंगा कि इसका महत्व क्या है भारतिये जनता पार्टी ने बाड़बेर से कमल की जिम्मेदारी भाई कैलाज चौदरी जी को दी है इसलिए आपको मोदी की गारंटी पर बरोसा करते हुए कमल पर बटन दबाने के लिए प्रार्थना करने आया हूँ आपके आशिरवार लेने आया हूँ मेरी माताए बेहनों के आशिरवार मेरे नवजवानों के आशिरवार मेरे बुजुर्गों के आशिरवार धानी धानी मेरे किसान भाई बेहनों के आशिरवार यही मेरी उर्जा है यही मेरी ताकात है चाहें जितनी गर्मी हो 26 अप्रिल को सुबे सुबे ही कमल का फूल खिलना चाहिए खिलेगा और इसलिए मेरा अनुर्वत है पहले मतदान फीर जलपान पहले मतदान फीर पहले मतदान फीर अच्छा मेरा एक और काम करोगे जड़ा हाथ उपर करके बताईए करोगे सब के सब करोगे माता है बेने भी करेगी देखिए पहले तो मैं राजस्तान में बहुत गुमा हूँ सब दूर जाता था संगठन का काम करता था इन सब के साथ कंदे से कंदा मिला करके काम किया है लेकिन अब आपने इतना काम दिया है कि मैं सब जगा पे जा नहीं सकता हूँ तो मेरा एक काम करोगे गर गर जा कर बताईएगा कि अपने मोदी बाड मेर आये थे और मोदी ने आपको प्रणाम कहा है मेरा प्रणाम पहुचा दोगे हर परिवार में मेरा प्रणाम पहुचा होगे हर माता बहन को मेरा प्रणाम पहुचाओगे हर बुजुर को मेरा प्रणाम पहुचाओगे जब इन सब को मेरा प्रणाम पहुचेगा न तो मन से मुझे आशिरवाद देंगे और वो आशिरवाद मुझे ऐसी ताकत देगा ऐसी ताकत देगा कि विक्सित भारत का सपना पुरा करने के लिए मैं अपनी पूरी उर्जा रगा दो मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद माता की भारत माता की भारत माता की राम राम साथ शक्ति और भक्तिरी परिचायत चैत्रिय नवरात्रा रे चोथे दिन माता सकुन्बसकुसमांडा रे स्वरूपने मारो कोटी कोटी प्रणाम बाढाने और जैसाइने रे वाचियोंने मारी गणे मांसू राम राम मैं सबसे पहले तो बेन ममता जी को बढ़ाई देता हूँ इतना शांदार संचालन कर रही आप मैं बहुत अभिनंदन करता हूँ आपका आज नवरात्री के पावन अवसर पर मुझे सिद्धों और शुरिविरों की धर्ती एक बार फिर आप सब के दर्सन करने का सवभाग्य मिला है ये वो धर्ती है जिसके वीरों की कहानिया आज भी सीमा पार खौफ परदा करती है जिस रेगिस्तान की गर्मी में अच्छे अच्छों की हिम्मत दम तोड़ देती है वहाँ आपके होसले के सामने गर्मी भी कुछ नहीं कर पाती है ये जन सहिलाब ये जन समर्थन बताता है बाड़ मेर की जनता बीजेपी को भरपूर आजिरवाद देने का संकल्प ले चुकी है इस चुनाव में आपका एक एक वोट दिख्षिद भारत की नीव मजबूत करेगा ये चुनाव दल का नहीं देश का चुनाव है इसलिए आज पुरा देश कहरा है चार जून चार जून चार सो पार चार जून और मालानी की यही पुकार फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार भाई और भेनो बाड मेर हमारी पार्टी के वरिष्ट स्वर्गिये जस्वन सीजी का खेत्र है यहां के लोगों ने हमेशा मुझे बोला है मोदी जी आप देश के दुश्मनों को सबग सिखाओ बाड मेर जिताने की जिम्मेदारी हमारी आप इस बार भी पहले से ज़्यादा मोटों से बीजेपी को जिताएंगे यह मेरा पक्का विश्वास है साथियों कॉंग्रेस पार्टी ने पांच छे दसक से ज़्यादा देश पर हुकुमत की लेकिन देश की कोई एक बड़ी समस्य ऐसी नहीं जिसका संपुर्ण समाधां कॉंग्रेस ने दिया हो राजस्थान के लोगों से बहतर इस बात को कौन जानेगा जिस राजस्थान के लोगों ने देश को अपने लहू से सीचा उस राजस्थान को कॉंग्रेस पार्टी ने पानी के लिए प्यासा रखा मेरी माताएं बेहने तप्ती गर्मी बेहन रेतिले धोनों पर सीर पर घड़े रखकर कोस कोस चलकर पानी लेने जाती थी हमारी बेहने यहां कहती थी गी ढुले तो मारो कुछ न जासी पानी ढुले मारो सब कुछ जासी याने पानी गी से भी जादा मुल्यवान था लेकिन सत्तर साल तक किसी ने इन माताओ बेहनों की नहीं सुनी जब आपने आपके बेटे मोदी को सेवा करने का मोका दिया मैंने जल जीवन मिशन शुरू करके इस त्रासदी को खत्म करने का बिड़ा उठाया जल जीवन मिशन से हमने राजस्तान के पच्चास लाख गरों तक पानी पहुचाया है लेकिन जितने दिन राजस्तान में कॉंग्रेस सरकार रही उसने जल जीवन मिशन में भी जम कर ब्रस्टाचार किया कॉंग्रेस ने राजस्तान तक पानी लाने के लिए ERCP परियोजना भी पूरी नहीं होने जी वहीं हमारे बजनलाव सर्माजी की सरकार ने सो दिन के बीतर ही ERCP परियोजना को पास करवाया है हरियाना से पानी का समझोता भी हो गया है और हम लोग तो चाहे राजस्तान हो या चाहे गुजरात हो हम लोग तो लाखा बंजहरा को अपना आदर्श मानने वाले लोग है हमारा संकल्प है के हम राजस्तान के हर गर तक पानी पहुचाए साथियों कॉंग्रेस की सोच ही विकास विरोधी है ये लोग देश के सिमावर्ती गावों को देश के आखरी गाव कहते हैं ये लोग सिमावर्ती जीलों को वहाँ गावों को जान बुचकर विकास से वंचित रखते थे और आप हैरान हो जाएंगे क्यों रखते थे क्या तरक देते थे अफिशली बताते थे वह कहते थे कि सीमा के पास विकास होगा तो दुश्मन देश के भीतर आकर कबजा करने की संभावना बढ़ जाएगी ये शर्म की बात है कि नहीं भाई क्या हम इतने बुच्दिल है कि हम बढ़िया राते बनाए तो दुश्मन उच्पर चड़ जाएगा क्या बात करते हो शर्म आनी चाहिए आपको आप मुझे बताएए कि इस दुश्मन के कलेजे में इतनी हिम्मत है कि वो बाण मेरी की सीमा में गुचकर कबजा करने की सोचे हाई हिम्मत की सीमा भाई यो बेनो हम सीमा वरती इलाकों को सीमा वरती गावों को आखरी गाव नहीं देश का प्रथम गाव मानते है हमारे लिए देश की सीमा यहाँ पूरू नहीं होती है हमारे यहाँ यहाँ से देश शुरू होता है आज अगर देश में चार करोड गरीबों को पी-एम आवास मिले हैं तो मेरे बाड मेर को भी पोने दो लाख गरीबों को पक्के आवास का लाभ मिला है भाजपा सरकार देश की आखरी सिमा तक सडकें और हाइवेज बना रही है हमने बाड मेर में मेडिकल कॉलेज भी खोला है आज सीमा वरती बाड मेर में बहत्तर हजार करोड रुपिय लागत की रिफाइनरी शुरू होने जा रही है और मेरे बाड मेरे के भाई में सुनिये अगर यहां कॉंग्रेस की सरकार न होती तो मेरे दूसरे टम में ही मैं आकर उद्गाटन कर जाता लेकिन कॉंग्रेस ने ऐसे ऐसे रुकावटे डाली लेकिन मैं आपको गारंटी देता हूँ मेरे तीसरे टम में मैं रिफाइनरी का उद्गाटन करने जुरूर आऊंगा और जिस दिन रिफाइनरी के उद्गाटन के लिए आऊंगा उद दिन इस चुनाव विजय के लिए दन्यवाद भी करने आऊंगा आने वाले समय में इस इलाके में रोजगार के आऊसर पैदा हूंगे युवाओं के लिए नए रास्ते बनेंगे मेरे बाड़मेर के भाई बहन जो पुराने लोग है वो जब मेरी ये बात सुनते हैं तो उनको लगेगा या ये संभव है ये होगा क्या स्वाबा भी कहा कि ऐसी मुसीबतों में उन्होंने जिनकी गुजारी है यहां से पलायन होना बहुत स्वाबा भी था माबाप भी बच्चों को कहते थे भाई कहीं और चले जाओ यहां रहके क्या करोगा वो दिन थे हैं ऐसा ही हाल कच्च का था मैं गुजरात का अनुभव बताता हूँ आपको कच्च का भी हाल ऐसा ही था लेकिन 2001 के भुकम के बाद गुजरात के लोगों ने मुझे सेवा का मोका दिया आज पूरे हिंदुस्तान का सबसे तेज विकास करने वाले जे जिल्ले हैं उसमें आज कच्च जिल्ला पहुँच गया है मुंबई में जमीन की जो कीमत होती है वो कच्च की जमीन की कीमत हो गई है अगर कच्च बदल सकता है तो बाड़बेर बदल सकता है या ने बदल सकता है बदल सकता है या ने बदल सकता है मैं ये करके आया हूँ अब इसलिए मैं गार्णटी देता हूँ ये भी मैं करके रहूंगा यहां के एरपोर्ट में भी पिछली सरकार ने जम कर रोडे अठकाए थे अगर कॉंग्रेस ने बे बजब ब्रेक न लगाया होता तो यहां का एरपोर्ट दो साल पहले ही चालू हो जाता साथियों कॉंग्रेस ने जिन लोगों को दसकों तक नहीं पूछा मोदी उनको पूजता है हमारे आदिवासी समाज के बच्चे आगे बड़े इसके लिए हम एक लब्य मोडल आवासी स्कूल खोल रहे हैं आदिवासी समाज को सीकल सेल एनीमिया से मुक्ति दिलाने के लिए हम अभियान चला रहे हैं भाजपा ने आदिवासी समाज को सम्मान दिलाने के लिए देश को पहली महिला आदिवासी राश्पति दिया है हमारे गाउं धानियों के महिड़ाए मेगवाल समाज, लंगा, मंगनियार समाजने के लोग फीडियों से हस्तकला का काम करते आए है वाजपाने पहली बार उने आगे बढ़ाने के लिए पी-एम बिश्व कर्मा योजना शुदो की है अपनी महनद से रेत में भी फ़सल हुगाने वाले यहां के किसानों को भी कभी किसी नहीं सराहा आज हम किसानों के सीधे उनके खातों में पी-एम किसान सम्माण निदी बेज रहे हैं किसानों की आए बड़े इसके लिए हम मोटे अनाजों को पूरी दुनिया में प्रमोट कर रहे हैं यह हमारा बाजरा कोई पूछता नहीं था सिर्व हम गाउं के लोग खाते थे आपको जान करके खुजी होगी अभी मैं जब अमेरिका गया तो अमेरिका ने राश्पति ने अपने भोगर में बाइट आउस में बड़ा बोज रखा था लेकिन मजा देखिए उस बोज में जितनी चीज़े खाने के लिए बनाई थी वो हमारे मोटे अनाज में थे बनाई थी हमारे बाजरे हमारा जवार उस में थे बनाई थी दुनिया में जो मेरा छोटा किसान पानी के अभाँ में खेती करता हém मोटा अनाज पादा करता हłem मैंने दुनिया को समझाया है ये मामूली अनाज नहीं है ये सुपरफूर है सुपरफूर आपकी सहथ के लिए उत्तम फूर है और मैं दुनिया में आपके किसानों के जवारा बनाई ये बाजराजवार दुनिया में बेच रहा हूँ दोस्तो मुंका समर्शन मुले भी आज इतना है उतना कभी नहीं था मोदी आपके सुख़ुख में आपके साथ है क्योंकि आपके सपने आपके सपने ही मेरे संकल्प है साथियों SC, ST, OBC भाई और बहनों के साथ दसकों तक भेजबाव करने वाली कॉंग्रेस आज कल एक पूरानी रेकॉर्ड बजा रही है जब भी चुनावाता है समिधान के नाम पर जूट बोलना ये इंडिय अलाइट के सब साथियों की फैशन बन गई है वो कॉंग्रेस जिसने बाबा साथ के जीते जी उन्हें चुनाव हरवाया जिसने बाबा साथ को भारस रत्न नहीं मिलने दिया जो वो कॉंग्रेस जिसने देश में आपात काल लगाकर सम्विधान को खत्ब करने की कोशिश की आज वो मोदी को गाली देने के लिए सम्विधान के नाम पर जूट की आड ले रही है ये मोदी है जिसने देश में पहली बार सम्विधान दिवस मनाना शुरू किया ये कॉंग्रेस वालों ने सम्विधान दिवस मनाने का विरोध किया था पारलोमेंट में भासन है उनका या बाबा साथ का ये अप्मान है कि नहीं है सम्विधान का अपन है कि नहीं है इतना ही नहीं यह मोदी है जिसने बाबा साब से जुड़े पंचतिर्थों का विकास किया इसलिए बाबा साब और सम्विधान का अपमान करने वाले कॉंग्रेस और इंडिय ऐलाइंस के जुठों से उनकी गबाजी से साब जान रहने की जरुवत है और कॉंग्रेस वाले सुनने यह चार सो सीक्ति बात देश की जनता ने इसलिए की है कि आपने दस साल पारलामेंट में मुझे अच्छे काम करने के लिए रोकने की लगातार कोशिश की है और इसलिए देश आपको कॉंग्रेस को सजा देना चाहता है और साफ कर देने का मन मना लिया है और जहां तक सम्विदान का सवाव है आप मान के चलिए और मोदी के सब्दे लिख के रखिए बाबा साब आमबेर कर खुद आ जाए तो भी सम्विदान खतम नहीं कर सकते है यह हमारा सम्विदान सरकार के लिए गीता है, रामार्ण है, मा वारत है बाइबल है, कुरान है इस सब कुछ हमारी लिए हमारा सम्विदान है साथिओ भारत के खिलाब ये इंडिय अलाइंस वाले कितनी नफरत से भरे हुए है ये इनके मैनिफेस्टों में भी नजर आता है कॉंग्रेस के मैनिफेस्टों में तो बटवारे की गुनगार मुस्लिम लिख की छाप नजर आती है अब इंडिय अलाइंस में सामिल एक और दल ने देश के खिलाब बहुत खतरनाक एलान किया है उन्होंने अपने मैनिफेस्टों में लिखा है जिस पोखरण की धरती ने भारत को परवाणू सक्ति से संपन्न किया अब इंडिय अलाइंस का कहना है कि हम भारत के परमानू हथियार नश्ट कर देंगे दरिया में डुबो देंगे बारत जैसा देश जिसके दोनों तरब परोसियों के पास परमानू हथियार हो क्या उस देश में परमानू हथियार समाप्त करना इसकी सोच यह समाप्त करना चाहता है इंडिय अलाइंस क्या आप परमानू हथियार समाप्त होने चाहिए मुझे सब का जवाब चाहिए क्या परमानू हथियार समाप्त होने चाहिए मैं जड़ा कॉंग्रेज को पूछना चाहता है आपके ये साथी ये आपके इंडे एलाइंस के साथी किसके हिसारे पर काम कर रहे हैं ये कैसा गड़बंदर है जो भारत को शक्तिहीन करना चाहता है आफिर किसके दबाव में आपका ये गड़बंदर हमारे परमानु ताकत को समाप्त करना चाहता है एक तरम मोदी भारत को शक्तिशाली राष्ट बनाने में जुटा आए वहीं इंडी गड़बंदर वाले भारत को कमजोर देश बनाने का एलान कर रहे है माता तनोट राय की धरती के लोग क्या इससे स्विकार करेंगे कमजोर देश आपको मंजूर है शक्तिहीन देश आपको मंजूर है क्या ऐसा आख सोचने वालों को सजा देंगे इस चुनाव में सजा देंगे कमल पर बोड दबा करके उनको सजा देंगे और इसलिए पूरे देश के लोगों को इंडी गड़मंदन से सतर्क नहने की जरुवत है साथियों जिस बारत मा के लिए हम अपने जीवन की परवा नहीं करते ये कॉंग्रेट पार्टी उसे सिर्फ एक जमीन का टुकड़ा मानती है और इसलिए कॉंग्रेट के राष्टी अद्यक्ष राजस्थान की वीर भूमे में आकर कहते है कि मोदी ने कश्मीर से 370 हटाया तो राजस्थान से उसका क्या लेना देना क्या वास्ता यहां आकर के बोलके गए हैं यह राजस्थान की राष्ट भक्ती पर ऐसा सवाल करने की हिम्मत करते हैं जिस राजस्थान के वीरों ने सीमा पर कश्मीर के लिए सीने पर गोलियां खाई उससे पुछते हो कि कश्मीर से क्या वास्ता इस बाड़मेर के सपूत भी खाराम मुन्ड ने करगिल युद्ध में अपना बलिदान दे दिया था और कॉंगरिस कहती है कि कश्मीर का राजस्थान से क्या वास्ता जिस राजस्थान में कश्मीर में जन्ज में बाबोसा रामदेव जी की गरगर पूजा होती हो उससे पुछते हो कि कश्मीर से क्या रिस्ता जब कश्मीरी हिंदुओं को उनके घर से ख़देडा गया था तब कितने ही परिवारों को राजस्थान ने बसाया था गले लगाया था और ये पुछते हैं कि राजस्थान का कश्मीर से क्या वास्ता अरे उनको पता नहीं होगा करगील के लोग इरान गए थे और इरान में कोविड की भेंकर महामारी में फस गए थे उनको वापस लाना था कोविड के साथ लाना था बड़ा संकड का काम था उनको हिंदुस्तान ला करके कहां रखे देश को जान करके घर्व होगा ये मेरे राजस्थान की वीर भुवी है जेसल मेर में इरान से लाए गए कोविड के वो सारे लोग जो करगील के रहने वाले थे वहाँ वो माइनस टेंपरेटर में रहते हैं यहां 35-40 डिगरी टेंपरेटर में महिना बढ़ रहे जब स्थीक होए तब राजस्थान रिये उनको घर वापिस बेजाता यह है मेरा राजस्थान कॉंग्रेस भारत को भाषा प्रांत जात पांत में तोड़ना चाहती है इसलिए आपको इस दुनाव में कॉंग्रेस को फिर एक बार सबक सिखाना है साथियों कॉंग्रेस हर उस काम का विरोध करती है जो देश हीत में होता है कॉंग्रेस हर उस ताकत के साथ खड़ी हो जाती है जो देश विरोधी होती है आप देखिए हम लोग देश में राजस्थान में शक्ति की उपासना करते हैं माता की उपासना करते हैं लेकिन कॉंग्रेस के सहजादे कहते हैं कि वो हिंदू धर्म की शक्ति का बिनास कर देंगे अरे मेरी माता और बेहनों की ताकत तुम नहीं जानते हो किसी मर्द को आगे नहीं पढ़नाने पड़ेगा इस शक्ति को नश्ठ करने वालों को ये मेरी माता बेहने ही निपट लेगी देश में राम मंदिर निर्मान का पुनित पावन काम होता है कॉंग्रेस उसका भी बहिश्कार करती है और कॉंग्रेस करती क्या है कॉंग्रेस राम नौमी की सोबा यात्रा पर राजस्तान में पत्थर बाजी करने वाले दंगाईयों को समरक्षन देती है देश में गुस्पेठी आते हैं तो कॉंग्रेस उनका स्वागत करती है लेकिन बारत विभाजन का विरोध करने वाले हमारे दलीत और सिख भाई बहनों को नागरिकता देने वाले C.A.A. का ये विरोध करते हैं मैं आप से पूछता हूँ क्या कॉंग्रेस एक भी सीट राजस्तान से जीतने की हकदार है क्या हकदार है क्या एक भी सीट पत्री चाहिए क्या उनकी इस बार तो उनकी सीटों की जमानत जानी चाहिए भाईयो जाएगे साफ कर दीजे उनको ये सुद्रें के नहीं साथ्यों 26 एप्रिल को राजस्तान और देश के भविश के लिए एक बहुत बड़ा दीन है और मैं रिफाइंडी कुछ गार्डन के लिए जब आऊंगा तब आपको मैं याद कराऊंगा कि इसका महत्व क्या है भारतिये जनता पार्टी ने बाड़बेर से कमल की जिम्मेदारी भाई कैलाज चौदरी जी को दी है इसलिए आपको मोदी की गारंटी पर बरोसा करते हुए कमल पर बटन दबाने के लिए प्रार्थना करने आया हूँ आपके आशिरवार लेने आया हूँ मेरी माताए बेहनों के आशिरवार मेरे नवजवानों के आशिरवार मेरे बुजुर्गों के आशिरवार धानी धानी मेरे किसान भाई बेहनों के आशिरवार यही मेरी उर्जा है यही मेरी ताकात है चाहें जितनी गर्मी हो 26 अप्रिल को सुबे सुबे ही कमल का फूल खिलना चाहिए खिलेगा और इसलिए मेरा अनुरुद है पहले मतदान फीर जलपान पहले मतदान फीर पहले मतदान फीर अच्छा मेरा एक और काम करोगे जरा हाथ उपर करके बताईए करोगे सब के सब करोगे माता है बेने भी करेगी देखिए पहले तो मैं राजस्तान में बहुत गुमा हूँ सब दूर जाता था संगठन का काम करता था इन सब के साथ कंदे से कंदा मिला करके काम किया है लेकिन अब आपने इतना काम दिया है कि मैं सब जगा पे जा नहीं सकता हूँ तो मेरा एक काम करोगे गर गर जा कर बताईएगा कि अपने मोदी बाड मेर आये थे और मोदी ने आपको प्रणाम कहा है मेरा प्रणाम पहुचा दोगे हर परिवार में मेरा प्रणाम पहुचा होगे हर माता बहन को मेरा प्रणाम पहुचा होगे हर बुजुर को मेरा प्रणाम पहुचा होगे जब इन सब को मेरा प्रणाम पहुचेगा न तो मन से मुझे आशिरवाद देंगे और वो आशिरवाद मुझे ऐसी ताकत देगा ऐसी ताकत देगा कि विक्सित भारत का सपना पुरा करने के लिए मैं अपनी पूरी उर्जा रगा दो मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद माता की भारत माता की भारत माता की राम राम साथ शक्ति और भक्तिरी परिचायत चैत्रिय नवरात्रा रे चोथे दिन माता सकुन्बसकुसमांडा रे स्वरूपने मारो कोटी कोटी प्रणाम बाढ़ाने और जैसाइने रे वाचियों ने मारी गणे मांसु राम राम मैं सबसे पहले तो बेन ममता जी को बढ़ाई देता हूँ इतना शांदार संचालन कर रही आप मैं बहुत अभिरंदन करता हूँ आपका आज नवरात्री के पावन अवसर पर मुझे सिद्धों और शुरिविरों की धर्ती एक बार फिर आप सब के दर्सन करने का सवभाग्य मिला है ये वो धर्ती है जिसके वीरों की कहानिया आज भी सीमा पार खौफ पड़ा करती है जिस रेगिस्तान की गर्मी में अच्छे अच्छों की हिम्मत दम तोड़ देती है वहाँ आपके होसले के सामने गर्मी भी कुछ नहीं कर पाती है ये जन सहलाब ये जन समर्थन बताता है बाड़ मेर की जनता बीजेपी को भरपूर आजिरवाद देने का संकल्प ले चुकी है इस चुनाव में आपका एक एक वोट दिख्षिद भारत की नीव मजबूत करेगा ये चुनाव बलका नहीं देश का चुनाव है इसलिए आज पुरा देश कह रहा है चार जुन चार सो पार चार जुन चार जुन और मालानी की यही पुकार फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार भाई और भेनों बाड मेर हमारी पार्टी के वरिष्ट स्वर्गिये जस्वन सीजी का क्षेत्र है यहां के लोगों ने हमेशा मुझे बोला है मोदी जी आप देश के दुश्मनों को सबग सिखाओ बाड मेर जिताने की जिम्मेदारी हमारी आप इस बार भी पहले से ज़्यादा मोटों से बीजेपी को जिताएंगे यह मेरा पक्का विस्वास है साथियों कॉंग्रेस पार्टी ने पाँच छे दसक से ज़्यादा देश पर हुकुमत की लेकिन देश की कोई एक बड़ी समस ऐसी नहीं जिसका संपुना समाधां कॉंग्रेस ने दिया हो राजस्थान के लोगों से बहतर इस बात को कौन जानेगा जिस राजस्थान के लोगों ने देश को अपने लहू से सीचा उस राजस्थान को कॉंग्रेस पार्टी ने पानी के लिए प्यासा रखा मेरी माताएं बेहने तप्ती गर्मी बेहन रेतिले धोनों पर सीर पर घड़े रखकर कोस कोस चल कर पानी लेने जाती थी हमारी बेहने यहां कहती थी गी ढुले तो मारो कुछ न जासी पानी ढुले मारो सब कुछ जासी याने पानी गी से भी जादा मुल्यवान था लेकिन सत्तर साल तक किसी ने इन माताओ बेहनों की नहीं सुनी जब आपने आपके बेटे मोदी को सेवा करने का मोका दिया मैंने जल जीवन मिशन शुरू करके इस त्रासदी को खत्म करने का बिड़ा उठाया जल जीवन मिशन से हमने राजस्तान के पच्चास लाख गरों तक पानी पहुँचाया है लेकिन जितने दिन राजस्तान में कॉंग्रेस सरकार रही उसने जल जीवन मिशन में भी जम कर ब्रश्टाचार किया कॉंग्रेस ने राजस्तान तक पानी लाने के लिए E.R.C.P. परियोजना भी पूरी नहीं होने जी वहीं हमारे बजनलाव सरमाजी की सरकार ने सो दिन के भीतर ही E.R.C.P. परियोजना को पास करवाया है हर्याना से पानी का समझोता भी हो गया है और हम लोग तो चाहे राजस्तान हो या चाहे गुजरात हो हम लोग तो लाखा बंजहरा को अपना आदर्श मानने वाले लोग है हमारा संकल्प है कि हम राजस्तान के हर गर तक पानी पहुचाए साथियों कॉंग्रेस की सोच ही विकास विरोधी है ये लोग देश के सिमावर्ती गावों को देश के आखरी गाव कहते हैं ये लोग सिमावर्ती जीलों को वहाँ गावों को जान बुझकर विकास से वंचित रखते थे और आप हैरान हो जाएंगे क्यों रखते थे क्या तरक देते थे अफिशली बताते थे वो कहते थे कि सिमा के पास विकास होगा तो दुश्मन देश के भीतर आकर कब्जा करने की संभावना बढ़ जाएगी ये शर्म की बात है कि नहीं भाई क्या हम इतने भुझदिल है कि हम बढ़िया राते बनाए तो दुश्मन उच्पर चड़ जाएगा क्या बात करते हो शर्मानी चाहिए आपको आप मुझे बताईए कि इस दुश्मन के कलेजे में इतनी हिम्मत है कि वो बाण मेरी की सीमा में गुझकर कब्जा करने की सोचे हाई हिम्मत की सीमा भाईयो बैनों हम सीमा वरती इलाकों को सीमा वरती गावों को आखरी गाव नहीं देश का प्रथम गाव मानते हैं हमारे लिए देश की सीमा यहां पूरू नहीं होती है हमारे यहां यहां से देश शुरू होता है आज अगर देश में चार करोड गरीबों को पी एम आवास मिले हैं तो मेरे बाड़मेर को भी पोने दो लाक गरीबों को पक्के आवास का लाव मिला है भाजपा सरकार देश की आखरी सिमा तक सडकें और हाइवेज बना रही है हमने बाड़मेर में मेडिकल कॉलेज भी खोला है आज सीमा वरती बाड़मेर में बहत्तर हजार करोड रुपिये लागत की रिफाइनरी शुरू होने जा रही है और मेरे बाड़मेर के भाई बेन सुनिये अगर यहां कॉंग्रेस की सरकार न होती तो मेरे दूसरे टम में ही मैं आकर उद्गाटन कर जाता लेकिन कॉंग्रेस ने ऐसे ऐसे रुकावटे डाली लेकिन मैं आपको गारंटी देता हूँ मेरे तीसरे टम में मैं रिफाइनरी का उद्गाटन करने जुरूर आऊँगा और जिस दिन रिफाइनरी के उद्गाटन के लिए आऊँगा उद्दिन इस चुनाव विजय के लिए दन्यवाद भी करने आऊँगा आने वाले समय में इस इलाके में रोजगार के आऊसर पैदा होंगे युवाओं के लिए नए रास्ते बनेंगे मेरे बाड़मेर के भाई भेन जो पुराने लोग है वो जब मेरी ये बात सुनते हैं तो उनको लगेगा या ये संभव है ये होगा क्या स्वाबाविक है कि ऐसी मुसीबतों में उन्होंने जिनगी गुजारी है यहां से पलायन होना बहुत स्वाबाविक था माबाप भी बच्चों को कहते थे भाई कहीं और चले जाओ यहां रहके क्या करोगा वो दिन थे ऐसा ही हाल कच्च का था मैं गुजरात का अनुपर बताता हूँ आपको कच्च का भी हाल ऐसा ही था लेकिन 2001 के भूकम के बाद गुजरात के लोगों ने मुझे सेवा का मोका दिया आज पूरे हंदुस्तान का सबसे तेज विकास करने वाले जो जिल्ले है उसमें आज कच्च जिल्ला पहुँच गया है मुंबई में जमीन की जो कीमत होती है वो कच्च की जमीन की कीमत हो गई है अगर कच्छ बदल सकता है तो बाड़ मेर बदल सकता है कि नहीं बदल सकता है बदल सकता है कि नहीं बदल सकता है मैं ये करके आया हूँ अब इसलिए मैं गार्णटी देता हूँ ये भी मैं करके रहूँगा यहां के एरपोर्ट में भी पिछली सरकार ने जम कर रोडे अटकाए थे अगर कॉंग्रेस ने बे बजब ब्रेक न लगाया होता तो यहां का एरपोर्ट दो साल पहले ही चालू हो जाता साथियों कॉंग्रेस ने जिन लोगों को दसकों तक नहीं पूछा मोदी उनको पूजता है हमारे आदिवासी समाज के बच्चे आगे बड़े इसके लिए हम एक लब्य मोडल आवासी स्कूल खोल रहे हैं आदिवासी समाज को सिकल सेल एनीमिया से मुक्ति दिलाने के लिए हम अभियान चला रहे हैं भाजपाने आदिवासी समाज को सम्मान दिलाने के लिए देश को पहली महिला आदिवासी राजपती दिये है हमारे गाउं धानियों के महिलाए मेगवाल समाज, लंगा, मंगनियार समाजने के लोग फीडियों से हस्तकला का काम करते आए है बाजपाने पहली बार उने आगे बढ़ाने के लिए पी-एम बिश्व कर्मा योजना शुदो की है अपनी महनत से रेत में भी फसल हुगाने वाले यहां के किसानों को भी कभी किसी ने नहीं सराहा आज हम किसानों के सीधे उनके खातों में पी-एम किसान सम्मान नी भी बेज रहे हैं किसानों की आए बड़े इसके लिए हम मोटे अनाजों को स्री अन्न को पूरी दुनिया में प्रमोट कर रहे हैं यह हमारा बाजरा कोई पूछता नहीं था सिर्व हम गाउं के लोग खाते थे आपको जान करके खुजी होगी अभी में जब अमेरिका गया तो अमेरिका ने राश्पती ने अपने भोगर में बाइट आउस में बड़ा बोज रखा था लेकिन मजा देखिए उस बोज में जितनी चीज़े खाने के लिए बनाई थी वो हमारे मोटे अनाज में थे बनाई थी हमारे बाजरे हमारा जवार उस में थे बनाई थी दुनिया में जो मेरा छोटा किसान पानी के अभाव में खेती करता है मोटा अनाज पादा करता है मैंने दुनिया को समझाया है यह मामूली अनाज नहीं है यह सुपर फूर है सुपर फूर आपकी सहथ के लिए उत्तम फूर है और मैं दुनिया में आपके किसानों के ज्वारा बनाई ये बाजरा ज्वार दुनिया में बेश रहा हूं दोस्तो मुंका समर्शन मुले भी आज जितना है उतना कभी नहीं था मोधी आपके सुख़ुख में आपके साथ है क्योंकि आपके सपने आपके सपने ही मेरे संकल्प है साथ क्यों SC, ST, OBC भाई और मेनों के साथ दसकों तक भेजबाव करने वाली कॉंग्रेश आज कल एक पुरानी रेकॉर्ड बजा रही है जब भी चुनाव आता है समिधान के नाम पर जूठ बोलना ये इंडिय अलाइज के सब साथियों की फैशन बन गई है वो कॉंग्रेश जिसने बाबा साथ के जीते जी उन्हें चुनाव हरवाया जिसने बाबा साथ को भारत रत्न नहीं मिलने दिया जो वो कॉंग्रेश जिसने देश में आपात काल लगा कर सम्विधान को खत्ब करने की कोशिश की आज वो मोदी को गाली देने के लिए सम्विधान के नाम पर जूठ की आड ले रही है ये मोदी है जिसने देश में पहली बार सम्विधान दिवस मनाना शुरू किया ये कॉंग्रेश वालों ने सम्विधान दिवस मनाने का विरोध किया था पार्लोमेन में फासन है उनका या बाबा साब का ये अप्मान है कि नहीं है सम्विधान का अप्मान है कि नहीं है इतना ही नहीं ये मोदी है जिसने बाबा साब से जुड़े पंचतिर्थों का विकास किया इसलिए बाबा, साब और सम्विधान का अपमान करने वाले कॉंग्रेस और इंडिय एलाइंस के जूठों से उनकी गबबाजी से सावधान रहने की जरुवत है और कॉंग्रेस वाले सुन ले ये चार सो सीक्ती बात देश की जनता ने इसलिए की है कि आपने दस साल पारलामेंट में मुझे अच्छे काम करने के लिए रोकने की लगातार कोशिश की है और इसलिए देश आपको कॉंग्रेस को सजा देना चाहता है और साफ कर देने का मन मना लिया है और जहां तक सम्विधान का सवाव है आप मान के चलिए और मोदी के सब्दे लिख के रखिए बाबा साब आम बेर कर खुद आ जाए तो भी सम्विधान खतम नहीं कर सकते है यह हमारा सम्विधान सरकार के लिए गीता है, रामार्ण है, माबारत है, बाइबल है, कुरान है इस सब कोट हमारी लिए हमारा सम्विधान है साथियों भारत के खिलाब यह इंडी अलाइंस वाले कितनी नफरत से बड़े हुए है यह इनके मैनिफेस्टों में भी नजर आता है कॉंग्रेस के मैनिफेस्टों में तो बटवारे की गुनगार मुस्लिम लिग की छाप नजर आती है अब इंडी अलाइंस में सामिल एक और गल ने देश के खिलाप बहुत खतरनाक एलान किया है उन्होंने अपने मैनिफेस्टों में लिखा है जिस पोखरण की धर्ती ने भारत को परमाणू सक्ति से संपन्न किया अब इंडी अलाइंस का कहना है कि हम भारत के परमाणू हथियार नस्ट कर देंगे दरिया में डुबो देंगे भारत जैसा देश जिसके दोनों तरब परोसियों के पास परमाणू हथियार हो क्या उस देश में परमाणू हथियार समाप्त करना इसकी सोच यह समाप्त करना चाहता है इंडी अलाइंस क्या परमाणू हथियार समाप्त होने चाहिए मुझे सब का जवाब चाहिए क्या परमाणू हथियार समाप्त होने चाहिए क्या परमाणू हथियार समाप्त होने चाहिए मैं जड़ा कॉंग्रेस को पूछना चाहता आपके यह साथी ये आपकी इंडे एलाइंस के साथी किसके ही सारे पर काम कर रहे हैं ये कैसा गड़बंदन है जो भारत को शक्तिहीन करना चाहता है आज फिर किसके दबाव में आपका ये गड़बंदन हमारे परमाणू ताकत को समाप्त करना चाहता है एक तरम मोदी भारत को शक्ति शाली राष्ट बनाने में जुटा आए वहीं इंडी गड़ बंदन वाले भारत को कमजोर देश बनाने का एलान कर रहे है माता तनोट राय की धर्ती के लोग क्या इसे स्विकार करेंगे कमजोर देश आपको मनझूर है शक्ति हीन देश आपको मनझूर है क्या ऐसा सोचने वालों को सजा देंगे इस चुनाव में सजा देंगे कमल पर बोट दबा करके उनको सजा देंगे और इसलिए पूरे देश के लोगों को इंडी गड़मंदन से सतरक नहने की जरुवत है साथियों जिस बारत मा के लिए हम अपने जीवन की परवा नहीं करते ये कॉंग्रेट पार्टी उसे सिर्फ एक जमीन का टुकड़ा मानती है और इसलिए कॉंग्रेट के राष्टी अद्यक्ष राजस्थान की वीर भूमे में आकर कहते है कि मोदी ने कश्मीर से 370 हटाया तो राजस्थान से उसका क्या लेना देना क्या वास्ता यहां आकर के बोलके गए हैं यह राजस्थान की राष्ट भक्ती पर ऐसा सवाल करने की हिम्मत करते हैं जिस राजस्थान के वीरों ने सीमा पर कश्मीर के लिए सीने पर गोलिया खाई उससे पुछते हो कि कश्मीर से क्या वास्ता इस बाड़ मेर के सपूत भी खारा मुन्ड ने करगिल युद्ध में अपना बलिदान दे दिया था और कॉंगरिस कहती है कि कश्मीर का राजस्थान से क्या वास्ता जिस राजस्थान में कश्मीर में जन्ज में बाबोसा रामदेव जी की गरगर पूजा होती हो उससे पुछते हो कि कश्मीर से क्या रिस्ता जब कश्मीरी हिंदुओं को उनके घर से ख़देडा गया था तब कितने ही परिवारों को राजस्थान ने बसाया था गले लगाया था और ये पुछते हैं कि राजस्थान का कश्मीर से क्या वास्ता अरे उनको पता नहीं होगा करगील के लोग इरान गए थे और इरान में कोविड की भेंकर महामारी में फस गए थे उनको वापस लाना था कोविड के साथ लाना था बड़ा संकड का काम था उनको हिंदुस्तान ला करके कहां रखे देश को जान करके गर्व होगा ये मेरे राजस्तान की वीर भूवी है जेसल मेर में इरान से लाए गए कोविड के वो सारे लोग जो करगील के रहने वाले थे वहाँ वो माइनस टेंपरेचर में रहते हैं यहाँ 35-40 डिगरी टेंपरेचर में महिना बर रहे जब स्थीक होए तब राजस्तान लिए उनको घर वापिस बेजाता ये है मेरा राजस्तान कॉंग्रेस भारत को भाषा प्रांथ जात पांत में तोड़ना चाहती है इसलिए आपको इस दुनाओं में कॉंग्रेस को फिर एक बार सबक सिखाना है साथियों कॉंग्रेस हर उस काम का विरोध करती है जो देश हित में होता है कॉंग्रेस हर उस ताकत के साथ खड़ी हो जाती है जो देश बिरोधी होती है आप देखिए हम लोग देश में राजस्तान में शक्ती की उपासना करते हैं माता की उपासना करते हैं लेकिन कॉंग्रेस के सहजादे कहते हैं कि वो हिंदू धर्म की शक्ती का बिनास कर देंगे अरे मेरी माता और बहनों की ताकत तुम नहीं जानते हो किसी मर्द को आगे नहीं पढ़नाने पड़ेगा इस शक्ति को नश्ट करने वालों को ये मेरी माता बहने ही निपट लेगी देश में राम मंदिर निर्मान का पुनित पावन काम होता है कॉंग्रेज उसका भी बहिश्कार करती है और कॉंग्रेज करती क्या है कॉंग्रेज राम नौमी की सोबा यात्रा पर राजस्तान में पत्थर बाजी करने वाले दंगाईयों को समरक्षन देती है देश पे गुस पेट ही आते हैं तो कॉंग्रेस उनका स्वागत करती हैं लेकिन बारत विभाजन का विरोध करने वाले हमारे दलीत और सिख भाई बेहनों को नागरिकता देने वाले CAA का ये विरोध करते हैं मैं आप से पूछता हूँ क्या कॉंग्रेस एक भी सीट राजस्तान से जीतने की हकदार है क्या हकदार है क्या एक भी सीट पत्री चाहिए क्या उनकी इस बार तो उनकी सीटों की जमानत जाने चाहिए भाई यो जाएगे साफ कर दीजे उनको ये सुद्रें के नहीं साथ्यों 26 एप्रिल को राजस्तान और देश के भविश के लिए एक बहुत बड़ा दीन है और मैं रिफाइंड इक उजड़न के लिए जब आऊंगा तब आपको मैं याद कराऊंगा कि इसका महत्व क्या है भारतिये जनता पार्टी ने बाड़बेर से कमल की जिम्मेदारी भाई कैलाज चौदरी जी को दी है इसलिए आपको मोदी की गारंटी पर बरोसा करते हुए कमल पर बटन दबाने के लिए प्रार्थना करने आया हूँ आपके आसिरवार लेने आया हूँ मेरी माताए बेहनों के आसिरवार मेरे नवजवानों के आसिरवार मेरे बुजुर्गों के आसिरवार धानी धानी मेरे किसान भाई बेहनों के आसिरवार यही मेरी उर्जा है यही मेरी ताकात है चाहें जितनी गर्मी हो 26 अप्रिल को सुबे सुबे ही कमल का फूल खिलना चाहिए खिलेगा और इसलिए मेरा अनुर्वत है पहले मतदान फिर जलपान पहले मतदान फिर पहले मतदान फिर अच्छा मेरा एक और काम करोगे जरा हाथ उपर करके बताईए करोगे सब के सब करोगे माता है बेहने भी करेगी देखिए पहले तो मैं राजस्तान में बहुत गुमा हूँ सब दूर जाता था संगठन का काम करता था इन सब के साथ लेकिन अब आपने इतना काम दिया है कि मैं सब जगा पे जा नहीं सकता हूँ तो मेरा एक काम करोगे गर गर जाकर बताईएगा कि अपने मोदी बाड मेर आये थे और मोदी ने आपको प्रणाम कहा है मेरा प्रणाम पहुँचा दोगे हर परिवार में मेरा प्रणाम पहुचा होगे हर माता बहन को मेरा प्रणाम पहुचा होगे हर बुजुर को मेरा प्रणाम पहुचा होगे जब इन सब को मेरा प्रणाम पहुचेगा न तो मन से मुझे आशिरवाद देंगे और वू आशिरवात मुझे ऐसी ताकत देगा कि भिक्सित भारत का सपना पुरा करने के लिए मैं अपनी पूरी उर्जा रगा दो मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद माता की भारत माता की भारत माता की राम राम साथ शक्ति और भक्तिरी परिचायत चैत्रिय नवरात्रा रे चोथे दिन माता स्कुन्बसकुसमांडा रे स्वरूपने मारो कोटी कोटी प्रणाम बाढ़ाई और जैसाइने रे वासियों ने मारी गणे मांजू राम राम मैं सबसे पहले तो बेन ममता जी को बदाई देता हूँ इतना शांदार संचालन कर रही आप मैं बहुत अभिनंदन करता हूँ आपका आज नवरात्री के पावन अवसर पर मुझे सिद्धों और शुरिविरों की धर्ती एक बार फिर आप सब के दर्शन करने का सवभाग्य मिला है ये वो धर्ती है जिसके वीरों की कहानिया आज भी सीमा पार खौफ पड़ा करती है जिस रेगिस्तान की गर्मी में अच्छे अच्छों की हिम्मत दम तोड़ देती है वहाँ आपके हौसले के सामने गर्मी भी कुछ नहीं कर पाती है ये जन सहलाब ये जन समर्शन बताता है बाड़ मेर की जनता बीजेपी को भरपूर आजिरवाद देने का संकल्प ले चुकी है इस चुनाव में आपका एक एक वोट दिख्षिद भारत की नीव मजबूत करेगा ये चुनाव बलका नहीं देश का चुनाव है इसलिए आज पुरा देश कह रहा है चार जुन चार सो पार चार जुन चार जुन और मालानी की यही पुकार फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार भाई और भेनों बाड मेर हमारी पार्टी के बरिष्ट स्वर्गिये जस्वन सीजी का क्षेत्र है यहां के लोगों ने हमेशा मुझे बोला है मोदी जी आप देश के दुश्मनों को सबग सिखाओ बाड मेर जिताने की जिम्मेदारी हमारी आप इस बार भी पहले से ज़्यादा मोटों से बीजेपी को जिताएंगे यह मेरा पक्का विस्वास है साथियों कॉंग्रेस पार्टी ने पाँच छे दसक से ज़्यादा देश पर हुकुमत की लेकिन देश की कोई एक बड़ी समस ऐसी नहीं जिसका संपुना समाधान कॉंग्रेस ने दिया हो राजस्थान के लोगों से बहतर इस बात को कौन जानेगा जिस राजस्थान के लोगों ने देश को अपने लहू से सीचा उस राजस्थान को कॉंग्रेस पार्टी ने पानी के लिए प्यासा रखा मेरी माताएं बेहने तप्ती गर्मी बेहन रेतिले धोनों पर सीर पर घड़े रखकर कोस कोस चल कर पानी लेने जाती थी हमारी बेहने यहां कहती थी गी ढुले तो मारो कुछ न जासी पानी ढुले मारो सब कुछ जासी याने पानी गी से भी जादा मुल्यवान था लेकिन सत्तर साल तक किसी ने इन माताओ बेहनों की नहीं सुनी जब आपने आपके बेटे मोदी को सेवा करने का मोका दिया मैंने जल जीवन मिशन शुरू करके इस त्रासदी को खत्म करने का बिड़ा उठाया जल जीवन मिशन से हमने राजस्तान के पच्चास लाख गरों तक पानी पहुचाया है लेकिन जितने दिन राजस्तान में कॉंग्रेस सरकार रही उसने जल जीवन मिशन में भी जम कर ब्रश्टाचार किया कॉंग्रेस ने राजस्तान तक पानी लाने के लिए E.R.C.P. परियोजना भी पूरी नहीं होने जी वहीं अमारे बजनलाव सरमाजी की सरकार ने सो दिन के भीतर ही E.R.C.P. परियोजना को पास करवाया है हर्याना से पानी का समझोता भी हो गया है और हम लोग तो चाहे राजस्तान हो या चाहे गुजरात हो हम लोग तो लाखा बंजहरा को अपना आदर्श मानने वाले लोग है हमारा संकल्प है कि हम राजस्तान के हर गर तक पानी पहुचाए साथियों कॉंग्रेस की सोच ही विकास विरोधी है ये लोग देश के सीमावरती गावों को देश के आखरी गाव कहते हैं ये लोग सीमावरती जीलों को वहाँ गावों को जान बुझकर विकास से वंचित रखते थे और आप हैरान हो जाएंगे क्यों रखते थे क्या तरक देते थे अफिशली बताते थे वो कहते थे कि सीमा के पास विकास होगा तो दुश्मन देश के भीतर आकर कब्जा करने की संभावना बढ़ जाएगी ये शर्म की बात है कि नहीं भाई क्या हम इतने भुझदिल है कि हम बढ़िया राते बनाए तो दुश्मन उच्पर चड़ जाएगा क्या बात करते हो शर्म आनी चाहिए आपको आप मुझे बताईए कि इस दुश्मन के कलेजे में इतनी हिम्मत है कि वो बाण मेरी की सीमा में गुझकर कब्जा करने की सोचे हाई हिम्मत की सीमा भावियो बैनों हम सीमा वरती इलाकों को सीमा वरती गावों को आखरी गाव नहीं देश का प्रथम गाव मानते हैं हमारे लिए देश की सीमा यहां पूरू नहीं होती है हमारे यहां यहां से देश शुरू होता है आज अगर देश में चार करोड गरीबों को पी एम आवास मिले हैं तो मेरे बाड़मेर को भी पोने दो लाक गरीबों को पक्के आवास का लाव मिला है भाजपा सरकार देश की आखरी सिमा तक सडकें और हाइवेज बना रही है हमने बाड़मेर में मेडिकल कॉलेज भी खोला है आज सीमा वरती बाड़मेर में बहत्तर हजार करोड रुपिय लागत की रिफाइनरी शुरू होने जा रही है और मेरे बाड़मेर के भाई बेन सुनिये अगर यहां कॉंग्रेस की सरकार न होती और जिस देन रिफाइनरी के उद्गाटन के लिए आऊंगा उद्दिन इस चुनाव विजय के लिए दन्यवाद भी करने आऊंगा आने वाले समय में इस इलाके में रोजगार के आऊसर पैदा होंगे युवाओं के लिए नए रास्ते बनेंगे मेरे बाड़मेर के भाई बेन जो पुराने लोग है वो जब मेरी ये बात सुनते हैं तो उनको लगेगा यह संबव है यह होगा क्या स्वाबाविक है कि ऐसी मुसीबतों में उन्होंने जिन्गी गुजारी है यहां से पलायन होना बहुत स्वाबाविक था माबाप भी बच्चों को कहते थे भाई कहीं और चले जाओ यहां रहके क्या करोगे वो दिन थे हैं ऐसा ही हाल कच्च का था मैं गुजरात का अनुभव बताता हूँ आपको कच्च का भी हाल ऐसा ही था लेकिन 2001 के भुकम के बाद गुजरात के लोगों ने मुझे सेवा का मोका दिया आज पूरे हिंदुस्तान का सबसे तेज विकास करने वाले जो जिल्ले हैं उसमें आज कच्च जिल्ला पहुँच गया है मुंबई में जमीन की जो कीमत होती है वो कच्च की जमीन की कीमत हो गई है अगर कच्च बदल सकता है तो बाड़बेर बदल सकता है या ने बदल सकता है बदल सकता है या ने बदल सकता है मैं ये करके आया हूँ और इसलिए मैं गारंटी देता हूँ ये भी मैं करके रहूँगा यहां के एरपोर्ट में भी पिछली सरकार ने जम कर रोडे अठकाए थे अगर कॉंग्रेस ने बे बजब ब्रेक न लगाया होता तो यहां का एरपोर्ट दो साल पहले ही चालू हो जाता साथियों कॉंग्रेस ने जिन लोगों को दसकों तक नहीं पूछा मोदी उनको पूजता है हमारे आदिवासी समाज के बच्चे आगे बड़े इसके लिए हम एक लब्य मोडल आवासी स्कूल खोल रहे हैं आदिवासी समाज को सिकल सेल एनीमिया से मुक्ति दिलाने के लिए हम अभियान चला रहे हैं भाजपा ने आदिवासी समाज को सम्मान दिलाने के लिए देश को पहली महिला आदिवासी राजपती दिये हैं हमारे गाउ धानियों के महिलाएं मेगवाल समाज, लंगा, मंगनियार समाजने के लोग फीजियों से हस्तकला का काम करते आए हैं भाजपा ने पहली बार उने आगे बढ़ाने के लिए पी-एम विश्व कर्मा योजना श्रुदो की है अपनी महनत से रेत में भी फसल उगाने वाले यहां के किसानों को भी कभी किसी ने नहीं सराहा आज हम किसानों के सीधे उनके खातों में पी-एम किसान सम्मान नी भी बेज रहे हैं किसानों की आए बड़े इसके लिए हम मोटे अनाजों को स्री अन्न को पूरी दुनिया में प्रमोट कर रहे हैं यह हमारा बाजरा कोई पूछता नहीं था सिर्व हम गाउं के लोग खाते थे आपको जान करके खुजी होगी अभी में जब अमेरिका गया तो अमेरिका ने राश्पती ने अपने भोगर में बाइट आउस में बड़ा बोज रखा था लेकिन मजा देखिए उस बोज में जितनी चीज़े खाने के लिए बनाई थी वो हमारे मोटे अनाज में थे बनाई थी हमारे बाजरे हमारा जवार उस में थे बनाई थी दुनिया में जो मेरा छोटा किसान पानी के अभाव में खेती करता है मोटा अनाज पादा करता है मैंने दुनिया को समझाया है यह मामूली अनाज नहीं है यह सुपर फूर है सुपर फूर आपकी सहथ के लिए उत्तम फूर है और मैं दुनिया में आपके किसानों के ज्वारा बनाई ये बाजरा ज्वार दुनिया में बेच रहा हूँ दोस्तो मुंका समर्शन मुले भी आज जितना है उतना कभी नहीं था मोधी आपके सुख़ुख में आपके साथ है क्योंकि आपके सपने आपके सपने ही मेरे संकल्प है साथ क्यों SC, ST, OBC भाई और मेनों के साथ दसकों तक भेजबाव करने वाली कॉंग्रेस आज कल एक पुरानी रेकॉर्ड बजा रही है जब भी चुनाव आता है समिधान के नाम पर जूठ बोलना ये इंडिय अलाइट के सब साथियों की फैशन बन गई है वो कॉंग्रेस जिसने बाबा साथ के जीते जी उन्हें चुनाव हरवाया जिसने बाबा साथ को भारस रत्न नहीं मिलने दिया जो वो कॉंग्रेस जिसने देश में आपात कान लगा कर सम्विधान को खत्ब करने की कोशिश की आज वो मोदी को गाली देने के लिए सम्विधान के नाम पर जोट की आड ले रही है ये मोदी है जिसने देश में पहली बार सम्विधान दिवस मनाना शुरू किया ये कॉंग्रेस वालों ने सम्विधान दिवस मनाने का विरोग किया था पारलोमन में फासन है उनका या बाबा साब का ये अपमान है कि नहीं है सम्विधान का अपमान है कि नहीं है इतना ही नहीं ये मोदी है जिसने बाबा साब से जुड़े पंचतिर्थों का विकास किया इसलिए बाबा साब और सम्विधान का अपमान करने वाले कॉंग्रेस और इंडिय अलाइंस के जूठों से उनकी गबाजी से साफ़धान रहने की जरुवत है और कॉंग्रेस वाले सुनने ये 460 बात देश की जनता ने इसलिए की है कि आपने 10 साल पारलामेंट में मुझे अच्छे काम करने के लिए रोकने की लगातार कोशिश की है और इसलिए देश आपको कॉंग्रेस को सजा देना चाहता है और साफ कर देने का मण मणा लिया है और जहां तक सम्विदान का सवाव है आप मान के चलिए और मोदी के सब्दे लिख के रखिए बाबा साब आम बेर कर खूद आ जाए तो भी सम्विदान खतम नहीं कर सकते है यह बाराज सम्विदान सरकार के लिए गीता है, रामायन है, मा भारत है बाइबल है, कुरान है यह सब कोट हमारी लिए हमारा सम्विदान है साथियों भारत के खिलाब यह इंडी अलाइंस वाले कितनी नफरत से भरे हुए है यह इनके मैनिफेस्टों में भी नजर आता है कॉंग्रेस के मैनिफेस्टों में तो बटवारे की गुनगार मुस्लिम लिख की च्छाप नजर आती है अब इंडी अलाइंस में सामिल एक और दल ने देश के खिलाब बहुत खतरनाक एलान किया है उन्होंने अपने मैनिफेस्टों में लिखा है जिस पोखरण की धरती ने भारत को परमानू सक्ति से संपन्ड किया अब इंडी अलाइंस का कहना है कि हम भारत के परमानू हत्यार नस्ट कर देंगे दरिया में डुबो देंगे भारत जैसा देश जिसके दोनों तरफ पडोसियों के पास परमानू हत्यार हो क्या उस देश में परमानू हत्यार समाप्त करना इसकी सोच कि समाप्त करना चाहता है इंडी अलाइंस क्या परमानू हत्यार समाप्त होने चाहिए मुझे सब का जवाब चाहिए क्या परमानू हत्यार समाप्त होने चाहिए क्या परमानू हत्यार समाप्त होने चाहिए मैं जड़ा कॉंग्रेस को पूछना चाहता आपके ये साथी ये आपके इंडे एलाइंस के साथी किसके ही सारे पर काम कर रहे हैं ये कैसा गड़बंदर है जो भारत को शक्तिहीन करना चाहता है आज फिर किसके दबाव में आपका ये गड़बंदर हमारे परमाणू ताकत को समाप्त करना चाहता है एक तरम मोदी भारत को शक्तिशाली राष्ट बनाने में जुटा है वहीं इंडी गड़बंदर वाले भारत को कमजोर देश बनाने का एलान कर रहे है माता तनोट राय की धर्ती के लोग क्या इसे स्विकार करेंगे कमजोर देश आपको मंजूर है शक्तिहीन देश आपको मंजूर है क्या ऐसा सोचने वालों को सजा देंगे इस चुनाव में सजा देंगे कमल पर बोड दबा करके उनको सजा देंगे और इसलिए पूरे देश के लोगों को इंडी गडबंदन से सतर्क रहने की जरुवत है साथियो जिस बारत मा के लिए हम अपने जीवन की परवा नहीं करते ये कॉंग्रेस पार्टी उसे सिर्फ एक जमीन का टुकड़ा मानती है और इसलिए कॉंग्रेस के राष्टी अध्यक्ष राजस्थान की वीर भूमे में आकर कहते है कि मोदी ने कश्मीर से 370 हटाया तो राजस्थान से उसका क्या लेना देना क्या वास्ता यहां आकर के बोलके गए है ये राजस्थान की राष्ट भक्ती पर ऐसा सवाल करने की हिम्मत करते है जिस राजस्तान के वीरों ने सीमा पर कश्वीर के लिए सीने पर गोलियां खाई उससे पुछते हो कि कश्वीर से क्या वास्ता इस मार्डमेर के सपूत भी खारा मुन्ड ने करगिल युद में अपना बलिदान दे दिया था और कॉंगरिस कहती है कि कश्वीर का राजस्तान से क्या वास्ता जिस राजस्तान में कश्वीर में जन्में बाबोसा राम देव जी की गरगर पूजा होती हो उससे पुछते हो कि कश्वीर से क्या रिस्ता जब कश्बीरी हिंदुओं को उनके घर से ख़देडा गया था तब कितने ही परिवारों को राजस्थान ने बसाया था गले लगाया था और ये पूस्ते हैं कि राजस्थान का कश्बीर से क्या वास्ता अरे उनको पता नहीं होगा करगील के लोग इरान गए थे और इरान में कोविड की भेंकर महामारी में फस गए थे उनको वापस लाना था कोविड के साथ लाना था बड़ा संकड का काम था उनको हिंदुस्तान ला करके कहां रखे देश को जान करके घर्व होगा ये मेरे राजस्तान की वीर भूवी है जेसल मेर में इरान से लाए गए कोविड के वो सारे लोग जो करगील के रहने वाले थे वहाँ वो माइनस टेंपरेटर में रहते हैं यहां 35-40 डिगरी टेंपरेटर में महिना बर रहे जब स्थीक होए तब राजस्तान लिए उनको घर वापिस बेजाता ये है मेरा राजस्तान कॉंग्रेस भारत को भाषा प्रांथ जात पांथ में तोड़ना चाहती है इसलिए आपको इस दुनाओं में कॉंग्रेस को फिर एक बार सबक सिखाना है साथियों कॉंग्रेस हर उस काम का विरोध करती है जो देश हीत में होता है कॉंग्रेस हर उस ताकत के साथ खड़ी हो जाती है जो देश बिरोधी होती है आप देखिए हम लोग देश में राजस्तान में शक्ति की उपासना करते हैं माता की उपासना करते हैं लेकिन कॉंग्रेस के सहजादे कहते हैं कि वो हिंदू धर्म की शक्ति का बिनास कर देंगे अरे मेरी माता और बहनों की ताकत तुम नहीं जानते हो किसी मर्द को आगे नहीं प्रणाने पड़ेगा इस शक्ति को नश्ट करने वालों को ये मेरी माता बहने ही निपट लेगी देश में राम मंदिर निर्मान का पुनित पावन काम होता है कांग्रेद उसका भी बहिस्कार करती है और कांग्रेद करती क्या है कांग्रेद राम नौमी की सोबा यात्रा पर राजस्तान में पत्सर बाजी करने वाले दंगाईयों को समरक्षन देती है देश पे गुस्पेट ही आते हैं तो कॉंग्रेस उनका स्वागत करती है लेकिन बारत विभाजन का विरोध करने वाले हमारे दलीप और सिख भाई बहनों को नागरिकता देने वाले C.A.A. का ये विरोध करते हैं मैं आप से पूछता हूँ क्या कॉंग्रेस एक भी सीट राजस्तान से जीतने की हकदार है क्या हकदार है क्या एक भी सीट पतनी चाहिए क्या उनकी इस बार तो उनकी सीटों की जमानत जानी चाहिए भाई यो जाएगे साब कर दिजे उनको ये सुदरेंगे नहीं साथ्यों 26 अप्रिल को राजस्तान और देश के भविश के लिए एक बहुत बड़ा दीन है और मैं रिफाइंडी कुछ गार्डन के लिए जब आऊंगा तब आपको मैं याद कराऊंगा कि इसका महत्व क्या है भारतिये जनता पार्टी ने बाड़बेर से कमल की जिम्मेदारी भाई कैलाज चौदरी जी को दी है इसलिए आपको मोदी की गारंटी पर बरोसा करते हुए कमल पर बटन दबाने के लिए प्रार्थना करने आया हूँ आपके आशिरवार लेने आया हूँ मेरी माताएं बेहनों के आशिरवार मेरे नवजवानों के आशिरवार मेरे बुजुर्गों के आशिरवार धानी धानी मेरे किसान भाई बेहनों के आशिरवार यही मेरी उर्जा है यही मेरी ताकात है चाहें जितनी गर्मी हो 26 अप्रिल को सुबे सुबे ही कमल का फूल खिलना चाहिए खिलेगा और इसलिए मेरा अनुरुद है पहले मतदान फीर जलपान पहले मतदान फीर पहले मतदान फीर अच्छा मेरा एक और काम करोगे जड़ा हाथ उपर करके बताईए करोगे सब के सब करोगे माता है बेने भी करेगी देखिए पहले तो मैं राजस्तान में बहुत गुमा हूँ सब दूर जाता था संगठन का काम करता था इन सब के साथ कंदे से कंदा मिला करके काम किया है लेकिन अब आपने इतना काम दिया है कि मैं सब जगा पे जा नहीं सकता हूँ तो मेरा एक काम करोगे गर गर जा कर बताईएगा कि अपने मोदी बाड मेर आये थे और मोदी ने आपको प्रणाम कहा है मेरा प्रणाम पहुचा दोगे हर परिवार में मेरा प्रणाम पहुचा होगे हर माता बहन को मेरा प्रणाम पहुचाओगे हर बुजुर को मेरा प्रणाम पहुचाओगे जब इन सब को मेरा प्रणाम पहुचेगा न तो मन से मुझे आशिरवाद देंगे और वो आशिरवाद मुझे ऐसी ताकत देगा ऐसी ताकत देगा कि विक्सित भारत का सपना पुरा करने के लिए मैं अपनी पूरी उर्जा रगा दो मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद माता की भारत माता की भारत माता की राम राम साथ शक्ति और भक्तिरी परिचायत चैत्रिय नवरात्रा रे चोथे दिन माता सकुन्बसकुसमांडा रे स्वरूपने मारो कोटी कोटी प्रणाम बाढ़ाने और जैसाइने रे वाचियोंने मारी गणे मांसू राम राम मैं सबसे पहले तो बेन ममता जी को बढ़ाई देता हूँ इतना शांदार संचालन कर रही आप मैं बहुत अभिनंदन करता हूँ आपका आज नवरात्री के पावन अवसर पर मुझे सिद्धों और शुरिविरों की धर्ती एक बार फिर आप सब के दर्सन करने का सवभाग्य मिला है ये वो धर्ती है जिसके वीरों की कहानिया आज भी सीमा पार खौफ परदा करती है जिस रेगिस्तान की गर्मी में अच्छे अच्छों की हिम्मत दम तोड़ देती है वहाँ आपके होसले के सामने गर्मी भी कुछ नहीं कर पाती है ये जन सहिलाब ये जन समर्थन बताता है बाड़ मेर की जनता बीजेपी को भरपूर आजिरवाद देने का संकल्प ले चुकी है इस चुनाव में आपका एक एक वोट दिख्षिद भारत की नीव मजबूत करेगा ये चुनाव बलका नहीं देश का चुनाव है इसलिए आज पुरा देश कहरा है चार जुन चार जुन चार सो पार चार जुन चार जुन और मालानी की यही पुकार फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार भाई और भेनो बाड मेर हमारी पार्टी के वरिष्ट स्वर्गिये जस्वन सीजी का खेत्र है यहां के लोगों ने हमेशा मुझे बोला है मोदी जी आप देश के दुश्मनों को सबग सिखाओ बाड मेर जिताने की जिम्मेदारी हमारी आप इस बार भी पहले से ज़्यादा मोटों से बीजेपी को जिताएंगे यह मेरा पक्का विस्वास है साथियों कॉंग्रेस पार्टी ने पाँच छे दसक से ज़्यादा देश पर हुकुमत की लेकिन देश की कोई एक बड़ी समसे ऐसी नहीं जिसका संपुर्ण समाधां कॉंग्रेस ने दिया हो राजस्तान के लोगों से बहतर इस बात को कौन जानेगा जिस राजस्तान के लोगों ने देश को अपने लहू से सीचा उस राजस्तान को कॉंग्रेस पार्टी ने पानी के लिए प्यासा रखा मेरी माताएं बहने तप्ती गर्मी बें रेतिले धोनों पर सीर पर घड़े रखकर कोस कोस चलकर पानी लेने जाती थी हमारी बेंने यहां कहती थी गी ढुले तो मारो कुछ न जासी पानी ढुले मारो सब कुछ जासी याने पानी गी से भी जादा मुल्यवान था लेकिन सत्तर साल तक किसी ने इन माताओं बहनों की नहीं सुनी जब आपने आपके बेटे मोदी को सेवा करने का मोका दिया मैंने जल जीवन मिशन शुरू करके इस त्रासदी को खत्म करने का बिड़ा उठाया जल जीवन मिशन से हमने राजस्तान के पच्चास लाख गरों तक पानी पहुँचाया है लेकिन जितने दिन राजस्तान में कॉंग्रेस सरकार रही उसने जल जीवन मिशन में भी जम कर ब्रश्टाचार किया कॉंग्रेस ने राजस्तान तक पानी लाने के लिए E.R.C.P. परियोजरा भी पूरी नहीं होने जी वहीं हमारे बजनलाव सर्माजी की सरकार ने सो दिन के बीतर ही E.R.C.P. परियोजना को पास करवाया है हरियाना से पानी का समझोता भी हो गया है और हम लोग तो चाहे राजस्तान हो या चाहे गुजरात हो हम लोग तो लाखा बंजहरा को अपना आदर्श मानने वाले लोग है हमारा संकल्प है कि हम राजस्तान के हर दक गर तक पानी पहुचाए साथियों कॉंग्रेस की सोच ही विकास विरोधी है ये लोग देश के सीमावर्ती गावों को देश के आखरी गाव कहते हैं ये लोग सीमावर्ती जीलों को वहाँ गावों को जान बुचकर विकास से वंचित रखते थे और आप हैरान हो जाएंगे क्यों रखते थे क्या तरक देते थे अफिशली बताते थे वो कहते थे कि सीमा के पास विकास होगा तो दुश्मन देश के बीतर आकर कबजा करने की संभावना बढ़ जाएगी ये शर्म की बात है कि नहीं भाई क्या हम इतने भुच्दिल हैं कि हम बढ़िया राते बनाए तो दुश्मन उत्पर चड़ जाएगा क्या बात करते हो शर्म आनी चाहिए आपको आप मुझे बताईए कि इस दुश्मन के कलेजे में इतनी हम्मत है कि वो बाण मेरी की सीमा में गुच कर कबजा करने की सोचे है हम्मत की सीमा भाईयो बेनो हम सीमा वर्ती इलाकों को सीमा वर्ती गावों को आखरी गाव नहीं देश का प्रथम गाव मानते है हमारे लिए देश की सीमा यहाँ पूरू नहीं होती है हमारे यहाँ यहाँ से देश शुरू होता है आज अगर देश में चार करोड गरीबों को पी-एम आवास मिले हैं तो मेरे बाड़मेर को भी पौने दो लाख गरीबों को पक्के आवास का लाभ मिला है भाजपा सरकार देश की आखरी सिमा तक सडकें और हाइवेज बना रही है हमने बाड़मेर में मेडिकल कॉलेज भी खोला है आज सीमा वर्ती बाड़मेर में बहत्तर हजार करोड रुपिय लागत की रिफाइनरी शुरू होने जा रही है और मेरे बाड़मेर के भाई में सुनिये अगर यहां कॉंग्रेस की सरकार न होती तो मेरे दूसरे टम में ही मैं आकर उद्गाटन कर जाता लेकिन कॉंग्रेस ने ऐसे ऐसे रुकावटे डाली लेकिन मैं आपको गारंटी देता हूँ मेरे तीसरे टम में मैं रिफाइनरी का उद्गाटन करने जुरूर आऊंगा और दिस दिन रिफाइनरी के उद्गाटन के लिए आऊंगा उद्दिन इस चुनाव विज़ाई के लिए दन्यवाद भी करने आऊंगा आने वाले समय में इस इलाके में रोजगार के आऊसर पैदा हूंगे युवाओं के लिए नए रास्ते बनेंगे मेरे बाड़मेर के भाई बहन जो पुराने लोग है वो जब मेरी ये बात सुनते हैं तो उनको लगेगा या ये संभव है ये होगा क्या स्वाबा भी कहा कि ऐसी मुसीबतों में उन्होंने जिन्गी गुजारी है यहां से पलायन होना बहुत स्वाबा भी था माबाप भी बच्चों को कहते थे भाई कहीं और चले जाओ यहां रहके क्या करोगे वो दिन थे हैं ऐसा ही हाल कच्च का था मैं गुजरात का अनुभव बताता हूं आपको कच्च का भी हाल ऐसा ही था लेकिन 2001 के भुकम के बाद गुजरात के लोगों ने मुझे सेवा का मोका दिया आज पूरे हिंदुस्तान का सबसे तेज विकास करने वाले जो जिल्ले हैं उसमें आज कच्च जिल्ला पहुँच गया है मुंबई में जमीन की जो कीमत होती है वो कच्च की जमीन की कीमत हो गई है अगर कच्च बदल सकता है तो बाडबर बदल सकता है और ने बदल सकता है मैं ये करके आया हूँ अब इसने मैं गारन्टी देता हूँ ये भी मैं करके रहूंगा यहां के एरपोर्ट में भी पिछली सरकार ने जमकर रोडे अटकाए थे अगर कॉंग्रेस ने बे बजब ब्रेक न लगाया होता तो यहां का एरपोर्ट दो साल पहले ही चालू हो जाता साथियों कॉंग्रेस ने जिन लोगों को दसकों तक नहीं पूछा मोदी उनको पूजता है हमारे आद्विवासी समाज के बच्चे आगे बड़े इसके लिए हम एक लब्य मोडल आवासी स्कूल खोल रहे हैं आद्विवासी समाज को सिकल सेल एनीमिया से मुक्ति दिलाने के लिए हम अभियान चला रहे हैं भाजपा ने आद्विवासी समाज को सम्मान दिलाने के लिए देश को पहली महिला आद्विवासी रास्पति दिये हैं हमारे गाओ धानियों के महिलाए मेगवाल समाज लंगा मंगनियार समाजने के लोग फीडियों से हस्तकला का काम करते आए हैं भाजपा ने पहली बार उने आगे बढ़ाने के लिए पीएम विश्व कर्मा योजना शुदो की है अपनी महनत से रेत में भी फ़सल उगाने वाले यहां के किसानों को भी कभी किसी ने नहीं सराहा आज हम किसानों के सीधे उनके खातों में पीएम किसान सम्मान निदी बेज रहे हैं किसानों की आए बड़े इसके लिए हम मोटे अनाजों को श्री अन्न को पूरी दुनिया में प्रमोट कर रहे हैं यह हमारा बाजरा कोई पूछता नहीं था सिर्व हम गाउं के लोग खाते थे आपको जान करके खुजी होगी अभी मैं जब अमेरिका गया तो अमेरिका ने राश्पति ने अपने भोगर में बाइट आउस में बड़ा बोज रखा था लेकिन मज़ा देखिए उस भोज में जितनी चीज़े खाने के लिए बनाई थी वो हमारे मोटे अनाज में थे बनाई थी हमारे बाजरे हमारा जवार उस में थे बनाई थी दुनिया में जो मेरा छोटा किसान पानी के अभाव में खेती करता है मोटा अनाज पादा करता है मैंने दुनिया को समझाया है ये मामूल यानाज नहीं है ये सुपर फूर है सुपर फूर आपकी सहथ के लिए उत्तम फूर है और मैं दुनिया में आपके किसानों के ज्वारा बनाई ये बाजराजवार दुनिया में बेच रहा हूँ दोस्तो मुंका समर्शन मुले भी आज इतना है उतना कभी नहीं था मोदी आपके सुख़ुख में आपके साथ है क्योंकि आपके सपने आपके सपने ही मेरे संकल्प है साथियों SC, ST, OBC भाई और बहनों के साथ दसकों तक भेजबाव करने वाली कॉंग्रेस आज कल एक पूरानी रेकॉर्ड बजा रही है जब भी चुनावाता है समिधान के नाम पर जूट बोलना ये इंडिय अलाइट के सब साथियों की फैशन बन गई है वो कॉंग्रेस जिसने बाबा साथ के जीते जी उन्हें चुनाव हरवाया जिसने बाबा साथ को भारस रत्न नहीं मिलने दिया जो वो कॉंग्रेस जिसने देश में आपात कान लगाकर सम्विधान को खत्ब करने की कोशिश की आज वो मोदी को गाली देने के लिए सम्विधान के नाम पर जूटकी आड ले रही है ये मोदी है जिसने देश में पहली बार सम्विधान दिवस मनाना शुरू किया ये कॉंग्रेस वालों ने सम्विधान दिवस मनाने का विरोध किया था पारलोमेंट में फासन है उनका या बाबा साथ का ये अप्मान है कि नहीं है सम्विधान का अपण है कि नहीं है इतना ही नहीं यह मोदी है जिसने बाबा साब से जुड़े पंचतिर्थों का विकास किया इसलिए बाबा साब और सम्विधान का अपमान करने वाले कॉंग्रेस और इंडिय अलाइंस के जुठों से उनकी गबाजी से और कॉंग्रेस वाले सुनने ये 460 बात देश की जनता ने इसलिए की है कि आपने 10 साल पारलामेट में मुझे अच्छे काम करने के लिए रोकने की लगातार कोशिश की है और इसलिए देश आपको कॉंग्रेस को सजादेना चाहता है और साफ कर देने का मन मना लिया है और जहां तक सम्विदान का सवाव है आप मान के चलिए और मोदी के सब्दे लिख के रखिए बाबा साब आम बेर कर खुद आ जाए तो भी सम्विदान खतम नहीं कर सकते हैं यहावारा सम्विदान सरकार के लिए गीता है, रामायन है, मा भारत है बाइबल है, कुरान है यह सब कोट हमारी लिए हमारा सम्विदान है साथियों भारत के खिलाब यह इंडी अलाइंस वाले कितनी नफरत से भरे हुए है यह इनके मैनिपेस्टों में भी नजर आता है कॉंग्रेस के मैनिपेस्टों में तो बटवारे की गुनगार मुस्लिम लिख की च्छाप नजर आती है अब इंडी अलाइंस में सामिल एक और दल ने देश के खिलाब बहुत खतरनाक एलान किया है उन्होंने अपने मैनिपेस्टों में लिखा है जिस पोखरण की धर्ती ने भारत को परमानू सक्ति से संपन्न किया अब इंडी अलाइंस का कहना है कि हम भारत के परमानू हथियार नस्ट कर देंगे दरिया में डुबो देंगे भारत जैसा देश जिसके दोनों तरब परोसियों के पास परमानू हथियार हो क्या उस देश में परमानू हथियार समाप्त करना इसकी सोच यह समाप्त करना चाहता है इंडी अलाइंस क्या परमानू हथियार समाप्त होने चाहिए मुझे सब का जवाब चाहिए क्या परमानू हथियार समाप्त होने चाहिए क्या परमानू हथियार समाप्त होने चाहिए मैं जड़ा कॉंगरेस को पूछना चाहता आपके यह साथी ये आपकी इंडे एलाइंस के साथी किसके हिसारे पर काम कर रहे हैं ये कैसा गड़बंदर है जो भारत को शक्ति हीन करना चाहता है आज खिर किसके दबाव में आपका ये गड़बंदर हमारे परमाणू ताकत को समाप्त करना चाहता है एक तरम मोदी भारत को शक्ति शाली राष्ट बनाने में जुटा आए वहीं इंडी गड़ बंदन वाले भारत को कमजोर देश बनाने का एलान कर रहे है माता तनोट राय की धर्ती के लोग क्या इसे स्विकार करेंगे कमजोर देश आपको मंजूर है शक्ति हीन देश आपको मंजूर है क्या ऐसा आग सोचने वालों को सजा देंगे इस चुनाव में सजा देंगे कमल पर बोट दबा करके उनको सजा देंगे और इसलिए पूरे देश के लोगों को इंडी गड़मंदन से सतर्क नहने की जरुवत है साथियों जिस बारत मा के लिए हम अपने जीवन की परवा नहीं करते ये कॉंग्रेस पार्टी उसे सिर्फ एक जमीन का टुकड़ा मानती है और इसलिए कॉंग्रेस के राष्टी अद्यक्षर राजस्थान की वीर भूमे में आकर कहते है कि मोदी ने कश्मीर से 370 हटाया तो राजस्थान से उसका क्या लेना देना क्या वास्ता यहां करके बोलके गए है ये राजस्थान की राष्ट भक्ती पर ऐसा सवाल करने की हिम्मत करते है जिस राजस्थान के वीरों ने सीमा पर कश्मीर के लिए सीने पर गोलिया खाई उससे पुछते हो कि कश्मीर से क्या वास्ता इस बार्ड मेर के सपूत भी खारा मुन्ड ने करगिल युद्ध में अपना बलिदान दे दिया था और कॉंगरिस कहती है कि कश्बीर का राजस्तान से क्या वास्ता जिस राजस्तान में कश्बीर में जन्में बाबोसा रामदेव जी की गरगर पूजा होती हो उससे पुछते हो कि कश्बीर से क्या रिस्ता जब कश्बीरी हिंदुओं को उनके घर से ख़देडा गया था तब कितने ही परिवारों को राजस्तान ने बसाया था गले लगाया था और ये पूछते हैं कि राजस्तान का कश्बीर से क्या वास्ता अरे उनको पता नहीं होगा करगील के लोग इरान गए थे और इरान में कोविड की भेंकर महामारी में फस गए थे उनको वापस लाना था गील के रहने वाले थे वहाँ वो माइनस टेंपरेटर में रहते हैं यहां पैंटीज चारीज डिगरी टेंपरेटर में महिना बर रहे जब ठीक होए तब राजस्तान ने उनको घर वापिस बेजाता ये हैं मेरा राजस्तान कॉंग्रेट भारत को भाषा प्रांथ जात पांथ में तोड़ना चाहती है इसलिए आपको इस तुनाव में कॉंग्रेट को फिर एक बार सबक सिखाना है साथियों कॉंग्रेट हर उस काम का विरोध करती हैं जो देश हीत में होता है कॉंग्रेट हर उस ताकत के साथ खड़ी हो जाती है जो देश बिरोधी होती है आप देखिए हम लोग देश में राजस्तान में शक्ति की उपासना करते हैं माता की उपासना करते हैं लेकिन कॉंग्रेट के सहजादे कहते हैं कि वो हिंदू धर्म की शक्ती का बिनास कर देंगे अरे मेरी माता और बहनों की ताकत तुम नहीं जानते हो किसी मर्द को आगे नहीं पढ़नाने पड़ेगा इस शक्ती को नश्ठ करने वालों को ये मेरी माता बहने ही निपट लेगी देश में राम मंदिर निर्मान का पुनित पावन काम होता है कॉंग्रेज उसका भी बहिश्कार करती है और कॉंग्रेज करती क्या है कॉंग्रेज राम नौमी की सोबा यात्रा पर राजस्तान में पत्थर बाजी करने वाले दंगाईयों को समरक्षन देती है देश में गुस पेठी आते हैं तो कॉंग्रेज उनका स्वागत करती है लेकिन बारत विबाजन का बिरोध करने वाले हमारे दलीप और सिख भाई बहनों को नागरिक्ता देने वाले सीए एक का ये विरोध करते है मैं आप से पूछता हूँ क्या कॉंग्रेज एक भी सीट राजस्तान से जीतने की हकदार है क्या हकदार है क्या एक भी सीट पत्री चाहिए क्या उनकी इस बार तो उनकी सीटों की जमानत जानी चाहिए भाईयों जाएगे साफ कर दीजे उनको ये सुद्रें के नहीं साथियों 26 अप्रिल को राजस्तान और देश के भविश के लिए एक बहुत बड़ा दीन है और मैं रिफाइंडी कुछ गाडन के लिए जब आऊंगा तब आपको मैं याद कराऊंगा कि इसका महत्व क्या है भारतिय जनता पार्टी ने बाड़बेर से कमल की जिम्मेदारी भाई कैलाज चौदरी जी को दी है इसलिए आपको मोदी की गारंटी पर बरोसा करते हुए कमल पर बटन दबाने के लिए प्रार्थना करने आया हूँ आपके आशिरवार लेने आया हूँ मेरी माताए बेहनों के आशिरवार मेरे नवजवानों के आशिरवार मेरे बुजुर्गों के आशिरवार धानी धानी मेरे किसान भाई बेनों के आधिरवाद यही मेरी उर्जा है यही मेरी ताकात है चाहें जितनी गर्मी हो 26 अप्रिल को सुबे सुबे ही कमल का फूल खिलना चाहिए खिलेगा और इसलिए मेरा अनुरोद है पहले मतदान फीर जलपान पहले मतदान फीर पहले मतदान फीर अच्छा मेरा एक और काम करोगे जड़ा हाथ उपर करके बताईए करोगे सब के सब करोगे माता है बेने भी करेगी देखिए पहले तो मैं राजस्तान में बहुत गुमा हूँ सब दूर जाता था संगर्थन का काम करता था इन सब के साथ कंदे से कंदा मिला करके काम किया है लेकिन अब आपने इतना काम दिया है कि मैं सब जगा पे जा नहीं सकता हूँ तो मेरा एक काम करोगे गर गर जाकर बताईएगा कि अपने मोदी बाड मेर आये थे और मोदी ने आपको प्रणाम कहा है मेरा प्रणाम पहुचा दोगे हर परिवार में मेरा प्रणाम पहुचा होगे हर माता बहन को मेरा प्रणाम पहुचा होगे हर बुजुर को मेरा प्रणाम पहुचा होगे जब इन सब को मेरा प्रणाम पहुचेगा न तो मन से मुझे आशिरवाद देंगे और वो आशिरवाद मुझे ऐसी ताकत देगा कि विक्सित भारत का सपना पुरा करने के लिए मैं अपनी पूरी उर्जा रगा दो मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद माता की भारत माता की राम राम साथ शक्ति और भक्तिरी परिचायत चैत्रिय नवरात्रा रे चोथे दीन माता कुष्मांडारे स्वरूपने मारो कोटी कोटी प्रणाम बाड़ानाई और जैसाइने रे वाचियों ने मारी गणे मांजू राम राम मैं सबसे पहले तो बेन ममता जी को बढ़ाई देता हूँ इतना शांदार संचालन कर रही आप मैं बहुत अभिनंदन करता हूँ आपका आज नवरात्री के पावन अवसर पर मुझे सिद्धों और शुरिविरों की धर्ती एक बार फिर आप सब के दर्सन करने का सवभाग्य मिला है ये वो धर्ती है जिसके वीरों की कहानिया आज भी सीमा पार खौफ परदा करती है जिस रेगिस्तान की गर्मी में अच्छे अच्छों की हिम्मत दम तोड़ देती है वहाँ आपके होसले के सामने गर्मी भी कुछ नहीं कर पाती ये जन सहलाब ये जन समर्थन बताता है बाड़ मेर की जनता बीजेपी को भरपूर आजिरवाद देने का संकल्प ले चुकी है इस तुनाव में आपका एक एक वोट बिख्षिद भारत की निव मजबूत करेगा ये चुनाव बलका नहीं देश का चुनाव है इसलिए आज पुरा देश कहरा है चार जून चार जून चार सो पार और मालानी की यही पुकार फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार भाई और भेनो बाड मेर हमारी पारिटी के वरिष्ट स्वर्गिये जस्वन सीजी का क्षेत्र है यहां के लोगों ने हमेशा मुझे बोला है मोदी जी आप देश के दुश्मनों को सबग सिखाओ बाड मेर जिताने की जिम्मेदारी हमारी आप इस बार भी पहले से ज़्यादा मोटों से बीजेपी को जिताएंगे यह मेरा पक्का विश्वास है साथियों कॉंग्रेस पार्टी ने पांच छे दसक से ज़्यादा देश पर हुकुमत की लेकिन देश की कोई एक बड़ी समस्य ऐसी नहीं जिसका संपुर्ण समाधान कॉंग्रेस ने दिया हो राजस्थान के लोगों से बहतर इस बात को कौन जानेगा जिस राजस्थान के लोगों ने देश को अपने लहू से सीचा उस राजस्थान को कॉंग्रेस पार्टी ने पानी के लिए प्यासा रखा मेरी माताएं बेहने तप्ती गर्मी बेहन रेतिले धोनों पर सीर पर घड़े रखकर कोस कोस चलकर पानी लेने जाती थी हमारी बेहने यहां कहती थी गी ढुले तो मारो कुछ न जासी पानी ढुले मारो सब कुछ जासी याने पानी गी से भी जादा मुल्यवान था लेकिन सत्तर साल तक किसी ने इन माताओ बेहनों की नहीं सुनी जब आपने आपके बेटे मोदी को सेवा करने का मोका दिया मैंने जल जीवन मिशन शुरू करके इस त्रासदी को खत्म करने का बिड़ा उठाया जल जीवन मिशन से हमने राजस्तान के पच्चास लाख गरों तक पानी पहुंचाया है लेकिन जितने दिन राजस्तान में कॉंग्रेस सरकार रही उसने जल जीवन मिशन में भी जम कर ब्रश्टाचार किया कॉंग्रेस ने राजस्तान तक पानी लाने के लिए E.R.C.P. परियोजना भी पूरी नहीं होने जी वहीं हमारे बजनलाव सरमाजी की सरकार ने सो दिन के भीतर ही E.R.C.P. परियोजना को पास करवाया है हर्याना से पानी का समझोता भी हो गया है और हम लोग तो चाहे राजस्तान हो या चाहे गुजरात हो हम लोग तो लाखा बंजहरा को अपना आदर्श मानने वाले लोग है हमारा संकल्प है कि हम राजस्तान के हर गर तक पानी पहुँचाए साथियों कॉंग्रेस की सोच ही विकास विरोधी है ये लोग देश के सिमावर्ती गावों को देश के आखरी गाव कहते हैं ये लोग सिमावर्ती जीलों को वहाँ गावों को जान बुझकर विकास से वंचित रखते थे और आप हैरान हो जाएंगे क्यों रखते थे क्या तरक देते थे अफिशली बताते थे वो कहते थे कि सिमा के पास विकास होगा तो दुश्मन देश के भीतर आकर कब्जा करने की संभावना बढ़ जाएगी ये शर्म की बात है कि नहीं भाई क्या हम इतने भुझदिल है कि हम बढ़िया राते बनाये तो दुश्मन उत्पर चड़ जाएगा क्या बात करते हो शर्मानी चाहिए आपको आप मुझे बताईए कि इस दुश्मन के कलेजे में इतनी हम्मत है कि वो बाण मेर की सीमा में गुझकर कब्जा करने की सोचे हाई हम्मत की सीमा भाई यो बैनो हम सीमा वरती इलाकों को सीमा वरती गावों को आखरी गाव नहीं देश का प्रथम गाव मानते है हमारे लिए देश की सीमा यहां पूरू नहीं होती है हमारे यहां यहां से देश शुरू होता है आज अगर देश में चार करोड गरीबों को पी एम आवास मिले हैं तो मेरे बाड़मेर को भी पोने दो लाक गरीबों को पक्के आवास का लाव मिला है भाजपा सरकार देश की आखरी सिमा तक सडकें और हाइवेज बना रही है हमने बाड़मेर में मेडिकल कॉलेज भी खोला है आज सीमा वरती बाड़मेर में बहत्तर हजार करोड रुपिये लागत की रिफाइनरी शुरू होने जा रही है और मेरे बाड़मेर के भाई बेन सुनिये अगर यहाँ कॉंग्रेस की सरकार न होती तो मेरे दूसरे टम में ही मैं आकर उद्गाटन कर जाता लेकिन कॉंग्रेस ने ऐसे ऐसे रुकावटे डाली लेकिन मैं आपको गारंटी देता हूँ मेरे तीसरे टम में मैं रिफाइनरी का उद्गाटन करने जुरू रहूंगा और जिस देन रिफाइनरी के उद्गाटन के लिए आऊंगा उद्दिन इस चुनाव विज़ाई के लिए दन्यवाद भी करने आऊंगा आने वाले समय में इस इलाके में रोजगार के आऊसर पैदा हूंगे युवाओं के लिए नए रास्ते बनेंगे मेरे बाड़मेर के भाई भेन जो पुराने लोग है वो जब मेरी ये बात सुनते हैं तो उनको लगेगा या ये संभव है ये होगा क्या स्वाबाविक है कि ऐसी मुसीबतों में उन्होंने जिन्गी गुजारी है यहां से पलायन होना बहुत स्वाबाविक था माबाप भी बच्चों को कहते थे भाई कहीं और चले जाओ यहां रहके क्या करोगा वो दिन थे हैं ऐसा ही हाल कच्चका था मैं गुजरात का अनुभाव बताता हूँ आपको कच्चका भी हाल ऐसा ही था लेकिन 2001 के भुकम के बाद गुजरात के लोगों ने मुझे सेवा का मोका दिया आज पूरे हिंदुस्तान का सबसे तेज विकास करने वाले जिल्ले हैं उसमें आज कच्च जिल्ला पहुँच गया है मुंबई में जमीन की जो कीमत होती है वो कच्च की जमीन की कीमत हो गई है अगर कच्च बदल सकता है तो बाड़बेर बदल सकता है या ने बदल सकता है बदल सकता है या ने बदल सकता है मैं ये करके आया हूँ और इसलिए मैं गार्णेटी देता हूँ ये भी मैं करके रहूंगा यहां के एरपोर्ट में भी पिछली सरकार ने जम कर रोडे अठकाए थे अगर कॉंग्रेस ने बे बजब ब्रेक न लगाया होता तो यहां का एरपोर्ट दो साल पहले ही चालू हो जाता साथियों कॉंग्रेस ने जिन लोगों को दसकों तक नहीं पूछा मोदी उनको पूजता है हमारे आदिवासी समाज के बच्चे आगे बड़े इसके लिए हम एक लब्य मोडल आवासी स्कूल खोल रहे हैं आदिवासी समाज को सिकल सेल एनीमिया से मुक्ति दिलाने के लिए हम अभियान चला रहे हैं भाजपा ने आदिवासी समाज को सम्मान दिलाने के लिए देश को पहली महिला आदिवासी राश्पति दिये हैं हमारे गाव धानियों के महिलाए मेगवाल समाज लंगा मंगनियार समाजने के लोग पीडियों से हस्तकला का काम करते आए हैं बाजपा ने पहली बार उने आगे बढ़ाने के लिए पीएम विश्व कर्मा योजना श्रुदो की है अपनी महनत से रेत में भी फसल उगाने वाले यहां के किसानों को भी कभी किसी ने नहीं सराहा आज हम किसानों के सीधे उनके खातों में पीएम किसान सम्मान निदी बेज रहे हैं किसानों की आए बड़े इसके लिए हम मोटे अनाजों को श्री अन्न को पूरी दुनिया में प्रमोट कर रहे हैं यह हमारा बाजरा कोई पूछता नहीं था सिर्व हम गाउं के लोग खाते थे आपको जान करके खुजी होगी अभी मैं जब अमेरिका गया तो अमेरिका ने राश्पति ने अपने भोगर में बाइट आउस में बड़ा बोज रखा था लेकिन मज़ा देखिए उस भोज में जितनी चीज़े खाने के लिए बनाई थी वो हमारे मोटे अनाज में थे बनाई थी हमारे बाजरे हमारा जवार उस में थे बनाई थी दुनिया में जो मेरा छोटा किसान पानी के अभाव में खेती करता है मोटा अनाज पादा करता है मैंने दुनिया को समझाया है ये मामूल यानाज नहीं है ये सुपर फूर है सुपर फूर आपकी सहथ के लिए उत्तम फूर है और मैं दुनिया में आपके किसानों के ज्वारा बनाई ये बाजराजवार दुनिया में बेच रहा हूँ दोस्तो मुंका समर्जन मुले भी आज इतना है उतना कभी नहीं था मोदी आपके सुख़ुख में आपके साथ है क्योंकि आपके सपने आपके सपने ही मेरे संकल्प है साथियों SC, ST, OBC भाई और बहनों के साथ दसकों तक भेजबाव करने वाली कॉंग्रेस आज कल एक पूरानी रेकॉर्ड बजा रही है जब भी चुनावाता है समिधान के नाम पर जूट बोलना ये इंडिय अलाएट के सब साथियों की फैशन बन गई है वो कॉंग्रेस जिसने बाबा साथ के जीते जी उन्हें चुनाव हरवाया जिसने बाबा साथ को भारस रत्न नहीं मिलने दिया जो वो कॉंग्रेस जिसने देश में आपात काल लगाकर सम्विधान को खत्ब करने की कोशिश की आज वो मोदी को गाली देने के लिए सम्विधान के नाम पर जूटकी आड ले रही है ये मोदी है जिसने देश में पहली बार सम्विधान दिवस मनाना शुरू किया ये कॉंग्रेस वालों ने सम्विधान दिवस मनाने का विरोध किया था पारलोमेंट में फासन है उनका या बाबा साथ का ये अप्मान है कि नहीं है संभिधान का अपन है अग नहीं है इतना ही नहीं यह मोधी है जिसने बाबा साब से जुड़े पंचतिर्थों का विकास किया इसलिए बाबा साब और संभिधान का अपमान करने वाले कॉंग्रेस और इंडिय ऐलाइंस के जूठों से उनकी गबाजी से सावजान रहने की जरुवत है और कॉंग्रेस वाले सुनने ये चार सो सीक्ती बात देश की जनता ने इसलिए की है कि आपने दस साल पारलामेंट में मुझे अच्छे काम करने के लिए रोकने की लगातार कोशिश की है और इसलिए देश आपको कॉंग्रेस को सजा देना चाहता है और साफ कर देने का मन मना लिया है और जहां तक सम्विदान का सवाव है आप मान के चलिए और मोदी के सब्दे लिख के रखिए बाबा साब आम बेर कर खुद आ जाए तो भी सम्विदान खतम नहीं कर सकते हैं यह हमारा सम्विदान सरकार के लिए गीता है, रामाण है, माबारत है बाइबल है, कुरान है इस सब कुछ हमारी लिए हमारा सम्विदान है साथियों, भारत के खिलाब यह इंडी अलाइंस वाले कितनी नफरत से भरे हुए है यह इनके मैनिफेस्टों में भी नजर आता है कॉंग्रेस के मैनिफेस्टों में तो बटवारे की गुनगार मुस्लिम लिख की च्छाप नजर आती है अब इंडी अलाइंस में सामिल एक और दल ने देश के खिलाब बहुत खतरनाक एलान किया है उन्होंने अपने मैनिफेस्टों में लिखा है जिस पोखरण की धर्ती ने भारत को परमानू सक्ति से संपन्न किया अब इंडी अलाइंस का कहना है कि हम भारत के परमानू हथियार नश्ट कर देंगे दरिया में डुबो देंगे भारत जैसा देश जिसके दोनों तरब परोसियों के पास परमानू हथियार हो क्या उस देश में परमानू हथियार समाप्त करना इसकी सोच यह समाप्त करना चाहता है इंडी अलाइंस क्या परमानू हथियार समाप्त होने चाहिए मुझे सब का जवाब चाहिए क्या परमानू हथियार समाप्त होने चाहिए क्या परमानू हथियार समाप्त होने चाहिए मैं जड़ा कॉंग्रेश को पूछना चाहता आपके ये साथी ये आपके इंडे एलाइंस के साथी किसके हिसारे पर काम कर रहे हैं ये कैसा गड़बन रहा है जो भारत को शक्तिहीन करना चाहता है आज फिर किसके दबाव में आपका ये गड़बन रहा हमारे परमानू ताकत को समाप्त करना चाहता है एक तरम मोदी भारत को शक्तिशाली राष्ट बनाने में जुटा है वहीं इंडी गड़बन रहा है भारत को कमजोर देश बनाने का एलान कर रहे है माता तनोट राय की धरती के लोग क्या इससे स्विकार करेंगे कमजोर देश आपको मंजूर है शक्तिहीन देश आपको मंजूर है क्या ऐसा सोचने वालों को सजा देंगे इस चुनाव में सजा देंगे कमल पर बोड दबा करके उनको सजा देंगे और इसलिए पूरे देश के लोगों को इंडी गडबंदन से सतर्क नहने की जरुवत है साथियो जिस बारत मा के लिए हम अपने जीवन की परवा नहीं करते ये कॉंग्रेस पार्टी उसे सिर्फ एक जमीन का टुकड़ा मानती है और इसलिए कॉंग्रेस के राष्टी अध्यक्ष राजस्थान की वीर भूमे में आकर कहते है कि मोदी ने कश्मीर से 370 हटाया तो राजस्थान से उसका क्या लेना देना क्या वास्ता यहां आकर के बोलके गए है ये राजस्थान की राष्ट भक्ती पर ऐसा सवाल करने की हिम्मत करते है जिस राजस्तान के वीरों ने सीमा पर कश्मीर के लिए सीने पर गोलियां खाई उस से पुछते हो कि कश्मीर से क्या वास्ता इस माडमेर के सपूत भी खारा मुन्ड ने करगिल युद्ध में अपना बलिदान दे दिया था और कॉंगरिस कहती है कि कश्मीर का राजस्तान से क्या वास्ता जिस राजस्तान में कश्मीर में जन्ज में बाबोसा राम देव जी की गरगर पूजा होती हो उससे पूस्ते हो कि कश्बीर से क्या रिस्ता जब कश्बीरी हिंदुओं को उनके घर से ख़देडा गया था तब कितने ही परिवारों को राजस्थान ने बसाया था गले लगाया था और ये पूस्ते हैं कि राजस्थान का कश्बीर से क्या वास्ता अरे उनको पता नहीं होगा करगील के लोग इरान गए थे और इरान में कोविड की भेंकर महामारी में फस गए थे उनको वापस लाना था कोविड के साथ लाना था बड़ा संकड का काम था उनको हिंदुस्तान ला करके कहां रखे देश को जान करके घर्व होगा ये मेरे राजस्तान की वीर भूवी है जेसल मेर में इरान से लाए गए कोविड के वो सारे लोग जो करगील के रहने वाले थे वहाँ वो माइनस टेंपरेचर में रहते हैं यहाँ 35-40 डिगरी टेंपरेचर में महिना बर रहे जब स्थीक होए तब राजस्तान लिए उनको घर वापिस बेजाता ये है मेरा राजस्तान कॉंग्रेस भारत को भाषा प्रांथ जात पांथ में तोड़ना चाहती है इसलिए आपको इस तुनाव में कॉंग्रेस को फिर एक बार सबक सिखाना है साथियों कॉंग्रेस हर उस काम का बिरोध करती है जो देश हित में होता है कॉंग्रेस हर उस ताकत के साथ खड़ी हो जाती है जो देश बिरोधी होती है आप देखिये हम लोग देश में राजस्तान में शक्ति की उपासना करते हैं माता की उपासना करते हैं लेकिन कॉंग्रेस के सहजादे कहते हैं कि वो हिंदू धर्म की शक्ती का बिनास कर देंगे अरे मेरी माता वो बहनों की ताकत तुम नहीं जानते हो किसी मर्द को आगे नहीं परनाने पड़ेगा इस शक्ती को नश्ठ करने वालों को ये मेरी माता बहने ही निपट लेगी देश में राम मंदिर निर्मान का पुनित पावन काम होता है कॉंग्रेस उसका भी बहिश्कार करती है और कॉंग्रेस करती क्या है कॉंग्रेस राम नौमी की सोबा यात्रा पर राजस्तान में पत्थर बाजी करने वाले दंगाईयों को समरक्षन देती है देश पे गुस पेठी आते हैं तो कॉंग्रेस उनका स्वागत करती है लेकिन बारत विबाजन का बिरोध करने वाले हमारे दलीप और सिख भाई बहनों को नागरिक्ता देने वाले सीए एक का ये विरोध करते हैं मैं आप से पूछता हूँ क्या कॉंग्रेस एक भी सीट राजस्तान से जीतने की हकदार है क्या हकदार है क्या एक भी सीट पतनी चाहिए क्या उनकी इस बार तो उनकी सीटों की जमानत जानी चाहिए भाई यो जाएगे साप कर दिजे उनको ये सुद्रें के नहीं साथ्यों 26 अप्रिल को राजस्तान और देश के भविश के लिए एक बहुत बड़ा दीन है और मैं रिफाइंडी कुछ गार्डन के लिए जब आउंगा तब आपको मैं याद कराऊंगा कि इसका महत्व क्या है भारतिये जनता पार्टी ने बाड़बेर से कमल की जिम्मेदारी भाई कैलाज चौदरी जी को दी है इसलिए आपको मोदी की गारंटी पर बरोसा करते हुए कमल पर बटन दबाने के लिए प्रार्थना करने आया हूँ आपके आशिरवार लेने आया हूँ मेरी माताए बेहनों के आशिरवार मेरे नवजवानों के आशिरवार मेरे बुजुर्गों के आशिरवार धानी धानी मेरे किसान भाई बेहनों के आशिरवार यही मेरी उर्जा है यही मेरी ताकात है चाहें जितनी गर्मी हो 26 अप्रिल को सुबे सुबे ही कमल का फूल खिलना चाहिए खिलेगा और इसलिए मेरा अनुरुद है पहले मतदान फीर जलपान पहले मतदान फीर पहले मतदान फीर अच्छा मेरा एक और काम करोगे जरा हाथ उपर करके बताईए करोगे सब के सब करोगे माता है बेने भी करेगी देखिए पहले तो मैं राजस्तान में बहुत गुमा हूँ सब दूर जाता था संगठन का काम करता था इन सब के साथ कंदे से कंदा मिला करके काम किया है लेकिन अब आपने इतना काम दिया है कि मैं सब जगा पे जा नहीं सकता हूँ तो मेरा एक काम करोगे गर गर जा कर बताईएगा कि अपने मोदी बाड मेर आये थे और मोदी ने आपको प्रणाम कहा है मेरा प्रणाम पहुचा दोगे हर परिवार में मेरा प्रणाम पहुचा होगे हर माता बहन को मेरा प्रणाम पहुचा होगे हर बुजुर को मेरा प्रणाम पहुचा होगे जब इन सब को मेरा प्रणाम पहुचेगा न तो मन से मुझे आशिरवाद देंगे और वो आशिरवाद मुझे ऐसी ताकत देगा ऐसी ताकत देगा कि विक्सित भारत का सपना पुरा करने के लिए मैं अपनी पूरी उर्जा रगा दो मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद माता की भारत माता की भारत माता की राम राम साथ शक्ति और भक्तिरी परिचायत चैत्रिय नवरात्रा रे चोथे दिन माता सकुन्बसकुसमांडा रे स्वरूपने मारो कोटी कोटी प्रणाम बाढ़ाने और जैसाइने रे वाचियोंने मारी गणे मांसू राम राम मैं सबसे पहले तो बेन ममता जी को बढ़ाई देता हूँ इतना शांदार संचालन कर रही आप मैं बहुत अभिरंदन करता हूँ आपका आज नवरात्री के पावन अवसर पर मुझे सिद्धों और शुरिविरों की धर्ती एक बार फिर आप सबके दर्सन करने का सवभाग्य मिला है ये वो धर्ती है जिसके वीरों की कहानिया आज भी सीमा पार खौफ परदा करती है जिस रेगिस्तान की गर्मी में अच्छे अच्छों की हिम्मत दम तोड़ देती है वहाँ आपके होसले के सामने गर्मी भी कुछ नहीं कर पाती है ये जन सहलाब ये जन समर्थन बताता है बाड़ मेर की जनता बीजेपी को भरपूर आजिरवाद देने का संकल्प ले चुकी है इस चुनाव में आपका एक एक वोट दिखसिद भारत की नीव मजबूत करेगा ये चुनाव बलका नहीं देश का चुनाव है इसलिए आज पुरा देश कह रहा है चार जून चार जून चार सो पार चार जून और मालानी की यही पुकार फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार भाईयो और भेनो बाड मेर हमारी पार्टी के वरिष्ट स्वर्गिये जस्वन सीजी का खेत्र है यहां के लोगों ने हमेशा मुझे बोला है मोदी जी आप देश के दुश्मनों को सबग सिखाओ बाड मेर जिताने की जिम्मेदारी हमारी आप इस बार भी पहले से ज़्यादा मोटों से बीजेपी को जिताएंगे यह मेरा पक्का विश्वास है साथियों कॉंग्रेस पार्टी ने पांच छे दसक से ज़्यादा देश पर हुकुमत की लेकिन देश की कोई एक बड़ी समस्य ऐसी नहीं जिसका संपुर्ण समाधां कॉंग्रेस ने दिया हो राजस्थान के लोगों से बहतर इस बात को कौन जानेगा जिस राजस्थान के लोगों ने देश को अपने लहू से सीचा उस राजस्थान को कॉंग्रेस पार्टी ने पानी के लिए प्यासा रखा मेरी माताएं बेहने तप्ती गर्मी बेहन रेतिले धोनों पर सीर पर घड़े रखकर कोश कोश चल कर पानी लेने जाती थी हमारी बेहने यहां कहती थी गी ढुले तो मारो कुछ न जासी पानी ढुले मारो सब कुछ जासी याने पानी गी से भी जादा मुल्यवान था लेकिन सत्तर साल तक किसी ने इन माताओं बेहनों की नहीं सुनी जब आपने आपके बेटे मोदी को सेवा करने का मोका दिया मैंने जल जीवन मिशन शुरू करके इस त्रासदी को खत्म करने का बिड़ा उठाया जल जीवन मिशन से हमने राजस्तान के पच्चास लाख गरों तक पानी पहुँचाया है लेकिन जितने दिन राजस्तान में कॉंग्रेस सरकार रही उसने जल जीवन मिशन में भी जम कर ब्रश्टाचार किया कॉंग्रेस ने राजस्तान तक पानी लाने के लिए ERCP परियोजना भी पूरी नहीं होने जी वहीं हमारे बजनलाव सर्माजी की सरकार ने सो दिन के भीतर ही ERCP परियोजना को पास करवाया है हरियाना से पानी का समझोता भी हो गया है और हम लोग तो चाहे राजस्तान हो या चाहे गुजरात हो हम लोग तो लाखा बंजहरा को अपना आदर्श मानने वाले लोग है हमारा संकल्प है के हम राजस्तान के हर गर तक पानी पहुचाए साथियों कॉंग्रेस की सोच ही विकास विरोधी है ये लोग देश के सिमावर्ती गावों को देश के आखरी गाव कहते हैं ये लोग सिमावर्ती जीलों को वहाँ गावों को जान बुचकर विकास से वंचित रखते थे और आप हैरान हो जाएंगे क्यों रखते थे क्या तरक देते थे अफिशली बताते थे वह कहते थे कि सीमा के पास विकास होगा तो दुश्मन देश के भीतर आकर कब्जा करने की संभावना बढ़ जाएगी ये शर्म की बात है कि नहीं भाई कि हम इतने भुझ दिल है कि हम बढ़िया राते बनाए तो दुश्मन उच्पर चड़ जाएगा क्या बात करते हो शर्म आनी चाहिए आपको आप मुझे बताइए कि इस दुश्मन के कलेजे में इतनी हिम्मत है कि वो बाण मेरे की सीमा में गुझ कर कबजा करने की सोचे हाई हिम्मत की सीमा भाईयो बैनो हम सीमा वरती इलाकों को सीमा वरती गावों को आखरी गाव नहीं देश का प्रथम गाव मानते है हमारे लिए देश की सीमा यहां पूरू नहीं होती है हमारे यहां यहां से देश शुरू होता है आज अगर देश में देश की आखरी सीमा तक सडकें और हाईवेज बना रही है हमने बाडमेर में मेडिकल कॉलेज भी खोला है आज सीमा वर्ती बाडमेर में बहत्तर हजार करोड रुपिय लागत की रिफाइनरी शुरू होने जा रही है और मेरे बाडमेर के भाई बेन सुनिये अगर यहां कॉंग्रेस की सरकार न होती तो मेरे दूसरे टम में ही मैं आकर उद्गाटन कर जाता लेकिन कॉंग्रेस ने ऐसे ऐसे रुकावटे डाली लेकिन मैं आपको गारंटी देता हूँ मेरे तीसरे टम में मैं रिफाइनरी का उद्गाटन करने जुरूर आऊंगा और जिस दिन रिफाइनरी के उद्गाटन के लिए आऊंगा उद्दिन इस चुनाव विजय के लिए दन्यवाद भी करने आऊंगा आने वाले समय में इस इलाके में रोजगार के आऊसर पैदा हूंगे युवाओं के लिए नए रास्ते बनेंगे मेरे बाड़मेर के भाई भैन जो पुराने लोग है वो जब मेरी ये बात सुनते हैं तो उनको लगेगा या यह संभव है यह होगा क्या स्वाबाविक है कि ऐसी मुसीबतों में उन्होंने जिनकी गुजारी है यहां से पलायन होना बहुत स्वाबाविक था माबाप भी बच्चों को कहते थे भाई कहीं और चले जाओ यहां रहके क्या करोगा वो दिनते हैं ऐसा ही हाल कच्च का था मैं गुजरात का अनुपर बताता हूँ आपको कच्च का भी हाल ऐसा ही था लेकिन 2001 के भुकम के बाद गुजरात के लोगों ने मुझे सेवा का मोका दिया आज पूरे हिंदुस्तान का सबसे तेज विकास करने वाले जो जिल्ले हैं उसमें आज कच्च जिल्ला पहुँच गया है मुंबई में जमीन की जो कीमत होती है वो कच्च की जमीन की कीमत हो गई है अगर कच्च बदल सकता है तो बाड़बेर बदल सकता है कि ने बदल सकता है बदल सकता है कि ने बदल सकता है मैं ये करके आया हूँ अब इसलिए मैं गारंटी देता हूँ ये भी मैं करके रहूंगा यहां के एरपोर्ट में भी पिछली सरकार ने जम कर रोडे अठकाए थे अगर कॉंग्रेस ने बे बजब ब्रेक न लगाया होता तो यहां का एरपोर्ट दो साल पहले ही चालू हो जाता साथियों कॉंग्रेस ने जिन लोगों को दसकों तक नहीं पूछा मोदी उनको पूजता है हमारे आदिवासी समाज के बच्चे आगे बड़े इसके लिए हम एक लब्य मोडल आवासी स्कूल खोल रहे हैं आदिवासी समाज को सिकल सेल एनीमिया से मुक्ति दिलाने के लिए हम अभियान चला रहे हैं भाजपाने आदिवासी समाज को सम्मान दिलाने के लिए देश को पहली महिला आदिवासी राश्पति दिये हैं हमारे गाव धानियों के महिराए मेगवाल समाज, लंगा, मंगणियार समाजने के लोग फीडियों से हस्तकला का काम करते आए है वाजपाने पहली बार उने आगे बढ़ाने के लिए पी-एम बिश्व कर्मा योजना शुदो की है अपनी महनत से रेत में भी फसल हुगाने वाले यहां के किसानों को भी कभी किसी ने नहीं सराहा आज हम किसानों के सीधे उनके खातों में पी-एम किसान सम्मान निदी बेज रहे हैं किसानों की आए बड़े इसके लिए हम मोटे अनाजों को श्री अन्न को पूरी दुनिया में प्रमोट कर रहे हैं कि यह हमारा बाजरा कोई पूछता नहीं था सिर्ब हम गाउं के लोग खाते थे आपको जान करके खुजी होगी अभी में जब अमेरिका गया तो अमेरिका ने राश्पति ने अपने भोगर में बाइट हूस में बड़ा बोज रखा था लेकिन मज़ा देखिए उस भोज में जितनी चीज़े खाने के लिए बनाई थी वो हमारे मोटे अनाज में थे बनाई थी हमारे बाजरे हमारा जवार उस में थे बनाई थी दुनिया में जो मेरा छोटा किसान पानी के अभाओं में खेटी करता है मोटा अनाज पादा करता है मैंने दुनिया को समझाया है यह मामुलिया नाज नहीं है यह सुपर फूर है सुपर फूर आपकी सहथ के लिए उत्तम फूर है और मैं दुनिया में आपके किसानों के ज बेच रहा हूं दोस्तों मुंका समर्जन मुल्ले भी आज इतना है उतना कभी नहीं था मोधी आपके सुख़ुख में आपके साथ है क्योंकि आपके सपने आपके सपने ही मेरे संकल्प है साथियों SC, ST, OBC भाई और मेनों के साथ दसकों तक भेजबाव करने वाली कॉंग्रेस आजकल एक पूरानी रेकॉर्ड बजा रही है जब भी चुनाव आता है समिधान के नाम पर जूट बोलना ये इंडिय अलाइज के सब साथियों की फैशन बन गई है वो कॉंग्रेस जिसने बाबा साथ के जीते जी उन्हें चुनाव हरवाया जिसने बाबा साथ को बारस रत्न नहीं मिलने दिया जो वो कॉंग्रेस जिसने देश में आपात काल लगाकर समिधान को खत्ब करने की कोशिश की आज वो मोदी को गाली देने के लिए समिधान के नाम पर जूट की आड ले रही है ये मोदी है जिसने देश में पहली बार समिधान दिवस मनाना शुरू किया ये कॉंग्रेस वालों ने समिधान दिवस मनाने का विरोग किया था पार्लोमेंट में फासन है उनका या बाबा साथ का ये अप्मान है कि नहीं है? समिधान का अप्मान है कि नहीं है? कि यह मोदी है जिसने बाबा साब से जुड़े पंचतिर्थों का विकास किया इसलिए बाबा साब और सम्विधान का अपमान करने वाले कॉंग्रेस और इंडिया अलाइंस के जूठों से उनकी गबाजी से साबधान रहने की जरुवत है और कॉंग्रेस वाले सुनने ये चार सो सीक्ति बात देश की जनता ने इसलिए की है कि आपने दस साल पारलामेंट में मुझे अच्छे काम करने के लिए रोकने की लगातार कोशिश किया है और इसलिए देश आपको कॉंग्रेस को सजा देना चाहता है और साफ कर देने का मण मणा लिया है और जहां तक सम्विदान का सवाव है आप मान के चलिए और मोदी के सब्दे लिख के रखिए बाबा साब आम बेर कर खूद आ जाए तो भी सम्विदान खतम नहीं कर सकते हैं यह हमारा सम्विदान सरकार के लिए गीता है, रामार्ण है, माबारत है, बाइबल है, कुरान है इस सब कोट हमारी लिए हमारा सम्विदान है साथियों भारत के खिलाब यह इंडिय अलाइंस वाले कितनी नफ्रत से भरे हुए है, यह इनके मैनिफेस्टों में भी नजर आता है कॉंग्रेस के मैनिफेस्टों में तो बटवारे की गुनगार मुस्लिम लिग की छाप नजर आती है अब इंडिय अलाइंस में सामिल एक और दल ने देश के खिलाब बहुत खतरनाक एलान किया है उन्होंने अपने मैनिफेस्टों में लिखा है जिस पोखरण की धरती ने भारत को परमानू सक्ति से संपन्द किया अब इंडिय अलाइंस का कहना है कि हम भारत के परमानू हथियार नश्ट कर देंगे दरिया में डुबो देंगे बारत जैसा देश जिसके दोनों तरब परोसियों के पास परमानू हथियार हो क्या उस देश में परमानू हथियार समाप्त करना इसकी सोच यह समाप्त करना चाहता है इंडिय अलाइंस क्या परमानू हथियार समाप्त होने चाहिए मुझे सबका जवाब चाहिए क्या परमानू हथियार समाप्त होने चाहिए क्या परमाणू हत्यार समापत होने चाहिए मैं जड़ा कॉंगरेज को पूछना चाहता आपके ये साथी ये आपके इंडे एलाइंस के साथी किसके ही सारे पर काम कर रहे हैं ये कैसा गड़बंदर है जो भारत को शक्तिहीन करना चाहता है आफिर किसके दबाव में आपका ये गड़बंदर हमारे परमाणू ताकत को समापत करना चाहता है एक तरम मोदी भारत को शक्तिशाली राष्ट बनाने में जुटा है वहीं इंडी गड़बंदर वाले भारत को कमजोर देश बनाने का एलान कर रहे है माता तनोट राय की धर्ती के लोग क्या इसे स्विकार करेंगे कमजोर देश आपको मंजूर है शक्तिहीन देश आपको मंजूर है क्या ऐसा सोचने वालों को सजा देंगे इस चुनाव में सजा देंगे कमल पर बोड दबा करके उनको सजा देंगे और इसलिए पूरे देश के लोगों को इंडी गड़मंदन से सतरक नहने की जरुवत है साथियों जिस बारत मा के लिए हम अपने जीवन की परवा नहीं करते ये कॉंग्रेस पार्टी उसे सिर्फ एक जमीन का टुकड़ा मानती है और इसलिए कॉंग्रेस के राष्टी अद्यक्षर राजस्थान की वीर भूमी में आकर कहते है कि मोदी ने कश्मीर से 370 हटाया तो राजस्थान से उसका क्या लेना देना क्या वास्ता यहां करके बोलके गए है ये राजस्थान की राष्ट भक्ती पर ऐसा सवाल करने की हिम्मत करते है जिस राजस्थान के वीरों ने सीमा पर कश्मीर के लिए सीने पर गोलियां खाई उससे पुस्ते हो कि कश्मीर से क्या वास्ता इस बाड़ मेर के सपूत भी खारा मुन्ड ने करगिल युद्ध में अपना बलिदान दे दिया था और कॉंगरिस कहती है कि कश्बीर का राजस्तान से क्या वास्ता जिस राजस्तान में कश्बीर में जन्में बाबोसा रामदेव जी की गरगर पूजा होती हो उससे पुछते हो कि कश्बीर से क्या रिस्ता जब कश्बीरी हिंदुओं को उनके घर से ख़देडा गया था तब कितने ही परिवारों को राजस्तान ने बसाया था गले लगाया था और ये पूछते हैं कि राजस्तान का कश्बीर से क्या वास्ता अरे उनको पता नहीं होगा करगील के लोग इरान गए थे और इरान में कोविड की भेंकर महामारी में फस गए थे उनको वापस लाना था गील के रहने वाले थे वहां वो माइनस टेंपरेटर में रहते हैं यहां 35-40 डिगरी टेंपरेटर में महिना बर रहे जब स्थीक होए तब राजस्तान ने उनको घर वापिस बेजाता ये है मेरा राजस्तान कॉंग्रेस भारत को भाषा प्रांथ जात पांथ में तोड़ना चाहती है इसलिए आपको इस तुनाव में कॉंग्रेस को फिर एक बार सबक सिखाना है साथियों कॉंग्रेस हर उस काम का विरोध करती है जो देश हीत में होता है कॉंग्रेस हर उस ताकत के साथ खड़ी हो जाती है जो देश बिरोधी होती है आप देखिए हम लोग देश में राजस्तान में शक्ति की उपासना करते हैं माता की उपासना करते हैं लेकिन कॉंग्रेस के सहजादे कहते हैं कि वो हिंदू धर्म की शक्ती का बिनास कर देंगे अरे मेरी माता वो बहनों की ताकत तुम नहीं जानते हो किसी मर्द को आगे नहीं प्रण आने पड़ेगा इस शक्ती को नस्ठ करने वालों को ये मेरी माता बहने ही निपट लेगी देश में राम मंदिर निर्मान का पुनित पावन काम होता है कॉंग्रेज उसका भी बहिश्कार करती है और कॉंग्रेज करती क्या है कॉंग्रेज राम नौमी की सोबा यात्रा पर राजस्तान में पत्थर बाजी करने वाले दंगाईयों को समुरक्षन देती है देश पे गुस पेठी आते हैं तो कॉंग्रेज उनका स्वागत करती है लेकिन बारत विभाजन का विरोध करने वाले हमारे दलीप और सिख भाई बहनों को नागरिकता देने वाले CAA का ये विरोध करते हैं मैं आप से पूछता हूँ क्या कॉंग्रेज एक भी सीट राजस्तान से जीतने की हकदार है क्या हकदार है क्या एक भी सीट पत्री चाहिए क्या उनकी इस बार तो उनकी सीटों की जमानत जानी चाहिए भाई यो जाएगे साब कर दीजे उनको ये सुद्रें के नहीं साथियों 26 अप्रिल को राजस्तान और देश के भविश के लिए एक बहुत बड़ा दीन है और मैं रिफाइंडी कुछ गार्डन के लिए जब आऊंगा तब आपको मैं याद कराऊंगा कि इसका महत्व क्या है भारतिये जनता पार्टी ने बाड़बेर से कमल की जिम्मेदारी भाई कैलाज चौदरी जी को दी है इसलिए आपको मोधी की गार्टी पर बरोसा करते हुए कमल पर बटन दबाने के लिए प्रार्थना करने आया हूँ आपके आशिर्वार लेने आया हूँ मेरी माताए बेहनों के आशिरवाद मेरे नवजवानों के आशिरवाद मेरे बुजुर्गों के आशिरवाद धानी धानी मेरे किसान भाई बेहनों के आशिरवाद यही मेरी उर्जा है यही मेरी ताकात है चाहें जितनी गर्मी हो 26 अप्रिल को सुबह सुबह ही कमल का फूल खिलना चाहिए खिलेगा और इसलिए मेरा अनुरूद है पहले मतदान फिर जल्पान पहले मतदान फिर पहले मतदान फिर अच्छा मेरा एक और काम करोगे जड़ा हाथ उपर करके बताईए करोगे सब के सब करोगे माता है बेने भी करेगी देखिए पहले तो मैं राजस्तान में बहुत गुमा हूँ सब दूर जाता था संगठन का काम करता था इन सब के साथ कंदे से कंदा मिला करके काम किया है लेकिन अब आपने इतना काम दिया है कि मैं सब जगा पे जा नहीं सकता हूँ तो मेरा एक काम करोगे गर गर जाकर बताईएगा कि अपने मोदी बाड मेर आये थे और मोदी ने आपको प्रणाम कहा है मेरा प्रणाम पहुचा दोगे हर परिवार में मेरा प्रणाम पहुचा होगे हर माता बहन को मेरा प्रणाम पहुचा होगे हर बुजुर को मेरा प्रणाम पहुचा होगे जब इन सब को मेरा प्रणाम पहुचेगा न तो मन से मुझे आशिरवाद देंगे और वो आशिरवाद मुझे ऐसी ताकत देगा ऐसी ताकत देगा कि विक्सित भारत का सपना पुरा करने के लिए मैं अपनी पूरी उर्जा अगा दो बेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद माता की भारत माता की भारत माता की राम राम सा शक्ती और भक्तिरी परिचायक चैत्रिय नवरात्रा रे चोथे दिन मातास कुन्बसकुसमांडा रे स्वरूपने मारो कोटी कोटी प्रणाम बाढ़ाई और जैसाइने रे वासियोंने मारी गणे मांजू राम राम मैं सबसे पहले तो बेन ममता जी को बढ़ाई देता हूँ इतना शांदार संचालन कर रही है आप मैं बहुत अभिनंदन करता हूँ आपका आज नवरात्री के पावन अवसर पर मुझे सिद्धों और शुरिविरों की धर्ती एक बार फिर आप सब के दर्षन करने का सवभाग्य मिला है ये वो धर्ती है जिसके वीरों की कहानिया आज भी सीमा पार खौफ पड़ा करती है जिस रेगिस्तान की गर्मी में अच्छे अच्छों की हिम्मत दम तोड़ देती है वहाँ आपके होसले के सामने गर्मी भी कुछ नहीं कर पाती है ये जन सहिलाब ये जन समर्थन बताता है बाड़ मेर की जनता बीजेपी को भरपूर आज़िरवाद देने का संकल्प ले चुकी है इस चुनाव में आपका एक एक वोट दिख्षिद भारत की नीव मजबूत करेगा ये चुनाव बलका नहीं देश का चुनाव है इसलिए आज पुरा देश कह रहा है चार जुन चार सो पार चार जुन चार जुन और मालानी की यही पुकार फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार भाई और भेनो बाड मेर हमारी पार्टी के वरिष्ट स्वर्गिये जस्वन सीजी का ख्षेत्र है यहां के लोगों ने हमेशा मुझे बोला है मोदी जी आप देश के दुश्मनों को सबग सिखाओ बाड मेर जिताने की जिम्मेदारी हमारी आप इस बार भी पहले से ज़्यादा मोटों से बीजेपी को जिताएंगे यह मेरा पक्का विस्वास है साथियों कॉंग्रेस पार्टी ने पाँच छे दसक से ज़्यादा देश पर हुकुमत की लेकिन देश की कोई एक बड़ी समस ऐसी नहीं जिसका संपुना समाधां कॉंग्रेस ने दिया हो राजस्थान के लोगों से बहतर इस बात को कौन जानेगा जिस राजस्थान के लोगों ने देश को अपने लहू से सीचा उस राजस्थान को कॉंग्रेस पार्टी ने पानी के लिए प्यासा रखा मेरी माताएं बेहने तप्ती गर्मी बेहन रेतिले धोनों पर सीर पर घड़े रखकर कोस कोस चल कर पानी लेने जाती थी हमारी बेहने यहां कहती थी गी ढुले तो मारो कुछ न जासी पानी ढुले मारो सब कुछ जासी याने पानी गी से भी जादा मुल्यवान था लेकिन सत्तर साल तक किसी ने इन माताओ बेहनों की नहीं सुनी जब आपने आपके बेटे मोदी को सेवा करने का मोका दिया मैंने जल जीवन मिशन शुरू करके इस त्रासदी को खत्म करने का बिड़ा उठाया जल जीवन मिशन से हमने राजस्तान के पच्चास लाख गरों तक पानी पहुँचाया है लेकिन जितने दिन राजस्तान में कॉंग्रेस सरकार रही उसने जल जीवन मिशन में भी जम कर ब्रश्टाचार किया कॉंग्रेस ने राजस्तान तक पानी लाने के लिए E.R.C.P. परियोजना भी पूरी नहीं होने जी वहीं अमारे बजनलाव सरमाजी की सरकार ने सो दिन के भीतर ही E.R.C.P. परियोजना को पास करवाया है हरियाना से पानी का समझोता भी हो गया है और हम लोग तो चाहे राजस्तान हो या चाहे गुजरात हो हम लोग तो लाखा बंजहरा को अपना आदर्श मानने वाले लोग है हमारा संकल्प है कि हम राजस्तान के हर गर तक पानी पहुचाए साथियों कॉंग्रेस की सोच ही विकास विरोधी है ये लोग देश के सिमावर्ती गावों को देश के आखरी गाव कहते हैं ये लोग सिमावर्ती जीलों को वहाँ गावों को जान बुझकर विकास से वंचित रखते थे और आप हैरान हो जाएंगे क्यों रखते थे क्या तरक देते थे अफिशली बताते थे वो कहते थे कि सिमा के पास विकास होगा तो दुश्मन देश के भीतर आकर कब्जा करने की संभावना बढ़ जाएगी ये शर्म की बात है कि नहीं भाई क्या हम इतने भुझदिल है कि हम बढ़िया राते बनाएं तो दुश्मन उत्पर चड़ जाएगा क्या बात करते हो शर्म आनी चाहिए आपको आप मुझे बताईए कि इस दुश्मन के कलेजे में इतनी हिम्मत है कि वो बाण मेरी की सीमा में गुझकर कब्जा करने की सोचे हाई हिम्मत की सीमा भावियो बैनों हम सीमा वरती इलाकों को सीमा वरती गावों को आखरी गाव नहीं देश का प्रथम गाव मानते हैं हमारे लिए देश की सीमा यहां पूरू नहीं होती है हमारे यहां यहां से देश शुरू होता है आज अगर देश में चार करोड गरीबों को पी एम आवास मिले हैं तो मेरे बाड़मेर को भी पोने दो लाक गरीबों को पक्के आवास का लाव मिला है भाजपा सरकार देश की आखरी सिमा तक सडकें और हाइवेज बना रही है हमने बाड़मेर में मेडिकल कॉलेज भी खोला है आज सीमा वरती बाड़मेर में बहत्तर हजार करोड रुपिये लागत की रिफाइनरी शुरू होने जा रही है और मेरे बाड़मेर के भाई बेन सुनिये अगर यहां कॉंग्रेस की सरकार न होती और जिस देन रिफाइनरी के उद्गाटन के लिए आऊंगा उद्दिन इस चुनाव विजय के लिए दन्यवाद भी करने आऊंगा आने वाले समय में इस इलाके में रोजगार के आऊसर पैदा होंगे युवाओं के लिए नए रास्ते बनेंगे मेरे बाड़मेर के भाई बेन जो पुराने लोग है वो जब मेरी ये बात सुनते हैं तो उनको लगेगा यह संभव है यह होगा क्या स्वाबाविक है कि ऐसी मुसीबतों में उन्होंने जिन्गी गुजारी है यहां से पलायन होना बहुत स्वाबाविक था माबाप भी बच्चों को कहते थे भाई कहीं और चले जाओ यहां रहके क्या करोगा वो दिन थे हैं ऐसा ही हाल कच्च का था मैं गुजरात का अनुभव बताता हूँ आपको कच्च का भी हाल ऐसा ही था लेकिन दोजार एक के भुकम के बाद गुजरात के लोगों ने मुझे सेवा का मोका दिया आज पूरे हिंदुस्तान का सबसे तेज विकास करने वाले जो जिल्ले हैं उसमें आज कच्च जिल्ला पहुँच गया है मुंबई में जमीन की जो कीमत होती है वो कच्च की जमीन की कीमत हो गई है अगर कच्च बदल सकता है तो बाड़ मेर बदल सकता है या ने बदल सकता है बदल सकता है या ने बदल सकता है मैं ये करके आया हूँ अब इसलिए मैं गारंटी देता हूँ ये भी मैं करके रहूँगा यहां के एरपोर्ट में भी पिछली सरकार ने जम कर रोडे अठकाए थे अगर कॉंग्रेस ने बे बजब ब्रेक न लगाया होता तो यहां का एरपोर्ट दो साल पहले ही चालू हो जाता साथियों कॉंग्रेस ने जिन लोगों को दसकों तक नहीं पूछा मोदी उनको पूजता है हमारे आदिवासी समाज के बच्चे आगे बड़े इसके लिए हम एक लब्य मोडल आवासी स्कूल खोल रहे हैं आदिवासी समाज को सिकल सेल एनीमिया से मुक्ति दिलाने के लिए हम अभियान चला रहे हैं भाजपाने आदिवासी समाज को सम्मान दिलाने के लिए देश को पहली महिला आदिवासी राजपती दिये है हमारे गाउं धानियों के महिलाए मेगवाल समाज, लंगा, मंगनियार समाजने के लोग फीजियों से हस्तकला का काम करते आये है वाजपाने पहली बार उने आगे बढ़ाने के लिए पी-एम बिश्व कर्मा योजना श्रुदो की है अपनी महनत से रेत में भी फसल उगाने वाले यहां के किसानों को भी कभी किसी ने नहीं सराहा आज हम किसानों के सीधे उनके खातों में पी-एम किसान सम्मान निदी बेज रहे हैं किसानों की आए बड़े इसके लिए हम मोटे अनाजों को श्री अन्न को पूरी दुनिया में प्रमोट कर रहे हैं यह हमारा बाजरा कोई पूछता नहीं था सिर्व हम गाउं के लोग खाते थे आपको जान करके खुजी होगी अभी में जब अमेरिका गया तो अमेरिका ने राश्पती ने अपने भोगर में बाइट आउस में बड़ा बोज रखा था लेकिन मजा देखिए उस भोज में जितनी चीज़े खाने के लिए बनाई थी वो हमारे मोटे अनाज में थे बनाई थी हमारे बाजरे हमारा जवार उस में थे बनाई थी दुनिया में जो मेरा छोटा किसान पानी के अभाओं में खेती करता है मोटा अनाज पादा करता है मैंने दुनिया को समझाया है ये मामुलिया नाज नहीं है ये सुपर फूर है सुपर फूर आपकी सहथ के लिए उत्तम फूर है और मैं दुनिया में आपके किसानों के ज्वारा बनाई ये बाजरा ज्वार दुनिया में बेच रहा हूं दोस्तो मुंका समर्चन मुले भी आज जितना है उतना कभी नहीं था मोधी आपके सुख़ुख में आपके साथ है क्योंकि आपके सपने आपके सपने ही मेरे संकल्प है साथ क्यों SC, ST, OBC भाई और मेनों के साथ दसकों तक भेजबाव करने वाली कॉंग्रेस आज कल एक पूरानी रेकॉर्ड बजा रही है जब भी चुनावाता है समिधान के नाम पर जूठ बोलना ये इंडिय अलाइज के सब साथ्यों की फैशन बन गई है वो कॉंग्रेस जिसने बाबा साथ के जीते जी उन्हें चुनाव हरवाया जिसने बाबा साथ को भारस रत्न नहीं मिलने दिया जो वो कॉंग्रेस जिसने देश में आपात कान लगाकर सम्विधान को खत्ब करने की कोशिश की आज वो मोदी को गाली देने के लिए सम्विधान के नाम पर जूटकी आड ले रही है ये मोदी है जिसने देश में पहली बार सम्विधान दिवस मनाना शुरू किया ये कॉंग्रेस वालों ने सम्विधान दिवस मनाने का विरोग किया था पारलोमेंट में फासन है उनका या बाबा साब का ये अप्मान है कि नहीं है सम्विधान का अप्मान है कि नहीं है इतना ही नहीं ये मोदी है जिसने बाबा साब से जुड़े पंचतिर्थों का विकास किया इसलिए बाबा साब और सम्विधान का अपमान करने वाले कॉंग्रेस और इंडिय एलाइंस के जूठों से उनकी गबबाजी से साफ़धान रहने की जरुवत है और कॉंग्रेस वाले सुनने ये 460 बात देश की जनता ने इसलिए की है कि आपने 10 साल पारलामेट में मुझे अच्छे काम करने के लिए रोकने की लगातार कोशिश की है और इसलिए देश आपको कॉंग्रेस को सजा देना चाहता है और साफ कर देने का मण मणा लिया है और जहां तक सम्विदान का सवाव है आप मान के चलिए और मोदी के सब्दे लिख के रखिए बाबा साब आम बेर कर खूद आ जाए तो भी सम्विदान खतम नहीं कर सकते है यह हमारा सम्विदान सरकार के लिए गीता है, रामार्ण है, माबारप है, बाइबल है, कुरान है इस सब कोट हमारी लिए हमारा सम्विदान है साथियों भारत के खिलाब यह इंडी अलाइंस वाले कितनी नफरत से भरे हुए है यह इनके मैनिफेस्टों में भी नजर आता है कॉंग्रेस के मैनिफेस्टों में तो बटवारे की गुनगार मुस्लिम लिग की छाप नजर आती है अब इंडी अलाइंस में सामिल एक और दल ने देश के खिलाब बहुत खतरनाक एलान किया है उन्होंने अपने मैनिफेस्टों में लिखा है जिस पोखरण की धरती ने भारत को परमाणू सक्ति से संपन्न किया अब इंडी अलाइंस का कहना है कि हम भारत के परमाणू हथियार नस्ट कर देंगे दरिया में डुबो देंगे भारत जैसा देश जिसके दोनों तरफ पडोसियों के पास परमाणू हथियार हो क्या उस देश में परमाणू हथियार समाप्त करना इसकी सोच यह समाप्त करना चाहता है इंडी अलाइंस क्या परमाणू हथियार समाप्त होने चाहिए मुझे सब का जवाब चाहिए क्या प्रमाणू हत्यार समाप्त होने चाहिए क्या प्रमाणू हत्यार समाप्त होने चाहिए मैं जड़ा कॉंगरेज को पूछना चाहता आपके ये साथी ये आपके इंडरे एलाइंस के साथी किसके ही सारे पर काम कर रहे हैं ये कैसा गड़बंदर है जो भारत को शक्ति हीन करना चाहता है आफिर किसके दबाव में आपका ये गडबंदन हमारे परमानू ताकत को समाप्त करना चाहता है एक तरम मोधी भारत को शक्ति शाली राष्ट बनाने में जुटा है वहीं इंडी गडबंदन वाले भारत को कमजोर देश बनाने का एलान कर रहे है माता तनोट राय की धर्ती के लोग क्या इसे स्विकार करेंगे कमजोर देश आपको मंजूर है शक्ति हीन देश आपको मंजूर है क्या ऐसा आग सोचने वालों को सजा देंगे इस चुनाव में सजा देंगे कमल पर बोड दबा करके उनको सजा देंगे और इसलिए पूरे देश के लोगों को इंडी गडबंदन से सतरक रहने की जरुवत है साथियों जिस बारत मा के लिए हम अपने जीवन की परवा नहीं करते हैं ये कॉंग्रेस पार्टी उसे सिर्फ एक जमीन का टुकड़ा मानती है और इसलिए कॉंग्रेस के राष्टी अद्यक्ष राजस्थान की वीर भूमे में आकर कहते हैं कि मोदी ने कश्मीर से 370 हटाया तो राजस्थान से उसका क्या लेना देना क्या वास्ता यहां आकर के बोलके गए हैं यह राजस्थान की राष्ट भक्ती पर ऐसा सवाल करने की हिम्मत करते हैं जिस राजस्थान के वीरों ने सीमा पर कश्मीर के लिए सीने पर गोलियां खाई उससे पुछते हो कि कश्मीर से क्या वास्ता इस बाड़ मेर के सपूत भी खारा मुन्ड ने करगिल युद्ध में अपना बलिदान दे दिया था और कॉंगरिस कहती है कि कश्मीर का राजस्तान से क्या वास्ता जिस राजस्तान में कश्मीर में जन्में बाबोसा रामदेव जी की गरगर पूजा होती हो उससे पुछते हो कि कश्मीर से क्या रिस्ता जब कश्मीर हिंदूओं को उनके घर से ख़देड़ा गया था तब कितने ही परिवारों को राजस्तान ने बसाया था गले लगाया था और ये पूछते हैं कि राजस्तान का कश्मीर से क्या वास्ता अरे उनको पता नहीं होगा करगील के लोग इरान गए थे और इरान में कोविड की भेंकर महामारी में फस गए थे उनको वापस लाना था कोविड के साथ लाना था बड़ा संकड का काम था उनको हिंदूस्तान ला करके कहां रखे देश को जान करके घर्व होगा ये मेरे राजस्तान की वीर भूवी है जेसल मेर में इरान से लाए गए कोविड के वो सारे लोग जो करगील के रहने वाले थे वहाँ वो माइनस टेंपरेटर में रहते हैं यहां 35-40 डिगरी टेंपरेटर में महिना बर रहे जब स्थीक होए तब राजस्तान लिए उनको घर वापिस बेजाता ये है मेरा राजस्तान कॉंग्रेस भारत को भाषा प्रांथ जात पांथ में तोड़ना चाहती है इसलिए आपको इस दुनाव में कॉंग्रेस को फिर एक बार सबक सिखाना है साथियों कॉंग्रेस हर उस काम का जिरोध करती है जो देश हीत में होता है कॉंग्रेस हर उस ताकत के साथ खड़ी हो जाती है जो देश बिरोधी होती है आप देखिए हम लोग देश में राजस्तान में शक्ति की उपासना करते हैं माता की उपासना करते हैं लेकिन कॉंग्रेस के सहजादे कहते हैं कि वो हिंदू धर्म की शक्ती का बिनास कर देंगे अरे मेरी माता वो बहनों की ताकत तुम नहीं जानते हो किसी मर्द को आगे नहीं प्रण आने पड़ेगा इस शक्ती को नस्ठ करने वालों को ये मेरी माता बहने ही निपट लेगी देश में राम मंदिर निर्मान का पुनित पावन काम होता है कॉंग्रेज उसका भी बहिश्कार करती है और कॉंग्रेज करती क्या है कॉंग्रेज राम नौमी की सोबा यात्रा पर राजस्तान में पत्थर बाजी करने वाले दंगाईयों को समुरक्षन देती है देश पे गुस्पेट ही आते हैं तो कॉंग्रेज उनका स्वागत करती है लेकिन बारत विभाजन का बिरोध करने वाले हमारे दलीप और सिख भाई बहनों को नागरिकता देने वाले C.A.E. का ये विरोध करते हैं मैं आप से पूछता हूँ क्या कॉंग्रेज एक भी सीट राजस्तान से जीतने की हकदार है क्या हकदार है क्या एक भी सीट पत्री चाहिए क्या उनकी इस बार तो उनकी सीटों की जमानत जानी चाहिए भाई यो जाएगे साफ कर दीजे उनको ये सुद्रें के नहीं साथियों 26 इप्रिल को राजस्तान और देश के भविश के लिए एक बहुत बड़ा दीन है और मैं रिफाइंडी कुछ गार्डन के लिए जब आऊंगा तब आपको मैं याद कराऊंगा कि इसका महत्व क्या है भारतिये जनता पार्टी ने बाड़मेर से कमल की जिम्मेदारी भाई कैलाज चौदरी जी को दी है इसलिए आपको मोदी की गार्ण्टी पर बरोसा करते हुए कमल पर बटन दबाने के लिए प्रार्थना करने आया हूँ आपके आशिरवार लेने आया हूँ मेरी माताए बहनों के आशिरवार मेरे नवजवानों के आशिरवार मेरे बुजुर्गों के असिर्वाद धानी धानी मेरे किसान भाई बेनों के असिर्वाद यही मेरी उर्जा है यही मेरी ताकात है चाहें जितनी गर्मी हो 26 अप्रिल को सुबे सुबे ही कमल का फूल खिलना चाहिए खिलेगा और इसलिए मेरा अनुर्वत है पहले मतदान फिर जल्पान पहले मतदान फिर पहले मतदान फिर अच्छा मेरा एक और काम करोगे ज़रा हाथ उपर करके बताईए करोगे सब के सब करोगे माता है बेने भी करेगी देखिए पहले तो मैं राजस्तान में बहुत गुमा हूँ सब दूर जाता था संगर्धन का काम करता था इन सब के साथ कंदे से कंदा मिला करके काम किया है लेकिन अब आपने इतना काम दिया है कि मैं सब जगा पे जा नहीं सकता हूँ तो मेरा एक काम करोगे गर गर जाकर बताईएगा कि अपने मोदी बाड मेर आये थे और मोदी ने आपको प्रणाम कहा है मेरा प्रणाम पहुँचा दोगे हर परिवार में मेरा प्रणाम पहुचा होगे हर माता बहन को मेरा प्रणाम पहुचा होगे हर बुजुर को मेरा प्रणाम पहुचाओगे जब इन सब को मेरा प्रणाम पहुचेगा न तो मन से मुझे आशिरवाद देंगे और वो आशिरवाद मुझे ऐसी ताकत देगा कि विक्सित भारत का सपना पुरा करने के लिए मैं अपनी पूरी उर्जागा दो मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद माता की भारत माता की भारत माता की राम राम सा शक्ति और भक्तिरी परिचायक चैत्रिय नवरात्रा रे चोथे दिन मातास कुन्बसकुस्मांडा रे स्वरूपने मारो कोटी कोटी प्रणाम बाढ़ाई और जैसाइने रे वासियों ने मारी गणे मांसु राम राम मैं सबसे पहले तो बेन ममता जी को बदाई देता हूँ इतना शांदार संचालन कर रही आप मैं बहुत अभिनंदन करता हूँ आपका आज नवरात्री के पावन अवसर पर मुझे सिद्धों और शुरिविरों की धर्ती एक बार फिर आप सब के दर्शन करने का सवभाग्य मिला है ये वो धर्ती है जिसके वीरों की कहानिया आज भी सीमा पार खौफ परदा करती है जिस रेगिस्तान की गर्मी में अच्छे अच्छों की हिम्मत दम तोड़ देती है वहाँ आपके होसले के सामने गर्मी भी कुछ नहीं कर पाती ये जन सहलाब ये जन समर्थन बताता है बाड़ मेर की जनता बीजेपी को भरपूर आजिरवाद देने का संकल्प ले चुकी है इस तुनाव में आपका एक एक वोट दिखसित भारत की नीव मजबूत करेगा ये चुनाव बलका नहीं देश का चुनाव है इसलिए आज पुरा देश कह रहा है चार जुन चार सो पार चार जुन और मालानी की यही पुकार पिर एक बार पिर एक बार पिर एक बार भाई और भेनों बाड मेर हमारी पारिटी के वरिष्ट स्वर्गिये जस्वन सीजी का क्षेत्र है यहां के लोगों ने हमेशा मुझे बोला है मोदी जी आप देश के दुश्मनों को सबग सिखाओ बाड मेर जिताने की जिम्मेदारी हमारी आप इस बार भी पहले से ज़्यादा मोटों से बीजेपी को जिताएंगे यह मेरा पक्का विश्वास है साथियों कॉंग्रेस पार्टी ने पांच छे दसक से ज़्यादा देश पर हुकुमत की लेकिन देश की कोई एक बड़ी समस्य ऐसी नहीं जिसका संपुर्ण समाधान कॉंग्रेस ने दिया हो राजस्थान के लोगों से बहतर इस बात को कौन जानेगा जिस राजस्थान के लोगों ने देश को अपने लहू से सीचा उस राजस्थान को कॉंग्रेस पार्टी ने पानी के लिए प्यासा रखा मेरी माताएं बेहने तप्ती गर्मी बेहन रेती ले धोनों पर सीर पर घड़े रखकर कोस कोस चलकर पानी लेने जाती थी हमारी बेहने यहां कहती थी गी ढुले तो मारो कुछ न जासी पानी ढुले मारो सब कुछ जासी याने पानी गी से भी जादा मुल्यवान था लेकिन सत्तर साल तक किसी ने इन माताओं बेहनों की नहीं सुनी जब आपने आपके बेटे मोदी को सेवा करने का मोका दिया मैंने जल जीवन मिशन शुरू करके इस त्रासदी को खत्म करने का बिड़ा उठाया जल जीवन मिशन से हमने राजस्तान के पच्चास लाख गरों तक पानी पहुँचाया है लेकिन जितने दिन राजस्तान में कॉंग्रेस सरकार रही उसने जल जीवन मिशन में भी जम कर ब्रस्टाचार किया कॉंग्रेस ने राजस्तान तक पानी लाने के लिए ERCP परियोजना भी पूरी नहीं होने जी वहीं हमारे बजनलाव सर्माजी की सरकार ने सो दिन के भीतर ही ERCP परियोजना को पास करवाया है हरियाना से पानी का समझोता भी हो गया है और हम लोग तो चाहे राजस्तान हो या चाहे गुजरात हो हम लोग तो लाखा बंजहरा को अपना आदर्श मानने वाले लोग है हमारा संकल्प है के हम राजस्तान के हर गर तक पानी पहुचाए साथियों कॉंग्रेस की सोच ही विकास विरोधी है ये लोग देश के सिमावर्ती गावों को देश के आखरी गाव कहते हैं ये लोग सिमावर्ती जीलों को वहाँ गावों को जान बुचकर विकास से वंचित रखते थे और आप हैरान हो जाएंगे क्यों रखते थे क्या तरक देते थे अफिशली बताते थे वह कहते थे कि सीमा के पास विकास होगा तो दुश्मन देश के भीतर आकर कबजा करने की संभावना बढ़ जाएगी ये शर्म की बात है कि नहीं भाई क्या हम इतने भुझ दिल है कि हम बढ़िया राते बनाए तो दुश्मन उच्पर चड़ जाएगा क्या बात करते हो शर्म आनी चाहिए आपको आप मुझे बताइए कि इस दुश्मन के कलेजे में इतनी हिम्मत है कि वो बाण मेरे की सीमा में गुझ कर कबजा करने की सोचे हाई हिम्मत की सीमा भाईयो बैनो हम सीमा वरती इलाकों को सीमा वरती गावों को आखरी गाव नहीं देश का प्रथम गाव मानते है हमारे लिए देश की सीमा यहां पूरू नहीं होती है हमारे यहां यहां से देश शुरू होता है आज अगर देश में देश की आखरी सीमा तक सडकें और हाईवेज बना रही है हमने बाडमेर में मेडिकल कॉलेज भी खोला है आज सीमा वर्ती बाडमेर में बहत्तर हजार करोड रुपिय लागत की रिफाइनरी शुरू होने जा रही है और मेरे बाडमेर के भाई बेन सुनिये अगर यहां कॉंग्रेस की सरकार न होती तो मेरे दूसरे टम में ही मैं आकर उद्गाटन कर जाता लेकिन कॉंग्रेस ने ऐसे ऐसे रुकावटे डाली लेकिन मैं आपको गारंटी देता हूँ मेरे तीसरे टम में मैं रिफाइनरी का उद्गाटन करने जुरूर आऊँगा और दिस दिन रिफाइनरी के उद्गाटन के लिए आऊँगा उद्दिन इस चुनाव विजय के लिए दन्यवाद भी करने आऊँगा आने वाले समय में इस इलाके में रोजगार के आऊसर पैदा होंगे युवाओं के लिए नए रास्ते बनेंगे मेरे बाड़मेर के भाई भेन जो पुराने लोग है वो जब मेरी ये बात सुनते हैं तो उनको लगेगा यह संभव है यह होगा क्या स्वाबाविक है कि ऐसी मुसीबतों में उन्होंने जिन्गी गुजारी है यहां से पलाइन होना बहुत माबाविक था माबाप भी बच्चों को कहते थे भाई कहीं और चले जाओ यहां रहके क्या करोगा वो दिन थे ऐसा ही हाल कचका था कचका भी हाल ऐसा ही था लेकिन 2001 के भूकम के बाद गुजरात के लोगों ने मुझे सेवा का मोका दिया आज पूरे हिंदुस्तान का सबसे तेज विकास करने वाले जिल्ले है उसमें आज कच्छ जिल्ला पहुँच गया है मुंबई में जमीन की जो कीमत होती है वो कच्छ की जमीन की कीमत हो गई है अगर कच्छ बदल सकता है तो बाड़बेर बदल सकता है या नहीं बदल सकता है बदल सकता है या नहीं बदल सकता है मैं ये करके आया हूँ अब इसलिए मैं गारंटी देता हूँ यहां के एरपोर्ट में भी पिछली सरकार ने जम कर रोड़े अठकाए थे अगर कॉंग्रेस ने बे बजब ब्रेक न लगाया होता तो यहां का एरपोर्ट दो साल पहले ही चालू हो जाता साथियों कॉंग्रेस ने जिन लोगों को दसकों तक नहीं पूछा मोदी उनको पूजता है हमारे आदिवासी समाज के बच्चे आगे बड़े इसके लिए हम एक लब्य मोडल आवासी स्कूल खोल रहे हैं आदिवासी समाज को सिकल सेल एनीमिया से मुक्ति दिलाने के लिए हम अभियान चला रहे हैं भाजपाने आदिवासी समाज को सम्मान दिलाने के लिए देश को पहली महिला आदिवासी राजपती दिये है हमारे गाउं धानियों के महिराए मेगवाल समाज, लंगा, मंगनियार समाजने के लोग फीजियों से हस्तकला का काम करते आए है वाजपाने पहली बार उने आगे बढ़ाने के लिए पी-एम बिश्व कर्मा योजना शिदो की है अपनी महनत से रेट में भी फसल हुगाने वाले यहां के किसानों को भी कभी किसी नहीं सराहा आज हम किसानों के सीदे उनके खातों में पी-एम किसान सम्माणनी भी बेज रहे हैं किसानों की आए बड़े इसके लिए हम मोटे अनाजों को पूरी दुनिया में प्रमोट कर रहे हैं यह हमारा बाजरा कोई पूछता नहीं था सिर्व हम गाउं के लोग खाते थे आपको जान करके खुजी होगी अभी मैं जब अमेरिका गया तो अमेरिका ने राजपती ने अपने भोगर में बाइट आउस में बड़ा बोज रखा था लेकिन मज़ा देखिए उस बोज में जितनी चीज़े खाने के लिए बनाई थी वो हमारे मोटे अनाज में थे बनाई थी हमारे बाजरे हमारा जवार उस में थे बनाई थी दुनिया में जो मेरा छोटा किसान पानी के अभाओं में खेती करता है मोटा अनाज पादा करता है मैंने दुनिया को समझाया है ये मामुली अनाज नहीं है ये सुपर फूर है सुपर फूर आपकी सहथ के लिए उत्तम फूर है और मैं दुनिया में आपके किसानों के द्वारा बनाई ये बाजराजवार दुनिया में बेच रहा हूँ दोस्तो मुंका समर्शन मुले भी आज जितना है उतना कभी नहीं था मोधी आपके सुख़ुख में आपके साथ है क्योंकि आपके सपने आपके सपने ही मेरे संकल्प है साथियों SC, ST, OBC भाई और मेनों के साथ दसकों तक भेजबाव करने वाली कॉंग्रेस आजकल एक पूरानी रेकॉर्ड बजा रही है जब भी चुनावाता है समिधान के नाम पर जूट बोलना ये इंडिय अलाइज के सब साथियों की फैशन बन गई है वो कॉंग्रेस जिसने बाबा साथ के जीतेजी उन्हें चुनाव हरवाया जिसने बाबा साथ को भारस रत्न नहीं मिलने दिया जो वो कॉंग्रेस जिसने देश में आपात काल लगाकर सम्विधान को खत्ब करने की कोशिश की आज वो मोदी को गाली देने के लिए सम्विधान के नाम पर जूटकी आड ले रही है ये मोदी है जिसने देश में पहली बार सम्विधान दिवस मनाना शुरू किया ये कॉंग्रेस वालों ने सम्विधान दिवस मनाने का विरोध किया था पार्लोमेंट में फासन है उनका या बाबा साथ का ये अप्मान है कि नहीं है सम्विधान का अप्मान है कि नहीं है इतना ही नहीं ये मोदी है जिसने बाबा साथ से जुड़े पंचतिर्थों का विकास किया इसलिए बाबा साथ और सम्विधान का अप्मान करने वाले कॉंग्रेस और इंडिया अलाइंस के जुठों से उनकी गबबाजी से साथ दान रहने की जरुवत है और कॉंग्रेस वाले सुनने ये चार सो सीक्ती बात देश की जनता ने इसलिए की है कि आपने दस साल पारलामेंट में मुझे अच्छे काम करने के लिए रोकने की लगातार कोशिश की है और इसलिए देश आपको कॉंग्रेस को सजा देना चाहता है और साथ कर देने का मन मना लिया है और जहां तक सम्विदान का सवाल है आप मान के चलिए और मोदी के शब्दे लिख के रखिए बाबा साब आम बेर कर खुद आ जाए तो भी सम्विदान खतम नहीं कर सकते है यह हमारा सम्विदान सरकार के लिए गीता है, रामार्ण है, माबारफ है बाइबल है, कुरान है इस सब कुछ हमारी लिए हमारा सम्विदान है साथ्यों, भारत के खिलाब यह इंडी अलाइंस वाले कितनी नफ्रत से भरे हुए है यह इनके मैनिफेस्टों में भी नजर आता है कॉंग्रेस के मैनिफेस्टों में तो बटवारे की गुनगार मुस्लिम लिख की च्छाप नजर आती है अब इंडी अलाइंस में सामिल एक और दल ने देश के खिलाब बहुत खतरनाक एलान किया है उन्होंने अपने मैनिफेस्टों में लिखा है जिस पोखरण की धर्ती ने भारत को परमानू सक्ति से संपन्ड किया अब इंडी अलाइंस का कहना है कि हम भारत के परमानू हतियार नश्ट कर देंगे दरिया में डुबो देंगे भारत जैसा देश जिसके दोनों तरफ परोसियों के पास परमानू हतियार हो क्या उस देश में परमानू हतियार समाप्त करना इसकी सोच ये समाप्त करना चाहता है इंडी अलाइंस क्या परमानू हतियार समाप्त होने चाहिए मुझे सब का जवाब चाहिए कि आप प्रमाणू हत्यार समापत होने चाहिए कि आप परमाणू हत्यार समापत होने चाहिए मैं जड़ा कॉंग्रेज को पूछना चाहता आपके ये साथी ये आपके इंडे एलाइंस के साथी किसके ही सारे पर काम कर रहे हैं ये कैसा गडबंदन है जो भारत को शक्ति हीन करना चाहता है आज फिर किसके दबाव में आपका ये गडबंदन हमारे परमाणू ताकत को समाप्त करना चाहता है एक तरम मोदी भारत को शक्ति शाली राष्ट बनाने में जुटा है वहीं इंडी गडबंदन वाले भारत को कमजोर देश बनाने का एलान कर रहे है माता तनोट राय की धर्ती के लोग क्या इसे स्विकार करेंगे कमजोर देश आपको मंजूर है शक्ति हीन देश आपको मंजूर है क्या ऐसा आख सोचने वालों को सजा देंगे इस चुनाव में सजा देंगे कमल पर बोड दबा करके उनको सजा देंगे और इसलिए पूरे देश के लोगों को इंडी गड़मंदन से सतरक नहने की जरुवत है साथियो जिस बारत मा के लिए हम अपने जीवन की परवा नहीं करते ये कॉंग्रेस पार्टी उसे सिर्फ एक जमीन का टुकड़ा मानती है और इसलिए कॉंग्रेस के राष्टी अद्यक्षर राजस्थान की वीर भूमे में आकर कहते है कि मोदी ने कश्मीर से 370 हटाया तो राजस्थान से उसका क्या लेना देना क्या वास्ता यहां करके बोलके गए ये राजस्थान की राष्ट भक्ती पर ऐसा सवाल करने की हिम्मत करते है जिस राजस्थान के वीरों ने सीमा पर कश्मीर के लिए सीने पर गोलियां खाई उससे पुछते हो कि कश्मीर से क्या वास्ता इस बाड़ मेर के सपूत भी खारा मुन्ड ने करगिल युद्ध में अपना बलिदान दे दिया था और कॉंगरिस कहती है कि कश्मीर का राजस्तान से क्या वास्ता जिस राजस्तान में कश्मीर में जन्में बाबोसा रामदेव जी की गरगर पूजा होती हो उससे पूस्ते हो कि कश्मीर से क्या रिस्ता जब कश्मीरी हिंदुओं को उनके घर से ख़देड़ा गया था तब कितने ही परिवारों को राजस्तान ने बसाया था गले लगाया था और ये पूस्ते हैं कि राजस्तान का कश्मीर से क्या वास्ता अरे उनको पता नहीं होगा करगील के लोग इरान गये थे और इरान में कोविड की भेंकर महामारी में फस गए थे उनको वापस लाना था कोविड के साथ लाना था बड़ा संकड का काम था उनको हिंदुस्तान ला करके कहां रखे देश को जान करके गर्व होगा ये मेरे राजस्तान की वीर भूवी है जेसल मेर में इरान से लाए गए कोविड के वो सारे लोग जो करगील के रहने वाले थे वहाँ वो माइनस टेंप्रेटर में रहते हैं यहां 35-40 डिगरी टेंप्रेचर में महिना बर रहे जब स्थीक होए तब राजस्तान रिये उनको घर वापिस बेजाता यह है मेरा राजस्तान कॉंग्रेस भारत को भाषा प्रांत जात पांत में तोड़ना चाहती है इसलिए आपको इस दुनाओं में कॉंग्रेस को फिर एक बार सबक सिखाना है साथियों कॉंग्रेस हर उस काम का विरोध करती है जो देश हीत में होता है कॉंग्रेस हर उस ताकत के साथ खड़ी हो जाती है जो देश विरोधी होती है आप देखिए हम लोग देश में राजस्थान में शक्ति की उपासना करते हैं माता की उपासना करते हैं लेकिन कॉंग्रेस के सहजादे कहते हैं कि वो हिंदू धर्म की शक्ति का बिनास कर देंगे अरे मेरी माता और बहनों की ताकत तुम नहीं जानते हो किसी मर्द को आगे नहीं पढ़नाने पड़ेगा इस शक्ति को नश्ठ करने वालों को ये मेरी माता बहने ही निपट लेगी देश में राम मंदिर निर्मान का पुनित पावन काम होता है कॉंग्रेस उसका भी बहिश्कार करती है और कॉंग्रेस करती क्या है कॉंग्रेस राम नौमी की सोबा यात्रा पर राजस्तान में पत्थर बाजी करने वाले दंगाईयों को समुरक्षन देती है देश पे गुस्पेट ही आते हैं तो कॉंग्रेस उनका स्वागत करती हैं लेकिन बारत विभाजन का बिरोध करने वाले हमारे दलीत और सिख भाई बहनों को नागरिकता देने वाले CAA का ये विरोध करते हैं मैं आपसे पूछता हूँ क्या कॉंग्रेस एक भी सीट राजस्तान से जीतने की हकदार है क्या हकदार है क्या एक भी सीट पत्री चाहिए क्या उनकी इस बारतों उनकी सीटों की जमानत जानी चाहिए भाईयों जाएगे साफ कर दीजे उनको ये सुद्रें के नहीं साथियों 26 एप्रिल को राजस्तान और देश के भविश के लिए एक बहुत बड़ा दीन है और मैं रिफाइंडी कुछ गार्डन के लिए जब आऊंगा तब आपको मैं याद कराऊंगा कि इसका महत्व क्या है भारतिये जनता पार्टी ने बाड़बेर से कमल की जिम्मेदारी भाई कैलाज चौदरी जी को दी है इसलिए आपको मोदी की गार्णटी पर बरोसा करते हुए कमल पर बटन दबाने के लिए प्रार्थना करने आया हूँ आपके आशिरवार लेने आया हूँ मेरी माताए बेहनों के आशिरवार मेरे नवजवानों के आशिरवार मेरे बुजुर्गों के आशिरवार धानी धानी मेरे किसान भाई बेहनों के आशिरवार यही मेरी उर्जा है यही मेरी ताकाप है चाहें जितनी गर्मी हो 26 अप्रिल को सुबे सुबे ही कमल का फूल खिलना चाहिए खिलेगा और इसलिए मेरा अनुरुद है पहले मतदान फीर जलपान पहले मतदान फीर पहले मतदान फीर अच्छा मेरा एक और काम करोगे जरा हाथ उपर करके बताईए करोगे सब के सब करोगे माता है बेने भी करेगी देखिए पहले तो मैं राजस्तान में बहुत गुमा हूँ सब दूर जाता था संगठन का काम करता था इन सब के साथ कंदे से कंदा मिला करके काम किया है लेकिन अब आपने इतना काम दिया है कि मैं सब जगा पे जा नहीं सकता हूँ तो मेरा एक काम करोगे गर-गर जाकर बताईएगा कि अपने मोदी बाड मेर आये थे और मोदी ने आपको प्रणाम कहा है मेरा प्रणाम पहुचा दोगे हर परिवार में मेरा प्रणाम पहुचा होगे हर माता बहन को मेरा प्रणाम पहुचा होगे हर बुजुर को मेरा प्रणाम पहुचा होगे जब इन सब को मेरा प्रणाम पहुचेगा न तो मन से मुझे आशिरवाद देंगे और वो आशिरवाद मुझे ऐसी ताकत देगा ऐसी ताकत देगा कि विक्सित भारत का सपना पुरा करने के लिए मैं अपनी पूरी उर्जा रगा दो मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद माता की भारत माता की भारत माता की रामरामचा शक्ति और भक्तिरी परिचायत चैत्रिय नवरात्रा रे चोथे दिन माता सकुन्बसकुसमांडा रे स्वरूपने मारो कोटी कोटी प्रणाम बाढ़ानाई और जैसाइने रे वाचियोंने मारी गणे मांसू राम राम मैं सबसे पहले तो बेन ममता जी को बढ़ाई देता हूँ इतना शांदार संचालन कर रही आप मैं बहुत अभिनंदन करता हूँ आपका आज नवरात्री के पावन अवसर पर मुझे सिद्वों और शुरिविरों की धर्ती एक बार फिर आप सब के दर्सन करने का सवभाग्य मिला है ये वो धर्ती है जिसके वीरों की कहानिया आज भी सीमा पार खौफ परदा करती है जिस रेगिस्तान की गर्मी में अच्छे अच्छों की हिम्मत दम तोड़ देती है वहाँ आपके होसले के सामने गर्मी भी कुछ नहीं कर पाती है ये जन सहलाब ये जन समर्थन बताता है बाड मेर की जनता बीजे पी को भरपोर आशिरवाद देने का संकल्प ले चुकी है इस चुनाव में आपका एक एक वोट दिख्षिद भारत की नीव मजबूत करेगा ये चुनाव दल का नहीं देश का चुनाव है इसलिए आज पुरा देश कह रहा है चार जुन चार जुन चार सो पार चार जुन चार जुन और मालानी की यही पुकार फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार भाई और भेनो बाड मेर हमारी पार्टी के वरिष्ट स्वर्गिये जस्वन सीजी का खेत्र है यहां के लोगों ने हमेशा मुझे बोला है मोदी जी आप देश के दुश्मनों को सबग सिखाओ बाड मेर जिताने की जिम्मेदारी हमारी आप इस बार भी पहले से ज़्यादा मोटों से बीजेपी को जिताएंगे यह मेरा पक्का विस्वास है साथियों कॉंग्रेस पार्टी ने पाँच छे दसक से ज़्यादा देश पर हुकुमत की लेकिन देश की कोई एक बड़ी समसे ऐसी नहीं जिसका संपुना समाधां कॉंग्रेस ने दिया हो राजस्थान के लोगों से बहतर इस बात को कौन जानेगा जिस राजस्थान के लोगों ने देश को अपने लहू से सीचा उस राजस्थान को कॉंग्रेस पार्टी ने पानी के लिए प्यासा रखा मेरी माताएं बेहने तप्ती गर्मी बेहन रेतिले धोनों पर सीर पर घड़े रखकर कोस कोस चलकर पानी लेने जाती थी कैसे हुआ से साना